नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। यदि studyforcivilservices के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
दोस्तों ये geography के mcqs हैं और ये उच्चतम स्तर के प्रश्न हैं, कोई ऐसे वैसे नहीं है। तो आइए शुरू करते हैं और इनके माध्यम से आप जितनी भी किताबें अब तक पढ़ रखे हैं, ncert की बुक या जितनी भी बुक्स पढ़ी होंगी आपने, उनमें जितना भी आपने नॉलेज बटोरा है उसे यहाँ परख सकते हैं। गहराई से अगर आपने अध्ययन किया है तभी जाकर आप इन प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं, अन्यथा नहीं। जो ऊपर का छिछला ज्ञान होता है वो यहाँ पर काम नहीं आएगा। ठीक है, तो हल करने का प्रयास कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरा बताइएगा कि इनमें से आपने कितने सही किए। और ये कोई थोड़े बहुत प्रश्न नहीं है, अच्छे खासे, इनकी संख्या अच्छी खासी है, तो लगे रहिए। देखिए पहला प्रश्न आपके सामने है और इसमें ब्रह्मांड की उत्पत्ति के जो अलग-अलग सिद्धांत थे, विचारधाराएं थी, जिसमें कि पृथ्वी भी शामिल है, ब्रह्मांड का ही हिस्सा है, तो उन दार्शनिकों और वैज्ञानिकों विचारधाराओं के यहाँ मत दिए हुए हैं, उन्हें हम देखने वाले हैं। लाप्लास की निहारिका परिकल्पना से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यही आपका पहला प्रश्न है। तो अगर आपने लाप्लास की निहारिका परिकल्पना को ठीक ढंग से पढ़ा है तो उसके सिद्धांत और उसके एक-एक तथ्य से आप वाकिफ हैं और यहाँ उत्तर दे सकते हैं। देखिए तथ्य क्या दिए हुए हैं, यहाँ दिया है कि अंतरिक्ष में प्रारंभिक अवस्था में गर्म, विशाल और घूर्णित अवस्था में गैसों से निर्मित एक निहारिका थी। दूसरे वाले कथन में कहा गया है कि विकिरण के माध्यम से धीरे-धीरे निहारिका की बाहरी सतह में ऊष्मा में वृद्धि होती है। और तीसरे वाले में कहा गया है कि ऊष्मा में लगातार वृद्धि से निहारिका संकुचित होती जाती है। और चौथे वाले में कहा गया कि आकार में कमी से निहारिका की वृत्तीय गति में कमी आती है। तो देख लीजिए इसमें से आपका गलत कौन सा है। नीचे कहा है ना कि उपरोक्त कथनों में से कौन सा असत्य है, उसकी आप पहचान कीजिए और ये आपके विकल्प है। पह-, इसमें केवल पहला वाला गलत है, केवल पहला दूसरा गलत है, दूसरा चौथा गलत है, दूसरा तीसरा और चौथा तीनों गलत है, कौन सा होगा? ये विकल्प है और ये आपका प्रश्न है, देखकर बताइए। तो देखिए इसका डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब ये है कि दूसरा, तीसरा और चौथा तीनों ही गलत है, सिर्फ इसमें सही कौन सा है, पहला वाला, यही एकमात्र सही है, बाकी तीनों गलत हैं। इसलिए क्योंकि लाप्लास की निहारिका परिकल्पना जो है उसके हिसाब से अंतरिक्ष में गर्म और विशाल घूर्णित अवस्था में घूर्णन करती हुई गैसों से निर्मित एक निहारिका थी, ये बात सही है। और निहारिका की वृत्तीय गति या घूर्णन जो होता था उसके कारण विकिरण के माध्यम से निहारिका की बाहरी सतह में ऊष्मा में कमी होती है, मतलब बाहर की सतह से विकिरण हो रहा है तो विकिरण होगा तो ऊष्मा बाहर निकलेगी, मतलब ऊर्जा के रूप में वो बाहर निकलेगी। तो ऐसे में अंदर जो चीज़ जिससे विकिरण उत्सर्जित हो रहा है उसके अंदर ऊष्मा में कमी हो जाएगी। तो यहाँ दिया है कि वृद्धि होती है, इसलिए गलत हो गया दूसरा वाला। और तीसरे वाले को अगर ध्यान से देखें कथन को तो उसमें कहा गया है कि ऊष्मा में लगातार वृद्धि होती है और इससे निहारिका संकुचित होती जाती है, ऊष्मा में कमी आती है और तब जाकर निहारिका संकुचित होती जाती है। ये कमी जो है ये लगातार होती है। और निहारिका के आकार और आयतन में जब कमी होती है तो उससे निहार-, निहारिका की जो वृत्ताकार गति है उसमें वृद्धि होती है, मतलब वो और तेज रफ्तार में वृत्तीय गति करने लगती है और जैसे जैसे आकार और छोटा होता जाता है तो वृत्तीय गति और बढ़ती जाती है। तो यहाँ सब कुछ उल्टा दिया हुआ था, इसीलिए सिर्फ पहला सही है और इसमें हमें सही नहीं खोजना था, गलत खोजना था, तो हमने डी को चुना है। इसके बाद दूसरे नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो चैम्बरलेन की ग्रहाणु परिकल्पना, इसके संबंध में कुछ कथन दिए हैं और इसमें से आपको सत्य कथन की तलाश करनी है, जो सही है उसकी तलाश करनी है। तो पहला स्टेटमेंट है कि इस परिकल्पना के हिसाब से एक अन्य भ्रमणशील तारा सूर्य के नजदीक से गुजरा था, मतलब सूर्य के अतिरिक्त एक और तारा आसपास मौजूद था जो कि सूर्य से बड़े आकार का था, मतलब उसका गुरुत्व बल सूर्य की तुलना में ज्यादा था और वो सूर्य के पास से ऐसे ही गुजर जाता है। तो सूर्य की सतह से कुछ छल्ले या कुछ जो सिगार की आकृति के लंबे लंबे रेशे हैं वो अलग हो जाते हैं, ऐसा इसमें कहा गया। कहा गया कि तारे के नज़दीक से गुजरने से सूर्य की सतह से कुछ पदार्थ निकलकर अलग हो जाते हैं गुरुत्व के प्रभाव से, और यह पदार्थ पृथ्वी के चारों ओर घूमने लगते हैं, पृथ्वी के चारों ओर घूमने लगते हैं और संघनित होकर ग्रहों के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, ऐसे दिया हुआ है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न का विकल्प आप देख रहे हैं और ये प्रश्न आप देख रहे हैं। तो प्रश्न संख्या दो का जो सही उत्तर है वो आपका ए वाला है, यानी पहला और दूसरा इसमें सही है, लेकिन तीसरा वाला जो है वो गलत है। तीसरा गलत क्यों है? क्योंकि पृथ्वी के चारों ओर नहीं घूमने लगते हैं, वो जो पदार्थ अलग होते हैं रेशेनुमा या तंतुनुमा आकृति में, वो सूर्य के चारों ओर घूमने लगते हैं। क्यों? क्योंकि जो पहले घुमंतु तारा था वो घूमता टहलता निकल गया, यानी सूर्य के पास कुछ समय तक ही रहा और उसके बाद वो अपना रास्ता पकड़कर चला गया। तो अब बचा सूर्य जिसका कि गुरुत्व बल सर्वाधिक था, तो वो इन छल्लों को या जो रेशे यहाँ से अलग होते हैं उनको बाहर नहीं जाने देता है, बल्कि अपने गुरुत्वाकर्षण बल में बांध लेता है और वो इसी के बल में बंधे हुए चारों ओर चक्कर लगाने लगते हैं, जैसे कि आजकल ग्रह या जो खगोलीय पिंड है वो सूर्य के चारों ओर लगा रहे हैं। तो इस प्रकार से पूरा सौर मंडल बना हुआ है, ये यहाँ पर कहा गया। तो पहला और दूसरा बिल्कुल सही है, लेकिन जो तीसरा वाला है उसमें सूर्य के चारों ओर होगा। इसके बाद चलते हैं आगे, प्रश्न संख्या तीन को देखिए, बिग बैंग का सिद्धांत। बिग बैंग थ्योरी में यही कहा गया कि एक खगोलीय मतलब हेवनली पिंड था और यह जो हेवनली बॉडी थी इसके अंदर यकायक विस्फोट होता है, और जब विस्फोट होता है तो इसके अंदर से बहुत सारा मैटर बाहर आता है। जो पदार्थ बाहर आता है उसमें कुछ काले पदार्थ थे और कुछ जो थे वो श्वेत पदार्थ थे, मतलब नॉर्मल मैटर था, सामान्य पदार्थ आप उन्हें कह सकते हैं। तो जो सामान्य पदार्थ थे उनकी मात्रा कम है और जो ब्लैक मैटर है उसकी तादाद ज़्यादा है। ये दिखाई नहीं पड़ता है, अदृश्य अवस्था में होता है, लेकिन है, और ब्रह्मांड के भारांक में ये अच्छी खासी भूमिका निभाता है। तो कुल मिलाकर यहाँ उस सिद्धांत के बारे में कुछ कहा गया है। कहा गया कि वे सभी पदार्थ जिनसे कि ब्रह्मांड बना है अति छोटे गोलक के रूप में एक ही स्थान पर स्थित थे। और दूसरे वाले में कहा गया कि छोटे गोलक का आयतन, घनत्व और तापमान अनंत था। बिग बैंग की प्रक्रिया में इस अति छोटे गोलक में भीषण विस्फोट होता है, मतलब पहले धमाका होता है और तीन लाख वर्षों के दौरान तापमान 4500 डिग्री केल्विन तक गिर जाता है, मतलब इतनी उसमें गिरावट आती है और परमाणुवीय पदार्थों का निर्माण होता है, ब्रह्मांड अपारदर्शी हो गया, ऐसे कुछ दिया हुआ है। तो सत्य इसमें से कौन सा है ये आपको बताना है। ये पूरा प्रश्न संख्या तीन आप देख रहे हैं, यहाँ जो विकल्प है उसे भी देख लीजिए। तो ये जो तीसरा प्रश्न है इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका उत्तर हो जाएगा सी वाला। सी को देखिए, इसमें कहा गया है कि पहला और तीसरा, तो पहला और तीसरा इसमें सही में सही है, लेकिन जो दूसरा और चौथा है वो गलत है। कौन कौन सा सही है? पहला सही है और तीसरा, दूसरा गलत है और चौथा गलत है। क्यों गलत है? तो वो इसलिए क्योंकि बिग बैंग का जो सिद्धांत है उसमें आरंभ में सभी पदार्थ जिनसे कि ब्रह्मांड बना हुआ है वो अत्यंत छोटे गोलक के रूप में एक ही स्थान पर स्थित थे, सही बात है। और इस छोटे गोलक का आयतन बहुत ज़्यादा सूक्ष्म और तापमान और घनत्व अनंत था, ये भी बात सही है। इस अति छोटे गोलक में भीषण विस्फोट होता है और यह माना जाता है कि यह घटना करीब तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले हुई थी आज से।
आरंभिक और जो तीन मिनट के अंतर्गत ही, मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि जब विस्फोट होता है उसके बाद तीन मिनट के अंदर ही जो पहला परमाणु है उसका विकास हो गया था। तो ये निर्माण की अवस्था है और तीन लाख वर्षों के दौरान तापमान जो है वो 4500 डिग्री केल्विन तक गिर जाता है। तो ये बात सही है, इसीलिए हमने तीसरे को सही किया है। और प्रत्येक जो हिस्सा है उसमें जो प्रतिक्रियाएं होती हैं उसके परिणाम स्वरूप ब्रह्मांड अपारदर्शी नहीं होता है, पारदर्शी हो जाता है, इसलिए चौथा वाला गलत है। तो इसमें पहला और तीसरा सही है और हमने इसमें सी को चुना है जो कि सही उत्तर है। इसके बाद गैलेक्सी से संबंधित कुछ कथन है, उन पर विचार करना है आपको। गैलेक्सी यानी आकाशगंगा, ये सैमसंग गैलेक्सी की बात नहीं हो रही है। तो आकाशगंगा अनेक तारों का समूह होती है और आकाशगंगा के निर्माण की शुरुआत जलवाष्प के संचयन से होती है, जिसे कि निहारिका कहा गया। अंतरिक्ष में फैली हुई आकाशगंगाओं में समय के मापक के तौर पर प्रकाश वर्ष को इस्तेमाल किया जाता है। समय के मापक के तौर पर प्रकाश वर्ष को इस्तेमाल किया जाता है। तो अब बताइए कि गलत कौन सा है। देखिए तीसरा तो इसमें गलत है ही है, प्रकाश वर्ष समय का मापक नहीं है, सुनने में लगता है कि समय का है, लेकिन असल में ये बड़ी बड़ी दूरियों को नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो तीसरा गलत है। और बाकी बताइए इन तीनों में से गलत कौन सा है। चौथा प्रश्न आप देख रहे हैं, तो देखिए इसका विकल्प भी देख लीजिए, यहाँ पर है दूसरा और तीसरा दोनों गलत है। इसमें जो दोनों स्टेटमेंट आपने देखे हैं वो दोनों गलत हैं और इसीलिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। केवल दो और तीन क्या है, असत्य है। दूसरे को भी देख लेते हैं। देखिए दूसरे वाले में कहा गया है कि आकाशगंगा के निर्माण की शुरुआत जलवाष्प के संचयन से होती है, ये वाली बात गलत है। आकाशगंगा बहुत सारे तारों का समूह होती है और तारों के अपने परिवार होते हैं जिन्हें कि सौर परिवार कहा जाता है, और इनका जो विस्तार होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और इनकी दूरी प्रकाश वर्ष में नापी जाती है। तो यहाँ दूरी नापने का मात्रक है, इसलिए जो तीसरा वाला था वो गलत हो गया। देखिए आकाशगंगा के निर्माण की शुरुआत जो है वो हाइड्रोजन गैस से बने हुए विशाल विशाल बादलों से होती है। बड़े बड़े बादल होते हैं, उनका जब संचयन होता है या आप कह लीजिए कि संकुचन होता है तो इससे निहारिका बनती है और निहारिका जो है वो गैसों के झुंड के रूप में विकसित होते हैं। तो ये जो झुंड है ये बढ़ते बढ़ते घने गैसीय पिंडों का रूप ले लेते हैं और यही गैसीय संरचना तारों का रूप ले लेती है, मतलब उनमें नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है। तो इस प्रकार से पूरा परिवार डेवलप होता है। तो यहाँ हाइड्रोजन गैस से बने हुए विशाल बादल थे और यहाँ कहा गया है कि जलवाष्प, तो जलवाष्प की जगह हाइड्रोजन होगा, इसलिए दूसरा तीसरा दोनों गलत है और इसका सी वाला सही है। इसके बाद पांचवें नंबर के प्रश्न को देखिएगा। इसमें कहा जा रहा है कि तारे निहारिका के अंदर गैस के गुंथित झुंड हैं, मतलब गुथे हुए झुंड हैं, और इन गुंथित झुंडों में अपकेंद्रीय बल से गैस बादल में क्रोड का निर्माण होता है। ग्रहों के संवर्धित होने पर ग्रहाणुओं का निर्माण होता है। ये कुछ बातें इसमें कही गई हैं, तो जरा देखकर बताइए कि सही कौन सा है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं, वैसे पूरा प्रश्न का जो ढांचा है वो आपके सामने है और इसमें से कौन सा उत्तर होगा। तो देखिए डी वाला होगा सही, इसमें से बताना था तो सिर्फ पहला ही सही है। तारे निहारिका के अंदर गैस के गुंथित झुंड हैं, मतलब गैस का एक संघनित रूप है, लेकिन दूसरा तीसरा दोनों गलत है। कैसे? देखिए ग्रहाणुओं के संवर्धित होने से ग्रहों का निर्माण होता है, न कि ग्रहों के संवर्धित होने से। तो ये वाला गलत हो गया। और दूसरे वाले के बारे में क्या विचार है? देखिए गुरुत्वाकर्षण बल से गैसीय बादल के अंदर क्रोड का निर्माण होता है। गुंथित झुंडों में अपकेंद्रीय बल से, ये अपकेंद्र बल नहीं होता है बल्कि गुरुत्व बल होता है। तो ये दोनों ही गलत है, इसका डी सही होगा। इसके बाद छठवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो सौरमंडल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमारा सौरमंडल आठ ग्रहों से मिलकर बना हुआ है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ये बाहरी ग्रह है, ये बाहरी ग्रह है और बाहरी ग्रह पार्थिव ग्रह के रूप में जाने जाते हैं, जो कि शैलों और धातुओं से निर्मित उच्च घनत्व वाले ग्रह होते हैं। ये तीन स्टेटमेंट है और चौथा वाला जो है उसमें कहा जा रहा है कि बाहरी ग्रहों में हाइड्रोजन और हीलियम का सघन वायुमंडल पाया जाता है। तो देखिए इसमें पहला वाला सही है, ये जो पहला स्टेटमेंट है ये सही है, आठ ग्रहों से मिलकर बना है सौरमंडल, नौ थे पहले तो एक को बाहर कर दिया गया। और चौथा वाला भी सही है, चौथे वाले में ये कहा गया है कि बाहरी ग्रहों से, बाहरी ग्रहों में जो संरचना होती है उसमें हाइड्रोजन और हीलियम की बहुलता होती है, यही उनके वायुमंडल का निर्माण करती है। इसमें से सत्य ही खोजना था तो पहला और चौथा ही होगा, दूसरा और तीसरा दोनों गलत है इसमें। देखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल ये बाहरी ग्रह नहीं कहलाते हैं, ये आंतरिक ग्रह कहलाते हैं, ये इनर प्लेनेट या पार्थिव ग्रह की, के श्रेणी में आते हैं। और जो बाहरी ग्रह होते हैं उन्हें जोवियन प्लेनेट कहा जाता है। सूर्य से उनकी दूरी ज़्यादा होती है, उनका आकार बड़ा होता है, लेकिन घनत्व उनका कम होता है, उनके अंदर ठोस पदार्थों का अभाव होता है। वो ज़्यादातर गैसीय संरचना वाले होते हैं, जैसे बृहस्पति है या शनि है या अरुण वरुण है, मतलब बाद वाले जितने हैं, तो उनके अंदर गैसीय संरचना पाई जाती है। आकार और गुरुत्व उनका ज़्यादा होता है लेकिन घनत्व कम होता है। तो इस मामले में यहाँ जो दूसरा वाला है वो गलत है और तीसरा वाला भी गलत हो जाता है, क्योंकि इसमें कह दिया है कि बाहरी ग्रह जो है ये पार्थिव ग्रह के रूप में जाने जाते हैं, गलत बात है। पृथ्वी के साथ वाले जो भाई बंधु हैं वो पार्थिव कहलाएंगे और ये सब आंतरिक है। और ये उच्च घनत्व वाले ग्रह होते हैं तो नहीं, बाहरी ग्रह जो है ये कम घनत्व वाले ग्रह होते हैं, आकार और गुरुत्व ज़्यादा होता है, द्रव्यमान ज़्यादा होता है। ये कुछ चीज़ें हैं, तो इसमें सिर्फ पहला सही है और चौथा सही है, चौथा वाला भी ठीक है, तो पहला और चौथा यानी इसका सी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिए, पार्थिव एवं जोवियन यानी अंदर और बाहरी, आंतरिक और बाह्य, इन ग्रहों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पार्थिव ग्रह जनक तारे के बहुत समीप बने हैं, मतलब जिस तारे से उनकी उत्पत्ति हुई है, मतलब ऐसा माना जाता है कि सूर्य से ही बाकी ग्रह या जो खगोलीय पिंड हैं वो अलग हुए हैं और उससे छोटे आकार के हैं, तो उनका गुरुत्व सूर्य की तुलना में कम है, तो वो सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल से निकल नहीं पाए और इसमें फंसकर चक्कर लगा रहे हैं और ऐसे ही सौरमंडल बना हुआ है, ये माना गया है और सही बात है। तो यहाँ वही कहा गया है कि ये जनक तारे के बहुत समीप बने हैं, जबकि जोवियन ग्रहों की रचना अपेक्षाकृत अधिक दूरी पर हुई है, ये बात है। सौर वायु जो है ये सूर्य के नजदीक ज्यादा शक्तिशाली होने से जोवियन ग्रहों से ज्यादा मात्रा में गैस और धूलकण उड़ा ले गई और पार्थिव ग्रहों की गुरुत्वाकर्षण शक्ति जोवियन ग्रहों से ज्यादा होती है। तो देखकर बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। देखिए इसमें पहला वाला तो सही है, पार्थिव ग्रह जनक तारे के बहुत समीप बने हुए हैं और जोवियन जो है उनकी रचना अपेक्षाकृत दूरी पर हुई है, सही बात है। लेकिन जो दूसरा वाला है इसमें कहा गया है कि जो सौर वायु होती है यानी सोलर विंड, वो सूर्य के नजदीक ज्यादा पावरफुल होती है, तो आसपास के जो ग्रह होंगे वहां से वो धूल के कण या जो गैसें हैं उन्हें उड़ा ले जाएगी। तो जोवियन ग्रह तो दूर हैं, उससे पहले कौन से हैं, पार्थिव हैं, यानी जो इनर प्लेनेट है, तो पहले पार्थिवों की उड़ाएगी, तो जो पार्थिव ग्रह है उनके अंदर का गैसीय बादल या जो धूल कण है वो उड़ा लिए जाते हैं जो सोलर विंड होती है उसके द्वारा। तो ये गलत है, ये गलत है और ये वाला भी गलत है। पार्थिव ग्रहों की गुरुत्वाकर्षण शक्ति जोवियन ग्रहों से ज्यादा होती है, जोवियन ग्रहों का द्रव्यमान ज्यादा होता है और इन्हीं का गुरुत्व बल भी ज्यादा होता है। तो यहाँ उल्टा दे दिया है, तो दूसरा तीसरा इसमें गलत है और हमें असत्य ही चाहिए था। तो आइए देखते हैं विकल्प में दूसरा तीसरा है कहाँ पे। ये रहा दूसरा और तीसरा, तो इसका सी वाला हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, वायुमंडल में उद्विकास से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पृथ्वी के वायुमंडल की वर्तमान संरचना में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का महत्वपूर्ण योगदान है। आरंभ में वायुमंडल में जलवाष्प, nitrogen, carbon dioxide, methane, ammonia, स्वतंत्र ऑक्सीजन ये अधिक मात्रा में थी और वह प्रक्रिया जिससे कि पृथ्वी के बाहरी भाग में गैसें धरती के अंदर गई उसे उत्सर्जन कहते हैं। सत्य कौन सा है ये आपको बताना है, बताइए।
पृथ्वी के वायुमंडल की वर्तमान संरचना में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का प्रमुख योगदान है। नाइट्रोजन सर्वाधिक पाई जाती है, ऑक्सीजन सेकंड पोजीशन पे है, तो ये तो बात सही है, पहला सही है। दूसरे वाले को देखिए, आरंभ में वायुमंडल में जलवाष्प, nitrogen, carbon dioxide, methane, ammonia, स्वतंत्र ऑक्सीजन ये अधिक मात्रा में थी। देखिए वायुमंडल का जो विकास पृथ्वी पर हुआ है वो तीन चरणों में हुआ है और शुरुआती दौर में ये जलवाष्प वगैरह नहीं पाई जाती थी, इनका उद्भव दूसरे वाले चरण में हुआ है जो सेकेंड स्टेज थी, तो ये दूसरा वाला गलत है। और तीसरा वाला भी गलत है जिसमें कहा गया है कि वह प्रक्रिया जिससे कि पृथ्वी के बाहरी भाग से गैसें धरती के अंदर जाती हैं उसे गैसीय उत्सर्जन कहा जाता है, ये वाला भी गलत है। अंदर नहीं जाती हैं, बाहर आती हैं तब उत्सर्जन कहा जाएगा, उत्सर्जन का मतलब ही होता है बाहर निकालना। तो दूसरा तीसरा इसमें गलत है, सिर्फ पहला सही है और इसीलिए हम डी का चयन करते हैं, यानी केवल एक। इसके बाद नौवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो प्रश्न संख्या नौ में यह कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कल्प दिया है और उस समय की महत्वपूर्ण घटनाओं के नाम दिए हैं। कैम्ब्रियन है, डेवोनियन है, मायोसीन है। प्रमुख घटनाएं कौन कौन सी? स्थल पर जीवन जो है ये कैम्ब्रियन काल में हुआ, रेंगने वाले जीव डेवोनियन के हैं और आदिमानव ये मायोसीन का है। अब आपको बताना यह है कि कौन सा युग्म सत्य है, पूरा प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, बताइए इसमें से कौन सा होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, कोई भी नहीं। देखने में तो सब अच्छे लग रहे हैं लेकिन कोई अच्छा है नहीं असल में। देखिए कैम्ब्रियन का जो समय था यानी 505 से 570 मिलियन साल पहले के आसपास का समय था, तो पार्थिव जीवन का अभाव था, पृथ्वी पर जीवन की अभाव की स्थिति देखी जाती थी। और समुद्री अकशेरुकी जो जीवन है, मतलब जिनके अंदर कशेरुका नहीं पाई जाती थी और समुद्र में रहते थे, उस प्रकार के जीव इस समय हुआ करते थे। कैम्ब्रियन काल की बात हो रही है और यहाँ दिया है कि स्थल पर जीवन था, तो पहला गलत हो जाता है। डेवोनियन को अगर देखा जाए तो इसका समय 360 से 408 मिलियन साल पहले, मतलब उसी बीच का है। तो स्थल और जल पर रहने वाले जीव इस समय विकसित होते हैं और यहाँ रेंगने वालों के बारे में बात, बात की गई है, तो रेंगने वाले का जिक्र इसमें है ही नहीं है, तो डेवोनियन वाला भी गलत है। और मायोसीन की अगर बात करें तो मायोसीन का जो समय था वो पाँच से चौबीस मिलियन साल पहले का था। तो वन मानुष, इसके अलावा फूल वाले पौधे, वृक्ष, ये सब चीज़ें इस समय डेवलप होती हैं। वन मानुष तो बन जाते हैं लेकिन जो आदि मानव या मनुष्य की प्रजातियां हैं वो डेवलप नहीं होती, ठीक है। तो इसमें जो मैचिंग किया हुआ है वो गलत है और इसीलिए हम डी का चयन करते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे, दसवें नंबर के प्रश्न को देखिएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जीवन की उत्पत्ति भौतिक प्रतिक्रिया का परिणाम है, भौतिक प्रक्रिया का परिणाम है या प्रतिक्रिया का। और पृथ्वी पर जीवन के चिन्ह अलग अलग समय की चट्टानों में पाए जाने वाले जीवाश्मों से आंके जाते हैं और जीवन का विकास करीब 380 करोड़ साल पहले आरंभ हुआ माना जाता है। ये कुछ जानकारियां यहाँ पर दी हुई हैं, आपको असत्य की तलाश करनी है। बताइए इसमें से असत्य कौन सा होगा? केवल पहला, जो पहला वाला है वही असत्य है और बाकी तो इसमें सत्य ही दिखाई देता है। दूसरा और तीसरा जो है उसमें कोई बुराई नहीं, लेकिन पहले वाले में कहा है कि भौतिक प्रतिक्रिया का ही परिणाम है। नहीं, जीवन की जो उत्पत्ति पृथ्वी पर हुई है ज्यादातर वैज्ञानिकों का मानना है कि वो रासायनिक प्रतिक्रिया का परिणाम है और इसीलिए यहाँ पर यह गलत है, बाकी दोनों सही है, तो इसलिए इसमें हम सी का चयन करते हैं। नेक्स्ट अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह को देखिए। पृथ्वी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी के प्रमुख प्रत्यक्ष स्रोत उल्का, गुरुत्वाकर्षण, समुद्री, माफ कीजिएगा, चुंबकीय क्षेत्र और भूकंप संबंधी क्रियाएं। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी के प्रमुख प्रत्यक्ष स्रोत जो है ये उल्का, गुरुत्वाकर्षण, चुंबकीय क्षेत्र और भूकंप संबंधी क्रियाएं हैं। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी के प्रमुख अप्रत्यक्ष स्रोत ज्वालामुखी और खनन से प्राप्त चट्टानें, ऐसे कहा गया है। उपरोक्त में से कौन से या कौन सा कथन असत्य है ये आपको बताना है। असत्य की तलाश करनी है, दो ही स्टेटमेंट है और पृथ्वी के बारे में इसमें कहा गया है, तो बताइए कौन सा होगा।
इसके विकल्प भी देख लीजिए, असत्य इसमें बताने हैं आपको, स्टेटमेंट भी दिख रहा है और विकल्प भी। तो इसका सी हो जाएगा। देखिए सी का मतलब क्या है कि पहला और दूसरा, और दोनों इसमें असत्य हैं। क्यों असत्य हैं? क्योंकि पृथ्वी की सतह से गहराई की ओर जाने पर तापमान और दाब में वृद्धि होती है, दबाव तो बढ़ेगा ही, साथ में तापमान भी बढ़ता है। और इसी के साथ यह भी ज्ञात हुआ कि गहराई बढ़ने के साथ साथ पदार्थ का घनत्व भी बढ़ता जाता है। मतलब ज़्यादा गहराई में पानी पाए जाने वाले जो पदार्थ होते हैं वो घनत्व में अधिक होते हैं। और उल्काओं से प्राप्त पदार्थ चूंकि पृथ्वी के आंतरिक भाग से प्राप्त नहीं होते हैं, इसलिए वो अप्रत्यक्ष स्रोत हैं, वो अंदर से नहीं निकलते हैं, वो तो बाहर से आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष स्रोत में अगर गिना जाए तो वो सब आएंगे। और इसमें क्या दे रखा है, ज्वालामुखी खनन से प्राप्त चट्टानें, मतलब ज्वालामुखी और खनन, तो ये सब अंदर से निकलता है, ये तो प्रत्यक्ष स्रोत है। तो इसमें अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष का मामला था और दोनों गलत है। इसके बाद चलते हैं आगे। एक चीज़ और है कि देखिए इसमें जो कथन है वो आपस में बदल दिए गए, मतलब दोनों को आपस में चेंज कर दिया गया है। कहने का मतलब यह है कि अप्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो आते हैं, चुंबकीय क्षेत्र आते हैं, भूकंप संबंधी क्रियाएं आती हैं। और प्रत्यक्ष स्रोत में अगर देखा जाए तो ज्वालामुखी क्रियाएं आती हैं, प्रत्यक्ष वाले में जो है ज्वालामुखी क्रियाएं आती हैं और उसके साथ साथ खनन से प्राप्त शैल आदि शामिल होते हैं। तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष का मतलब जानते रहिए और उसके अंदर कौन कौन से स्रोत आते हैं, या उल्टा पुल्टा दे दिया है, यानी पहले का दूसरे में, दूसरे का पहले में, दोनों गलत है। इसके बाद बारहवें नंबर के प्रश्न में चलते हैं जहां चलने वाले थे। तो इसमें यही कहा गया है कि पृथ्वी की गहराई में जाने पर ताप और दाब में कमी देखी जाती है। अभी पीछे ताप और दाब की बात हुई है, वही चीज़ यहाँ फिर से आ गई। तो पृथ्वी के बारे में चर्चा हो रही है, आप जानते ही हैं कि अंदर जाएंगे तो तापमान और दाब क्या होगा, दोनों बढ़ेगा न कि कम होगा। दबाव तो बढ़ेगा ही, साथ में टेम्परेचर भी बढ़ता है। और पृथ्वी की गहराई में जाने पर पदार्थों के घनत्व में भी गिरावट होती है। पृथ्वी की संरचना से संबंधित जानकारी प्रदान करने में उल्कापिंड अप्रत्यक्ष स्रोत है। अब यहाँ भी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष का मामला फंस गया है, तो इसमें से आपको सत्य की तलाश करनी है। बताइए कौन सा सत्य है। तीन विकल्प आप देख रहे हैं और ये चौथा है। पूरा प्रश्न आपके सामने है, बताइए कौन सा होगा। देखिए इसका सी हो जाएगा, केवल तीसरा ही इसमें सत्य है और बाकी सब के सब जो है वो गलत बोल रहे हैं। कैसे? पहला वाला तो साफ साफ गलत है कि तापमान और दाब में कमी होती है, वृद्धि होती है, कमी नहीं होती है। और दूसरे वाले में कहा है कि गहराई में जाने पर पदार्थों के घनत्व में गिरावट होती है, नहीं, घनत्व में वृद्धि होती है। जब दाब बढ़ेगा तो घनत्व बढ़ेगा, दोनों में समानुपाती संबंध होता है और इसीलिए यहाँ पर दाब जब बढ़ेगा तो घनत्व में वृद्धि हो जाएगी, तो नीचे जो पदार्थ पाए जाएंगे वो ज़्यादा घनत्व वाले होंगे। तो यहाँ उल्टा दिया है और पहला दूसरा गलत है, सिर्फ तीसरा सही है और इसीलिए हमने सी को चुना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्षुद्र ग्रह और उल्कापिंडों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ तीन कथन दिए हुए हैं और उसमें से सत्य की तलाश हमें करनी है। चट्टानों के टुकड़े जो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हुए सूर्य और पृथ्वी के मध्य में पाए जाते हैं वो क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। सूर्य और पृथ्वी के मध्य में पाए जाते हैं वे क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं और ये पृथ्वी के समान या अन्य ग्रहों के समान सूर्य की परिक्रमा कर रहे होते हैं। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्कापिंड कहते हैं। उल्कापिंड पृथ्वी के इतने नजदीक आ जाते हैं कि उनकी प्रकृति पृथ्वी पर गिरने वाली हो जाती है, यानी वो पृथ्वी के धरातल पर आ जाते हैं। और इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ उनका घर्षण होता है और वह गर्म होकर जल जाते हैं। ये कुछ बातें इसमें कही गई, तो सही क्या है बताइए। तेरहवां, तेरहवें का जो करेक्ट आंसर है वो आपका, इसमें से विकल्प पहले देख लीजिए, ये आपके विकल्प है, ये विकल्प है और ये पूरा प्रश्न है, दिख रहा है आपको। ये नीचे विकल्प आपने देखे और ये प्रश्न देखे। देखिए इसका करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि इसमें सत्य सिर्फ दूसरा है और तीसरा है, ऊपर वाला जो पहला था वो गलत है।
इसका दूसरा तीसरा हो जाएगा। पहला इसलिए गलत है क्योंकि देखिए चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं वो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं और उल्कापिंड कहलाते हैं। कभी कभी ये जो उल्कापिंड होते हैं ये पृथ्वी के पास आकर गिरने की अवस्था में होते हैं और इस दौरान वायु में वायु जो पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है उसकी बात हो रही है, उससे लगातार घर्षण होता है और ये गर्म होकर जलने लगते हैं, जिससे कि आकाश में बिजली चमक उठती है। और कभी कभी ये बिना पूर्ण रूप से जले ही पृथ्वी की सतह पर पहुँच जाते हैं और वहाँ पर गड्ढा बना देते हैं। और सौरमंडल में कई छोटे छोटे जो पिंड होते हैं वो सूर्य के चारों ओर घूमते हैं और ये पिंड जो है ये क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं और ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में स्थित होते हैं। यहाँ पर क्या दिया है? सूर्य और पृथ्वी के बीच में होते हैं। सूर्य के चारों ओर परिक्रमा तो करते हैं, लेकिन असल में ये मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं। एक पेटिका पाई जाती है क्षुद्र ग्रहों की, तो इस प्रकार से इसे लिखेंगे। इसका पहला गलत है और बाकी दोनों सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिए। गुरुत्वाकर्षण बल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसमें कहा गया है कि पृथ्वी के विभिन्न अक्षांशों पर गुरुत्वाकर्षण बल का मान समान होता है। इसका मान भूमध्य रेखा पर अधिक और ध्रुवों पर कम होता है। चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी से अधिक होता है। ऐसे कुछ कह दिया गया और इसमें बताना है आपको कि असत्य कौन सा है, बताइए। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही यहाँ पर क्या है, असत्य है। पृथ्वी के धरातल पर जो अलग अलग अक्षांश होते हैं वहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल का मान एक समान नहीं होता है। एक समान होता है यहाँ दिया हुआ है, जबकि एक समान नहीं होता है। यह ध्रुवों पर अधिक होता है और भूमध्य रेखा पर कम होता है। ये केंद्र से दूरी पर निर्भर करता है। जो पृथ्वी का सेंटर है उससे दूरी पर निर्भर करता है। तो आप जानते हैं कि पृथ्वी ध्रुवों पर चपटी है और जो विषुवत रेखा है वहाँ पे उभरी हुई है। इसका मतलब यह है कि जो ये वाली त्रिज्या है ये ज़्यादा होगी और ये वाली त्रिज्या या ये वाला जो व्यास ही है पूरा डायमीटर वो कम होगा। तो जहाँ पर केंद्र से दूरी घट रही है वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा हो जाएगा और जहाँ पे केंद्र से दूरी बढ़ रही है वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल कम हो जाएगा। ये इसका सिद्धांत होगा। तो यहाँ पर दोनों के बीच में अंतर पाया जाता है। और ये कहा गया है अब इसके बाद सेकंड वाले स्टेटमेंट में वही बात कि इसका मान भूमध्य रेखा पर ज्यादा होता है और ध्रुवों पर कम होता है। ध्रुवों पर ज्यादा होता है और भूमध्य रेखा पर कम होता है। गुरुत्वाकर्षण बल की बात हो रही है। चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण बल पृथ्वी से ज्यादा होता है, कैसे ज्यादा हो सकता है? ये तो एकदम बेवकूफी वाली बात है। आकार पर और द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो चंद्रमा और पृथ्वी में जमीन और आसमान का फर्क है, तो इसीलिए आप जानते हैं कि तीनों गलत है, अर्थात इसका डी वाला होगा। इसके बाद चलते हैं आगे। डी नहीं, इसका सी वाला होगा। डी को अगर चुनते हैं तो एक भी इसमें से गलत नहीं होगा, सब सही हो जाएगा। इसका तीनों गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 को देखिए। 15 में कहा गया है कि भूकंप से संबंधित निम्नलिखित तथ्यों पर विचार कीजिए। तो वह स्थान जहाँ से ऊर्जा निकलती है वह भूकंप का अधिकेंद्र कहलाता है। भूतल पर वह बिंदु जो कि उद्गम केंद्र के समीपतम होता है वह अवकेंद्र कहलाता है। और अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है। ये भूकंप की स्थितियां हैं, तो जरा बताइए इसमें से कौन सा होगा। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है इसका पूरा विकल्प देख लीजिए। ये विकल्प है और ये प्रश्न है, भूकंप के बारे में कहा गया है। इसका करेक्ट आंसर डी होगा। इसमें असत्य की तलाश करनी है आपको, सत्य की नहीं। तो असत्य अगर खोज रहे हैं तो सिर्फ इसमें तीसरा वाला गलत है, बाकी ऊपर के दोनों सही है। वह स्थान जहां से ऊर्जा निकलती है वह भूकंप का उद्गम केंद्र कहलाता है, ये देख रहे हैं, और उसे अवकेंद्र भी कहा जाता है।
यहाँ पर कहा गया, और ऊर्जा तरंगे अलग अलग दिशाओं में चलती हुई पृथ्वी की सतह तक पहुँचती हैं। भूतल पर वह बिंदु जो कि उद्गम केंद्र के समीपतम होता है, वो अधिकेंद्र कहलाता है। और अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है। अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है। तो ये वाला जो है, ये सबसे पहले तरंगों को महसूस करने वाला सही है, ये गलत नहीं है। यहाँ पर प्रश्न जो है थोड़ा सा मिस्टेक वाला है। इसमें ये कहा गया है कि जहाँ पर ऊर्जा निकलती है उसे अधिकेंद्र कहा जाता है। पहला वाला इसमें गलत है, ठीक है, पहला गलत है। और उसके बाद देखा जाए इसमें दोनों ही गलत है, यानी पहला और दूसरा ये दोनों सही नहीं है। ये प्रश्न का उत्तर भी यहाँ गलत दिया हुआ था। पहला और दूसरा दोनों गलत है, इसमें सिर्फ तीसरा सही है और हमें असत्य खोजना था तो इसमें पहला दूसरा गलत है, अर्थात इसका सी आंसर हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, ये सी वाला हो जाएगा। देखिए अधिकेंद्र पर ही सबसे पहले तरंगों को महसूस किया जाता है, ये कुछ बातें हैं। इसके बाद सोलहवें नंबर के प्रश्न के बारे में देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि भूकंप की तरंगों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सभी प्राकृतिक भूकंप स्थल मंडल में ही केवल आते हैं और भूकंपीय तरंगे भूगर्भिक और धरातलीय तरंगों से मिलकर बनी हुई होती हैं। अधिक घनत्व वाले पदार्थों में तरंगों का वेग कम हो जाता है और घनत्वों पदार्थों के घनत्व में भिन्नता होने के कारण ये तरंगें न तो परावर्तित होती हैं न ही आवर्तित। ये कुछ बातें इसमें कही गई हैं, तो गलत की तलाश आपको करनी थी। भूकंपीय तरंगों के बारे में ये पूरा स्टेटमेंट है। यहाँ पर विकल्प आप देख रहे हैं, गलत कथनों की तलाश आपको करनी। सोलहवां, तो देखिए सभी जो प्राकृतिक भूकंप होते हैं वो स्थल मंडल में ही आते हैं, ये एक बात है। और भूकंपीय तरंगें मुख्य रूप से दो प्रकार की होती हैं, एक तो भूगर्भिक होती हैं, दूसरी धरातलीय होती है। और यहाँ पर कहा गया है कि भूकंपीय तरंगें भूगर्भिक और धरातलीय से मिलकर बनी होती हैं, तो बात सही है। इसके अलावा देखिए इसमें एक चीज़ और है कि जो भूगर्भिक तरंगें होती हैं वो उद्गम केंद्र से ऊर्जा मुक्त होने के दौरान पैदा होती हैं और उसके बाद ऐसे ही आगे बढ़ती हैं, ये कुछ बातें हैं। इसके साथ साथ भूगर्भिक तरंगों के साथ धरातलीय शैली के जो मध्य अन्योन क्रिया होती है उसके कारण नई तरंगें पैदा होती हैं, जिनसे कि धरातलीय तरंगें उत्पन्न होती हैं या उन्हें उन्हीं को धरातलीय तरंगें कहा जाता है। और ये तरंगें धरातल के साथ साथ चलती हैं, ये बात है। और पदार्थों के घनत्व के साथ, मतलब पदार्थों का घनत्व जितना ज़्यादा होगा उसमें तरंगों का वेग उतना ही अधिक होगा। और पदार्थों के घनत्व में भिन्नता होने के कारण जो परावर्तन और अपवर्तन होता है उससे तरंगों की दिशा भी बदलती रहती है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपका कौन सा हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा इसको। ये कुछ बातें थी जो कि हिंट के तौर पे आपको बताई गई। इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि तीसरा और चौथा इसमें असत्य है। इसका जो कथन असत्य है वो कौन सा है, तीसरा और चौथा होगा। तीसरा और चौथा इसमें गलत है, पहला और दूसरा सही है। इसके बाद आगे चलते हैं, ये सी वाला था। सत्रहवें नंबर के प्रश्न को देखिएगा, भूकंपीय भूगर्भिक तरंगों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर जो कथन है उसमें कहा गया है कि यस तरंगे पी तरंगों की अपेक्षा तीव्र गति से चलती हैं, पी तरंगे ध्वनि तरंगों के समान होती हैं, पी तरंगे द्वितीयक तरंगे कहलाती हैं, पी तरंगे सभी माध्यम से गुजरती हैं जबकि एस तरंगे केवल ठोस माध्यम से गुजरती हैं। ये कुछ इंफॉर्मेशन है, आप देखकर बताइए कि इसमें से सत्य कौन सा है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं, ये पूरा प्रश्न है और इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसका हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब ये है कि दूसरा और चौथा ये दोनों सही है। और कैसे, तो पी तरंगे तीव्र गति से चलने वाली तरंगें होती हैं और धरातल पर सबसे पहले पहुंचती हैं, इन्हें प्राथमिक तरंगे भी कहा जाता है। और पी तरंगे ध्वनि तरंगों जैसी होती हैं, ये गैस तरल ठोस तीनों ही जो प्रकार के पदार्थ होते हैं उनसे गुजर सकती हैं।
एस तरंगे धरातल पर कुछ समय अंतराल के बाद पहुंचती हैं और ये द्वितीय तरंगे कहलाती हैं, मतलब द्वितीयक तरंगे कहलाती हैं। और एस तरंगे जो होती हैं वो सिर्फ ठोस पदार्थों के ही माध्यम में चलती हैं, ये भी बात है उनके साथ। तो इनका माध्यम और इनकी प्रवृत्ति आपको पता होनी चाहिए। फिलहाल इसका सिर्फ दूसरा और चौथा जो है वो सही होगा। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न संख्या 18 में ये कहा जा रहा है कि भूकंपीय तरंगों के संचरण से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पी तरंगों की कंपन की दिशा तरंगों की दिशा के समानांतर होती है, मतलब ऐसा बताया गया है। और पी तरंगे संचरण की दिशा में ही पदार्थ पर दबाव डालकर उसके घनत्व में भिन्नता लाती हैं। यस तरंगे तरंगों की दिशा में लंबवत कंपन करती हैं और यस तरंगे उभार और गर्त बनाकर यानी श्रृंग और गर्त बनाकर चलती हैं। इस प्रकार से इनकी प्रवृत्ति दी हुई है। तो आपको बताना यह है कि इसमें से सत्य कथन कौन सा है। ये विकल्प आपके हैं, केवल दो, पहला और दूसरा, केवल दूसरा तीसरा, तीनों या उपर्युक्त सभी। मतलब तीनों का मतलब यह है कि पहला दूसरा तीसरा। तो इसमें सत्य कौन सा होगा ये आपको बताना है। पूरा चार विकल्प वाला जो उत्तर है उसे आप देख रहे हैं। अट्ठारहवें का करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। इसमें जितने भी कथन दिए हैं सभी सत्य हैं, सब के सब सत्य हैं, इसका उत्तर डी हो जाएगा। डी को आपने देखा ना, ये वाला उपर्युक्त सभी, इसमें व्याख्या की आवश्यकता नहीं है, सभी तरंगों की प्रकृति बताई गई है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 को देखिए। भूकंपीय तरंगों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पी तरंगों का छाया क्षेत्र यस तरंगों की अपेक्षा ज्यादा होता है। पी तथा यस तरंगे धरातलीय तरंगों का उदाहरण है। ये दो चीजें हैं और उपर्युक्त में से कौन सा कथन आपका सत्य है ये आपको बताना है। देख लीजिए, पूरा प्रश्न आपके सामने है। तो देखिए इसका भी जो उत्तर है वो डी ही होगा। और डी का मतलब ये है कि इसमें सत्य बताना था, ना तो पहला और ना ही दूसरा, दोनों गलत है। कैसे? पी तथा यस तरंगे जो है ये भूगर्भीय तरंगे होती हैं और यस तरंगों का जो छाया क्षेत्र होता है वो पी तरंगों से बड़ा होता है। और यहाँ पर कहा गया है कि पी तरंगों का छाया क्षेत्र बड़ा होता है, तो ये उल्टा दे दिया है। और 105 अंश का जो पूरा यहाँ पे क्षेत्र है, मतलब यहाँ एंगल अगर बनाया जाए तो वन, वन हंड्रेड फाइव से देखा जाए तो पूरा जो इनका क्षेत्र होता है वो गिना जाता है और यस तरंगे इसमें पहुंचती नहीं है। और भूकंप के अधिकेंद्र से 105 अंश से लेकर 145 अंश तक जो पी तरंगे हैं उनका छाया क्षेत्र एक पट्टी के रूप में पृथ्वी के चारों ओर प्रतीत होता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं और यहाँ पर जो कहा है उसके हिसाब से इसमें से न तो पहला सही है और न ही दूसरा। इसके बाद चलते हैं आगे। बीसवें नंबर के प्रश्न में यह कहा गया है कि भूकंपीय तरंगों के मापन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ भूकंपीय परिमाण का मापन जो है ये मर्केली स्केल पे किया जाता है, ऐसा दिया हुआ है। और मर्केली को एक से बारह अंकों के बीच में दर्शाया जाता है। भूकंपीय तीव्रता का मान रिक्टर स्केल पर लिखा जाता है और रिक्टर स्केल को जीरो से दस अंशों के, माफ कीजिएगा, अंकों के माध्यम से दर्शाया जाता है। मतलब ये अंक है, स्केल पर जो अंक लिखे रहते हैं वैसे। तो मापक के बारे में ये दिए गए स्टेटमेंट है, इसमें से गलत कौन सा है ये आपको बताना है। बीसवें नंबर का पूरा प्रश्न आपने देखा और ये विकल्प है आपके, देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है इसे ध्यान से देखेंगे अगर आप, तो इसका जो सी वाला है वो सही होगा। इसमें असत्य की तलाश असल में करनी थी। तो पहला और तीसरा, पहला और तीसरा, माफ कीजिएगा ये वाला, पहला और तीसरा, ये दोनों क्या है, असत्य हैं। कैसे? भूकंप का परिमाण पैमाना जो होता है वो रिक्टर स्केल के नाम से जाना जाता है और भूकंप का परिमाण भूकंप के दौरान ऊर्जा मुक्त होने से संबंधित होता है। संबंध किससे होता है? ऊर्जा के मुक्त होने से होता है। और इसकी मापनी के हिसाब से भूकंप का परिमाण जीरो से दस तक का होता है, यहाँ देखा जाए तो। और आघात की तीव्रता को मर्केली स्केल के नाम से जाना जाता है और इसकी गहनता जो है वो एक से बारह की होती है। तो एक से बारह वाला मर्केली वाला सही था और ये भूकंपीय तीव्रता का मान रिक्टर स्केल पर लिया जाता है, ये वाला गलत था। तो इसमें पहला और तीसरा गलत है, दूसरा और चौथा सही। इसके बाद चलते हैं आगे, इसका सी वाला होगा।
इक्कीसवें नंबर के प्रश्न को देखिए, भूकंपीय आपदा में होने वाले निम्नलिखित प्रकोपों पर विचार कीजिए। मृदा द्रवण, आग, बाँध तथा तटबंध के टूटने से बाढ़, सुनामी, धरातलीय विसंगति। भूकंपीय आपदा जो होती है उससे किस प्रकार के प्रकोप या परिवर्तन होते हैं वो आपको बताने हैं। ये प्रश्न संख्या इक्कीस है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ये सब कुछ तो होता है, क्या चीज़ ऐसी नहीं है इसमें जो कि ना हो। तो एक दो तीन चार पाँच ऐसे प्रश्नों में ज़्यादातर जितने होते हैं वो सब सही हो जाते हैं, हालाँकि रिस्क नहीं लेना चाहिए, ध्यान से देखना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, पृथ्वी की भूपर्पटी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों की तुलना में ज़्यादा होती है और महाद्वीपों में बेसाल्ट प्रकार की चट्टानें पाई जाती हैं। महासागरों के नीचे चट्टानों का औसत घनत्व दो दशमलव सात ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है। अब आपको बताना यह है कि असत्य कौन सा है, इसमें से गलत कथन कौन सा है, ये आपको तलाश कर बताना है। तो देख लीजिए, वैसे अगर देखा जाए, देखिए भूकंपीय आपदा से जो प्रकोप होते हैं ना, ये वाला, इसके बारे में थोड़ा सा सुन लीजिए। जो भूमि भूमि का हिलना है वो तो होता ही है, उसके अलावा धरातलीय विसंगति होती है, मृदा द्रवण होता है, भूस्खलन होता है, पंख स्खलन होता है, हिमस्खलन होता है, बाँध और तटबंध टूटते हैं, आग लग जाती है, धरातलीय विस्थापन होता है और सुनामी होती है, वस्तुएँ गिरती हैं, ये सब कुछ तो होता है। तो इसमें और भी चीज़ें जुड़ जाएँ तो परेशान नहीं होना है। फिलहाल यहाँ पर जो पृथ्वी की भूपर्पटी है इसके बारे में जो स्टेटमेंट है उसे देखिएगा। ये कुछ दिया हुआ है, इसमें देखकर बताइए कि गलत क्या है। यहाँ भी आपको गलत की तलाश करनी है। बाईसवां, तो इसका जो करेक्ट आंसर है आपका वो हो जाएगा बी वाला। इसमें साफ साफ नीचे विकल्प दिखाई दे रहा है, पहला और दूसरा, ये दोनों क्या है, असत्य है। पहला और दूसरा असत्य है, क्यों? क्योंकि महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों की तुलना में कम होती है, यहाँ दिया है ज़्यादा होती है, तो इसलिए गलत है। और महासागरों के नीचे इसकी औसत मोटाई पाँच किलोमीटर है, जबकि महाद्वीपों के नीचे तीस किलोमीटर तक होती है, तो अंतर बहुत बड़ा है। और हिमालय पर्वत श्रेणियों के नीचे भूपर्पटी की मोटाई लगभग सत्तर किलोमीटर तक है, तो ये भी बात है। और महाद्वीपीय भूपर्पटी भारी चट्टानों से बनी हुई होती है और इसका जो घनत्व होता है वो तीन ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर के आसपास होता है। और महासागरों के नीचे भूपर्पटी की जो चट्टानें होती हैं वो बेसाल्ट से बनी हुई होती हैं और इनके नीचे जो इनका घनत्व होता है वो दो दशमलव सात ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर के आसपास होता है। तो इसमें जो पहला और दूसरा है वो गलत है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखिए। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में कुछ कथन दिए हैं, उन पर आपको विचार करना है। चार स्टेटमेंट टोटल है और इसमें देख लीजिए, पहले वाले में कहा गया है कि दुर्बल मंडल या दुर्बलता मंडल जो कि मेंटल के ऊपर अवस्थित है, मेंटल में अवस्थित है, इस प्रकार से कहा गया है। दुर्बल मंडल के बारे में कहा जा रहा है। ज्वालामुखी मैग्मा का ये मुख्य स्रोत है और मेंटल का घनत्व भूपर्पटी की अपेक्षा यानी क्रस्ट की अपेक्षा कम होता है। आंतरिक क्रोड द्रव अवस्था में है और क्रोड एल्यूमिनियम और सिलिकॉन जैसी जो धातुएँ हैं उनसे मिलकर बनी है। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में जो चित्र बनाकर आप देखते हैं उसी पर यह प्रश्न आया है। तो इसमें से सत्य कौन सा है ये आपको बताना है। पूरा प्रश्न देख लीजिए, ये है आपका प्रश्न। इसमें उपर्युक्त सभी का विकल्प जो है वो डी वाला है और बाकी तीन आप देख रहे हैं। अब प्रश्न पूरा आपके सामने है, बताइए। तो इसका ए हो जाएगा। इसमें सत्य कौन सा है? सिर्फ पहला वाला, दुर्बलता मंडल जो कि मेंटल में अवस्थित है वो ज्वालामुखी के लिए जो मैग्मा होता है यानी पिघला हुआ लावा, उसका मुख्य स्रोत होता है और बाकी तीनों गलत है इसमें। कैसे? मेंटल में एक दुर्बल क्षेत्र पाया जाता है जिसे कि दुर्बल मंडल कहा जाता है या एस्थेनोस्फीयर आप कहते हैं उसे अंग्रेजी में। तो मेंटल के ऊपरी भाग में पाए जाने वाले पदार्थ को मैग्मा कहा जाता है और निचला मेंटल जो है वो ठोस अवस्था में होता है, यानी ऊपर का लिक्विड स्टेट में होता है और नीचे वाला ठोस होता है। यहाँ पृथ्वी भी रहस्यमयी है।
और कोर और मेंटल के बीच की जो सीमा होती है वो करीब 2900 किलोमीटर गहराई में स्थित होती है। और यहाँ अगर देखा जाए तो जो बाह्य कोर है वो द्रव अवस्था में, जबकि आंतरिक कोर ठोस अवस्था में होती है। मेंटल और कोर की सीमा पर पदार्थों का घनत्व पाँच ग्राम प्रति किलो यहाँ पे जो क्यूब वाला, क्यूबिक ग्राम वाला आंकड़ा होता है उसमें पाया जाता है तथा गहराई बढ़ने के साथ साथ घनत्व का मान तेरह हो जाता है, मतलब पाँच से बढ़कर तेरह हो जाता है। तो गहराई में जाने पर यहाँ घनत्व में वृद्धि हो रही है। और कोर जो है वो भारी धातुओं से बनी हुई है, जैसे कि निकिल है, लोहा है, इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो वहाँ पर पाई जाती हैं। और यहाँ दिया हुआ है कि एल्यूमिनियम और सिलिकॉन, तो इसमें सत्य कौन सा है? सिर्फ पहला वाला, बाकी सब जो है वो गलत है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यहाँ पर असांतत्य और सीमाएं दी हुई है, मतलब जो असंबद्धता होती है, तो मोहोविक असंबद्धता है, लेहमैन है और गुटेनबर्ग है। इनका सीमा जो होती है वो कौन सी है, मतलब कहाँ से ये जुड़ती है, तो ऊपरी और निम्न भूपर्पटी के बीच में, यानी अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट के बीच में ये बनती है। और इसके बाद लेहमैन जो डिसकंटिन्यूटी है वो ऊपरी और जो निम्न मेंटल होता है, यानी अपर मेंटल और लोअर मेंटल, उसके बीच में बनती है। और बाहरी और आंतरिक क्रोड के बीच में गुटेनबर्ग असंबद्धता का निर्माण होता है, ऐसे दिया हुआ है। आपको बताना यह है कि सत्य कौन सा है इसमें से। प्रश्न पूरा आपके सामने है, बताइए। तो देखिए जो मोहो या माहो कहा जा सकता है, मोहोविक इसे पूरा कहा जाता है। तो यह जो असंबद्धता होती है या अशांतता होती है, ये निचले क्रस्ट और ऊपरी मेंटल के बीच में बनती है। तो पहला वाला क्या है, गलत है। उसके बाद लेहमैन को देख लीजिए, लेहमैन जो है ये ऊपर और आंतरिक जो कोर होता है, यानी बाहरी और आंतरिक कोर, उसके बीच में बनती है। इसके साथ साथ गुटेनबर्ग को अगर देखा जाए तो ये बाहरी, मतलब गुटेनबर्ग असंबद्धता के बारे में कहा जा रहा है, ये निचले मेंटल और ऊपर की जो कोर होती है उसके बीच में बनती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। इसमें से कोई भी सही नहीं है, सब के सब यहाँ पे ऊटपटांग तरीके से लिए है। सही इसमें असंबद्धता का जो रूप है उसे आपने देखा, मोहो असंबद्धता है, इसके अलावा रैप्टी है, गुटेनबर्ग है, क्रेनार्ड है, लेमैन है, ये सब क्या है, डिसकंटिन्यूटी होती है, ज्वाइंट होते हैं असल में, इसका डी होगा। इसके बाद ट्वेंटी फोर को देखिए, ज्वालामुखी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर चार स्टेटमेंट है। पहले वाले में कहा गया है कि शील्ड ज्वालामुखी तीव्र ढाल वाले अत्यधिक विस्फोटक होते हैं और मिश्रित ज्वालामुखी प्रायः कम विस्फोटक होते हैं। ज्वालामुखी कुंड प्रायः विस्फोटक होते हैं और विस्फोट के दौरान ये स्वयं नीचे धंस जाते हैं। बेसाल्ट प्रवाह क्षेत्र अत्यधिक तरल लावा उगलते हैं। ये ज्वालामुखी के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है, तो आप बताइए सत्य कौन सा है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, यहाँ अगर आप देखें, ये पूरा जो प्रश्न है इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा। सत्य आपको खोजना था, तो इसमें ध्यान से देखिए, सिर्फ जो तीसरा वाला है वही सत्य है, तीसरा वाला सत्य है और बाकी जो है वो गलत है। कैसे देखिए, यदि किसी निकास नलिका, जैसे कि अंदर से ज्वालामुखी का लावा बाहर आता है तो निकास नलिका से पानी भीतर चला जाए तो ज्वालामुखी विस्फोटक भी हो सकते हैं। मतलब पानी अगर अंदर जा रहा है, जो मैग्मा अंदर है वो तो है ही है, और ऊपर से पानी अंदर घुस जा रहा है किसी तरीके से, तो विस्फोटक हो जाते हैं, अन्यथा कम विस्फोटक ही होते हैं, ये उनकी विशेषता है। और हवाई द्वीप के जो ज्वालामुखी हैं इसके सबसे अच्छे उदाहरण हैं। हवाई द्वीप के जो ज्वालामुखी हैं इस तरह के उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। मिश्रित ज्वालामुखियों से बेसाल्ट की अपेक्षा अधिक ठंडे और जो शान यानी गाढ़ा और चिपचिपा लावा है उसका उद्गार होता है।
जो मिक्स वाल्केनो होते हैं उनमें बेसाल्ट की अपेक्षा अधिक ठंडा और जो श्यान का मतलब गाढ़ेपन से है, तो इस प्रकार का लावा निकलता है। और ये पदार्थ जो है ये निकास नली के आसपास की जो परतें होती हैं उसमें जमा हो जाते हैं और इनके जमाव से मिश्रित ज्वालामुखी के रूप में यानी उसके शंकु के रूप में ये दिखाई देते हैं। इसके अलावा ज्वालामुखी कुंड जो है ये पृथ्वी के पास पाए जाने वाले सबसे अधिक विस्फोटक ज्वालामुखी होते हैं और ये इतने विस्फोटक होते हैं कि इनमें अगर विस्फोट होता है तो ये पूरा ऊंचा ढांचा बनाने की बजाय स्वयं नीचे धंस जाते हैं। ठीक है, तो इसमें जो तीसरा वाला है वही सही है और बाकी सब गलत है। जैसे कि बेसाल्ट प्रवाह क्षेत्र के बारे में दिया है तो बेसाल्ट प्रवाह क्षेत्र अत्यधिक तरल लावा उगलते हैं और यह बहुत दूर तक बह कर निकलता है। भारत में अगर देखा जाए तो दक्कन ट्रैप इस प्रकार से बना हुआ है। महाराष्ट्र का पठार जो है वो ज़्यादातर ऐसे ही हिस्से के रूप में देखा जाता है, बेसाल्ट लावा वहाँ पे प्रवाहित होता था। तो ये पूरा क्षेत्र है, इसका सी वाला होगा यानी केवल तीसरा। इसके बाद पच्चीसवें नंबर के प्रश्न को देखिए, ज्वालामुखी स्थलाकृतियों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लैकोलिथ मैग्मा का छोटा पिंड है जो कि भूपर्पटी में अधिक गहराई पर ठंडा होने से निर्मित होता है। बैथोलिथ गुंबदनुमा विशाल अंतर्वेधी चट्टानें होती हैं जिनका कि तल समतल और एक पाइप रूपी वाहक नली से नीचे जुड़ा रहता है। मैग्मा का अवतल और तश्तरीनुमा जमाव जो है ये लैकोलिथ कहलाता है और आग्नेय चट्टानों का क्षैतिज तल में उपस्थित उपस्थिति जो है ये डाइक कहलाती है। ये अलग अलग स्थलाकृतियों के बारे में दिया हुआ है, तो कौन सा सत्य है ये आपको बताना है। प्रश्न पूरा देख लीजिए, इसमें से कौन सा होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। इसमें विकल्प देख लीजिए, केवल तीसरा, इसका भी केवल तीसरा सही होगा, यानी मैग्मा का अवतल और तश्तरी नुमा जमाव जो है, अवतल का मतलब अंदर की ओर धंसा हुआ और तश्तरी नुमा तो प्लेट जो है वो अंदर उसमें गहराई होती है तभी खाना रखा जाता है। तो इस प्रकार का जो जमाव है ये लैपोलिथ कहलाता है, यही बात सही है। बैथोलिथ क्या होता है? ये मैग्मा का एक बड़ा पिंड होता है जो कि भूपर्पटी में अधिक गहराई पर ठंडा हो जाता है और गुंबद के आकार में विकसित हो जाता है। ये इसकी डिजाइन होती है और यहाँ बैथोलिथ के बारे में कुछ चीज़ें दी हुई हैं, तो इन्हें आप देख लीजिए। इसके बाद अगले वाले में देखिए तो लैकोलिथ, लैकोलिथ को अगर देखा जाए यानी ऊपर वाला, तो ये गुंबदनुमा विशाल अंतर्वेधी चट्टानें होती हैं और इनका जो तल होता है ये समतल और पाइप रूपी वाहक नली के द्वारा, ये लैकोलिथ के बारे में कहा जा रहा है, वाहक नली के द्वारा नीचे जुड़ा रहता है। और कर्नाटक का पठार ये जो इस प्रकार के लैकोलिथ और बैथोलिथ है इनके उदाहरण के तौर पे देखा जा सकता है। तो यहाँ उलट फेर कर दिया है पहले दूसरे में, इसलिए वो सही नहीं है। इसके बाद अगर चौथे वाले प्रश्न की मतलब चौथे वाले स्टेटमेंट को देखा जाए तो इसमें कहा गया है कि आग्नेय चट्टानों की क्षैतिज तल में उपस्थिति जो है ये डाइक कहलाती है। तो देखिए जो फैकोलिथ होता है उसमें अंतर्वेधी आग्नेय चट्टानों को मोड़दार अवस्था में अवनति के ऊपर और अभिनति के तल में लावा का जमाव करने की जो प्रक्रिया होती है उसमें फैकोलिथ बनता है। और डाइक क्या होता है, जब लावा का प्रवाह दरारों के धरातल के लगभग समकोण में होता है, यानी 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए होता है और उसी अवस्था में वो ठंडे हो जाते हैं, तो एक दीवार जैसी जो संरचना है वो बन जाती है, कठोर होकर जम जाते हैं, और यह संरचना डाइक कहलाती है। सिल और डाइक के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ सब कुछ जो है वो गलत है, क्षैतिज यहाँ लिखा हुआ है जबकि होना चाहिए लंबवत, समकोण बना रहे हैं तो लंबवत होगा, तो इसलिए इसमें सही कौन सा है, सिर्फ तीसरा। इसके बाद वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पैंथालासा एक महाद्वीप को तथा पेंजिया एक विशाल महासागर को कहा गया।
उल्टा दे दिया है। महा इसके बाद ये दूसरा वाला स्टेटमेंट है कि महाद्वीपों के विस्थापन के पीछे उत्तरदायी बल संवहन धारा है जो कि रेडियो एक्टिव तत्वों के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होता है, और महाद्वीपों की तटरेखाओं के मध्य साम्यता महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत का एक प्रमुख प्रमाण है। इसी प्रकार से ये तीन स्टेटमेंट है और ये विकल्प है। बताइए इसमें से सत्य कौन सा है? तो पहला तो सरासर गलत है, पैंथालासा ये सागरीय यानी जलीय हिस्सा था और पेंजिया जो था ये महाद्वीपीय हिस्सा था, इन्हीं में विखंडन हुआ मतलब पेंजिया में तो अलग अलग महाद्वीपों और भूमि के टुकड़ों का निर्माण हुआ। फिलहाल तो पहला गलत है, बाकी दोनों को देख लीजिए। अगर पहला गलत है इसमें तो ये दोनों तो गलत हो जाते हैं, मतलब ये दोनों वैसे ही बाहर हो जाते हैं, बचते हैं ये दोनों, या तो सी होगा या डी होगा, यानी केवल दूसरा या तो सही होगा या केवल तीसरा होगा। तो जरा देख कर बताइए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा, और डी का मतलब ये है कि केवल तीसरा, केवल तीसरा ही है जो कि सत्य है। महाद्वीपों की तटरेखाओं के मध्य साम्यता महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत का एक प्रमुख प्रमाण है। मतलब जो तटरेखाएं हैं ना उनके बीच में साम्यता है। जैसे आप जो जिग्सा पजल सॉल्व करते हैं तो उसमें पहेली के कुछ टुकड़े ऐसे होते हैं और कुछ टुकड़े जो है वो अंदर की ओर वहीं पर ऐसे धंसे होते हैं। तो ये वाला टुकड़ा आप यहाँ पे ले आके जोड़ देते हैं तो ये आपस में जुड़ जाते हैं, मतलब इनके किनारे आपस में काफ़ी हद तक मैच करते हैं पजल की तरह से। तो वैसी पजल यहाँ पे भी बनती है, उन्हें आप एक दूसरे में फिट कर सकते हैं। ये वैज्ञानिकों ने करके देखा है, उनका दिमाग खुराफाती होता है। तो ये चीज़ सही है, तीसरा वाला सही है, लेकिन दूसरा वाला गलत है। दूसरे वाले में कहा है कि महाद्वीपों के विस्थापन के पीछे उत्तरदायी बल संवहन धारा है जो कि रेडियो एक्टिव, ये सब बात गलत है। तो पहला दूसरा इसमें सही नहीं है, तीसरा इसका डी हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं आगे, सत्ताईसवें नंबर के प्रश्न को देखिए। आर्थर होम्स के सिद्धांत के हिसाब से विस्थापन के पीछे उत्तरदायी बल कौन सा है? सूर्य और चंद्रमा के द्वारा लंबी अवधि के लिए उगाए जाने वाले या लगाए जाने वाले ज्वारीय बल, कॉरियोलिस फोर्स, इससे संबंधित ध्रुवीय जो फ्लाइंग बल है ये है। इसके साथ संवहन धाराएं जो कि रेडियो एक्टिव तत्वों से उत्पन्न ताप भिन्नता से मेंटल के भाग में उत्पन्न होती हैं, और ज्वारीय और ध्रुवीय जो बल है वो एक साथ काम करने लगते हैं। तो, तो आर्थर होम्स का जो सिद्धांत है उसके हिसाब से विस्थापन जो हुआ था उसके पीछे कौन सा बल उत्तरदायी, देखकर बताइए। अभी पीछे हमने इसी के बारे में थोड़ी सी चर्चा की। Question number twenty seven, twenty seven का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देख लीजिए, इसका सी हो जाएगा। इसमें जो विकल्प है सी वाला तो दिख ही नहीं रहा था, ये है तीसरा, यही एकमात्र सही है और बाकी सब गलत है। कैसे? देखिए 1930 का जो दशक था उस समय आर्थर होम्स ने मेंटल के भाग में संवहन धाराओं के प्रवाह के संभावनाएं, संभावनाओं को व्यक्त किया था। मतलब वहां पे संवहनीय धाराएं प्रवाहित होती हैं, ये संभावना उन्होंने जाहिर की थी, और ये धाराएं रेडियो एक्टिव तत्वों से उत्पन्न ताप भिन्नता से मेंटल के भाग में उत्पन्न होती हैं, ये बात है। और पूरे मेंटल के भाग में इस प्रकार की धाराओं का जो तंत्र है वो मौजूद है, मतलब पूरा सिस्टम अंदर बना हुआ है, इस प्रकार की चीजें हैं। तो यहाँ पर सिर्फ तीसरा सही है और बाकी सब जो है वो क्या है, गलत। इसके बाद चलते हैं आगे, अट्ठाईसवें नंबर के प्रश्न को देखिएगा। इनमें ध्यानपूर्वक जरा विकल्पों को देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत जो बारीक अंतर है वही दिखाई देता है, और जब अंतर बारीक होता है तो एक बार में समझ में नहीं आता, कम से कम दो बार प्रश्न को पढ़ना पड़ता है। इसके बाद अट्ठाईसवें नंबर के प्रश्न को देखिए, महासागरीय अधोस्थल विन्यास, इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर कहा गया है कि महाद्वीपीय सीमा महाद्वीपीय किनारों और गहरे समुद्री बेसिन के बीच का भाग है। वितलीय मैदान महाद्वीपीय तटों तथा मध्य महासागरीय कटकों के बीच में पाए जाते हैं, मतलब वितलीय मैदान जो होते हैं वो ऐसी अवस्था में पाए जाते हैं। मध्य महासागरीय कटक आपस में जुड़े हुए पर्वतों की एक श्रृंखला है और वितलीय मैदान सक्रिय ज्वालामुखी क्रियाओं का एक क्षेत्र होते हैं। आपको बताना यह है कि असत्य कौन सा है। ये पूरा जो प्रश्न है वो आप देख रहे हैं ट्वेंटी एट।
देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। इसमें गलत कौन सा है? सिर्फ चौथा वाला, वितलीय मैदान सक्रिय ज्वालामुखी क्रियाओं का क्षेत्र होते हैं, यही जो है ये निकम्मा है, बाकी सब सही है। कैसे? देखिए, मध्य महासागरीय कटक जो होते हैं ये महासागरीय जल में डूबी हुई तथा पृथ्वी के धरातल पर पाई जाने वाली सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला होती है, संभवतः, मतलब ये एक अनुमान है कि ये सबसे लंबे होते हैं। और इन कटकों के मध्यवर्ती शिखर पर एक रिफ्ट या एक प्रभाजक पठार पाया जाता है और इनकी लंबाई के साथ साथ पार्श्वमंडल इनकी विशेषता होती है। मध्यवर्ती भाग में द्रोणी उपस्थित होती है और वास्तव में ये सक्रिय ज्वालामुखी का क्षेत्र होता है, मतलब यहाँ पे ज्वालामुखी पाए जाते हैं और वो भी सक्रिय अवस्था में होते हैं, ऐसा माना जाता है। तो यहाँ पे संभावनाओं की बात है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा होगा? चौथा वाला होगा, यानी इसमें से सिर्फ गलत कौन सा है? डी वाला। इसके बाद चलते हैं आगे। यहाँ पर वितलीय मैदान के बारे में कहा गया है। उनतीसवें नंबर के प्रश्न में यह कहा गया कि भूकंप से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो मध्य महासागरीय कटकों में भूकंप के उद्गम केंद्र प्रायः गहरे होते हैं। अल्पाइन हिमालय पट्टी एवं प्रशांत महासागरीय किनारों पर भूकंप के उद्गम केंद्र प्रायः उथले होते हैं। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूकंप, भूमध्य सागर का प्रकाश घर या प्रकाश स्तंभ कहा जाता है, स्ट्राम्बोली को कहा जाता है। तो आप बताइए कि इसमें से कौन सा सत्य है भूकंप के बारे में, और असल में इसमें भूकंप से ज़्यादा ज़्यादा ज्वालामुखी के बारे में पूछा गया है। फिलहाल बताइए इसमें से कौन सा होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि इसमें सत्य पूछा था, सिर्फ तीसरा इसमें सत्य है। स्ट्राम्बोली को भूमध्य सागर का लाइट हाउस यानी प्रकाश स्तंभ कहा जाता है, बाकी दोनों गलत हैं। सामान्यतः जो मध्य महासागरीय कटक होते हैं उन्हीं के क्षेत्र में भूकंप के उद्गम होते हैं और कम गहराई पर, जबकि अल्पाइन हिमालय पट्टी या पटरी आप कह सकते हैं लंबाई वाली, प्रशांत महासागरीय जो किनारे होते हैं उस पर ये केंद्र अत्यधिक गहराई में होते हैं, मतलब कुछ जगह उथले होते हैं जैसे कि मध्य महासागरीय कटक होते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं हिमालयी पटरी है या प्रशांत महासागरीय किनारे हैं, यहाँ पे इनके केंद्र गहराई में होते हैं, ये स्थिति होती है। और स्ट्राम्बोली वाला सही है, तो इसे हमने देखा, यहाँ उल्टा दे दिया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी को देखिए। महासागरीय अधस्थल के विस्तार के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला, दूसरा, तीसरा और इसमें तीन ही स्टेटमेंट है। कहा यह गया है कि महासागरीय कटक दोनों तरफ से समान दूरी पर पाई जाने वाली चट्टानों की रासायनिक संरचना और उनके निर्माण में असमानता होती है। महासागरीय कटकों के समीप की चट्टानों में सामान्य चुंबकत्व ध्रुवण पाया जाता है और ये चट्टानें काफी पुरानी होती हैं। हेस के हिसाब से एक महासागर का विस्तार किसी दूसरे महासागर के सिकुड़ने के आधार पर नहीं होता है, ये हेस का कहना था। तो आप देखकर बताइए कि इसमें से सत्य कौन सा है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं और ये आपका प्रश्न का ढांचा है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसका विकल्प भी देख लीजिए, डी वाला होगा, इसमें भी डी है। डी का मतलब क्या? तीसरा सत्य इसमें तीसरा ही है इसके हिसाब से जो कहा गया है। महासागरीय अधस्थल का विस्तार का जो सिद्धांत है उसके हिसाब से महासागरीय जो कटक होते हैं उनके मध्य भाग के दोनों ओर समान ऊंचाई पर पाई जाने वाली चट्टानों के निर्माण के समय संरचना, संगठन और चुंबकीय गुणों में समानता पाई जाती है। और महासागरीय कटकों के समीप ही चट्टानों के सामान्य चुंबकत्व ध्रुवण आदि पाए जाते हैं और ये चट्टानें नवीनतम है तथा कटकों के शीर्ष से दूर जाने पर चट्टानों की आयु जो है वो बढ़ती जाती है। ये कुछ बातें हैं। तो यहाँ पर पुरानी और नई का जो बात कहा है उसे आप मिला लीजिए। देखिए इसमें पहला और दूसरा जो है वो सही नहीं है, दोनों में गलत कहा है, तीसरा वाला सही है। इसके बाद चलते हैं आगे इकतीसवें को देखते हैं। प्लेट टेक्टोनिक थियरी जो थी उसके हिसाब से अगर यहाँ पर कथन दिए गए हैं उन पर विचार कीजिएगा।
इसमें से आपको गलत तलाश करना है। तो एक विवर्तनिकी प्लेट ठोस चट्टान या विशाल अनियमित आकार का खंड होता है जो कि केवल महाद्वीपीय स्थल मंडल से मिलकर बना होता है। प्लेट दुर्बलता मंडल पर एक दृढ़ इकाई के रूप में स्थिर अवस्था में रहता है। अभी तक पांच बड़ी प्लेटों को ही पहचाना गया है। जो मुख्य प्लेटें हैं उसके अलावा जो छोटी वाली हैं वो तो है ही है। तो इसमें से असत्य कौन सा है? इकतीसवां आप देख रहे हैं, थर्टी वन, थर्टी वन का जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही यहाँ पर असत्य है। देखने में लग रहा था कि तीनों सत्य हैं, लेकिन तीनों यहाँ पर गलत हैं। एक विवर्तनिकी प्लेट, यह जो है ये लिथोस्फेरिक प्लेट भी कहलाती है, पहली चीज। और इसमें जो चट्टान होती है, जो बेस चट्टान होती है, उसका विशाल और अनियमित आकार का ये खंड होती है जो कि महाद्वीपीय या महासागरीय स्थलमंडलों से मिलकर बनी होती है। ये प्लेट की संरचना होती है। और यहाँ पर कहा है कि केवल महासागरीय जो महाद्वीपीय स्थलमंडल होता है उसी से बनी होती है, ऐसा नहीं है, दोनों से मिलकर बनती है। और प्रमुख प्लेटें जो है उसमें अगर देखें तो इनकी संख्या टोटल सात है अभी तक जो खोजी गई है। एक तो अंटार्कटिक और उसके चारों ओर फैली हुई महासागरीय प्लेट है, दूसरी उत्तर अमेरिकी प्लेट है, दक्षिण अमेरिकी प्लेट है, प्रशांत महासागरीय है, इंडो ऑस्ट्रेलियन न्यूजीलैंड पैट प्लेट है। इसके अलावा अफ्रीकी प्लेट है जिसमें कि पूर्वी अटलांटिक तल भी जुड़ा हुआ है बीच में, और यूरेशियाई प्लेट है जिसमें कि पूर्वी अटलांटिक महासागरीय तल निर्मित है या सम्मिलित है। तो इस प्रकार से कुल जो मुख्य प्लेटें हैं या बड़ी प्लेटें हैं उनकी संख्या सात है और यहाँ पाँच दिया है। तो इसमें से कोई भी जो है वो सत्य नहीं है, मतलब असत्य इसमें ढूंढना था तो असत्य आपके तीनों हैं। इसके बाद थर्टी टू को देखते हैं। थर्टी टू में ये कहा गया है, अब यहाँ भी प्लेटों की ही बात हो रही है, तो निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। कोकोस, नज़का और कैरोलिन, ये जो प्लेटें हैं इनका क्षेत्र दिया हुआ है। तो कोकोस का दिया हुआ है मध्यवर्ती अमेरिका और प्रशांत प्लेट के बीच में, छोटी वाली जो है उनके बारे में है। नाजका जो है ये दक्षिण अमेरिका और प्रशांत प्लेट के बीच में है। कैरोलिन जो है ये फिलिपीनियन और इंडियन प्लेट के बीच में है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। पूरा प्रश्न आपने देखा। देखिए कोकोस प्लेट जो है ये मध्यवर्ती अमेरिका और प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच में पाई जाती है। नाजका जो है ये दक्षिण अमेरिका और प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच में पाई जाती है। अरेबियन के बारे में अगर देखा जाए, अरेबियन प्लेट जो है उसमें अधिकतर अरब प्रायद्वीप का हिस्सा आता है, पूरा जो उसमें भूभाग है वो सम्मिलित है। इसके अलावा फिलीपीन प्लेट है तो एशिया महाद्वीप और प्रशांत महासागरीय प्लेट के बीच में है। कैरोलिन को अगर देखा जाए तो ये न्यू गिनी के उत्तर में जो फिलीपीनियन और इंडियन प्लेट है उसके बीच में पाई जाती है। नक्शे में अगर आप देखेंगे तो बेहतर समझेंगे। इसके अलावा फ्यूजी प्लेट जो है ये ऑस्ट्रेलिया और उत्तर पूर्व के बीच में स्थित है। तो इस प्रकार से इनकी अवस्थिति है। फिलहाल इसका जो उत्तर है वो कौन सा हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा, यानी इसमें सही युग्म जो है वो तीसरा है। इसके बाद चलते हैं आगे, मतलब सही युग्म पूछा था ना, तो इसका जो उत्तर है वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, प्लेटों की सीमाओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो अपसारी सीमाएं भूपर्पटी के नष्ट होने से संबंधित होती हैं, अभिसारी सीमाएं भूपर्पटी के निर्माण से जुड़ी हुई होती हैं। रूपांतर में या रूपांतर सीमा में प्लेटें एक दूसरे के साथ क्षैतिज दिशा में गति करती हुई न तो नई पर्पटी का निर्माण करती हैं और न ही विनाश करती हैं। मतलब न तो यहाँ निर्माणात्मक किनारे का निर्माण करती हैं या उस प्रकार की स्थिति बनती है और न ही विनाशात्मक जो किनारे हैं वो बनते हैं। और आर्कटिक कटक की प्लेट प्रवाह दर जो है वो सबसे ज़्यादा है, ऐसे दिया हुआ है। तो आपको बताना यह है कि इसमें से सत्य कौन सा है। प्रश्न संख्या तैंतीस आपको दिखाई दे रहा है, ये पूरा ढांचा है प्रश्न का और ये विकल्प है। जरा देखिए और जल्दी से बताइए।
तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका है वो हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि इसमें सही आपका सिर्फ तीसरा है। तीसरा मतलब रूपांतर सीमा में प्लेटें एक दूसरे के साथ क्षैतिज दिशा में गति करती हुई न तो नई पर्पटी का निर्माण करती हैं और न ही विनाश करती हैं। ये वाली बात सही है। अब सारी सीमा जो होती है ना, उसमें दो प्लेटें एक दूसरे से विपरीत दिशा में गति करती हैं और नई प्लेट का निर्माण हो, मतलब एक नई पर्पटी का निर्माण होता है। जैसे कि दोनों एक दूसरे की विपरीत दिशा में जा रही हैं तो यहाँ पर तनाव बल काम करेगा और तनाव बल इन दोनों को जब बीच से खींचेगा तो यहाँ पे एक दरार पड़ जाएगी और दरार से लावा बाहर आएगा और लावा जब बाहर निकलकर जमेगा तो यहाँ पे एक नई पर्पटी, एक नई सतह का निर्माण होगा। ये चीज़ है। और वह स्थान जहाँ से प्लेटें एक दूसरे से दूर हट जाती हैं उसे प्रसारी स्थल भी कहा जाता है। अब सारी सीमा का सबसे अच्छा उदाहरण अगर हम देखें तो मध्य अटलांटिक कटक है इसमें। अभिसरण सीमा की अगर बात की जाए तो अभिसरण सीमा जो होती है इसमें प्लेटें एक दूसरे के, मतलब एक प्लेट जो है वो दूसरे के नीचे क्षेपित होती है या उसे आप कह लीजिए कि धंसती है। जैसे एक जो है वो ऐसे चढ़ जाती है और एक उसके नीचे दब जाती है। तो जो नीचे दब जाती है वो दाब और ताप के प्रभाव से पिघलने लगती है, मेल्ट हो जाती है और इसी प्रकार से मैग्मा बनता है। ये इसमें कहा जाता है और ये प्रविष्ठन क्षेत्र कहलाता है जहाँ से वो अंदर घुसती है या क्षेपण क्षेत्र कहलाता है। इसके बाद रूपांतर सीमा को अगर आप देखिए तो यहाँ पर न तो नई पर्पटी का निर्माण होता है, यहाँ जैसा कि आप देख रहे थे तीसरा ही इसमें सही था केवल, इसीलिए हमने डी को चुना था। तो रूपांतर सीमा जो होती है यहाँ पर न तो नई पर्पटी का निर्माण होता है और न ही पर्पटी का विनाश होता है। इस सीमा पर प्लेटें एक दूसरे के साथ क्षैतिज दिशा में गति करती हैं और रूपांतर भ्रंश जो है ये दो प्लेटों को अलग करने वाले तल होते हैं जो कि सामान्यतः मध्य महासागरीय कटकों में लंबवत स्थिति में पाए जाते हैं। और प्रवाह की दरें बहुत ज़्यादा भिन्न होती हैं, ऐसा नहीं कि एक जैसी होती हैं। आर्कटिक कटक की जो प्रवाह दर होती है वो सबसे कम होती है, मतलब 2.5 सेंटीमीटर प्रतिवर्ष से भी कम पाई जाती है। तो ये कुछ इनकी स्थितियां हैं। फिलहाल इसका तीसरा सही है और बाकी सब गलत है, तो इसका डी हो जाएगा। इसके बाद 34 को देखते हैं। 34 में क्या कहा गया है, इसको तो हमने देखा। 34 में ये कहा गया है कि भारतीय प्लेट के संबंध में कुछ कथन दिए हैं, कुल चार कथन हैं और इन चारों कथनों पर आपको विचार करना है। तो भारतीय प्लेट में केवल एक प्रायद्वीपीय भारत का ही भाग सम्मिलित है। हिमालय पर्वत श्रेणियों के साथ साथ पाया जाने वाला प्रविष्ठन क्षेत्र यानी जो नीचे दबने वाला क्षेत्र है उसकी उत्तरी सीमा का निर्धारण करता है। भारतीय और अंटार्कटिक प्लेट के बीच में सीमा को अपसारी सीमा के द्वारा निर्धारित किया जाता है और 20 करोड़ साल पहले भारतीय प्लेट ने दक्षिण की ओर खिसकना शुरू कर दिया था, दक्षिण की ओर खिसकना शुरू कर दिया था। तो आप बताइए जरा इसमें से सही कौन सा है। सत्य कथन की पहचान आपको करनी है। ये विकल्प है, उपर्युक्त में से कोई नहीं का भी विकल्प है और बाकी सब है। फिलहाल इसमें से कौन सा होगा, ये पूरा प्रश्न है आपका। तो 34 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका बी हो जाएगा। बी का मतलब समझ रहे हैं, दूसरा और तीसरा, ये वाला सही है और ये वाला, लेकिन चौथा और पहला गलत है। कैसे? भारतीय और अंटार्कटिक प्लेट के बीच में समुद्री कटक यानी अपसारी सीमा के द्वारा यहाँ पे इसका निर्माण हुआ है। मतलब भारतीय और अंटार्कटिक जो प्लेट है उसके बीच में समुद्री कटक के द्वारा सीमा निर्धारित है। और भारतीय प्लेट में प्रायद्वीपीय भारत और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का प्रायद्वीपीय भाग, ये दोनों शामिल है। सिर्फ जो प्रायद्वीपीय भारत है वही नहीं है, तो यहाँ सिर्फ कहा था कि सिर्फ प्रायद्वीपीय भारत है इसलिए वो गलत हो गया था। इसके अलावा लगभग 20 करोड़ साल पहले जब पेंजिया बटा था तब भारत ने उत्तर दिशा की ओर खिसकना शुरू कर दिया था, दक्षिण की ओर नहीं जा रहा था। दक्षिण की ओर जाता तो अब तक तो दक्षिणी गोलार्ध में ऑस्ट्रेलिया के पास कहीं पर होता, लेकिन ये उत्तरी गोलार्ध में जिस स्थिति में वर्तमान में है ये उत्तर की ओर खिसकते खिसकते ही हो गया है। मतलब गोंडवाना लैंड और अंगारा लैंड के रूप में पेंजिया के पहले दो टुकड़े होते हैं, तो गोंडवाना लैंड में ही हमारा भी देश का हिस्सा था, तो ये उत्तर की ओर विस्थापित होता है। इसकी अवस्थिति आपने geography की बुक्स में देखी होगी। तो कुल मिलाकर इसका दूसरा तीसरा सही है, लेकिन जो चौथा है वो गलत है। इसमें कहा है कि दक्षिण की ओर और उसके बाद पहला वाला भी गलत है, इसे हमने देखा।
आगे चलते हैं 35 को देख लेते हैं। 35 में कहा गया है कि चट्टानों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो शैल का निर्माण एक या एक से अधिक खनिजों से मिलकर होता है। शैल कठोर और एक समान रंगों के होते हैं। शैलों में खनिज घटकों का एक निश्चित संगठन होता है और पेडोलॉजी जो है ये शैलों का विज्ञान है। ये कुछ बातें हैं। आप बताइए सत्य क्या है? चट्टानों के बारे में कहा जा रहा है। चट्टान शब्द का मतलब जब दिमाग में आता है ना तो हमें लगता है कि कठोर चीज़ होगी, बहुत कड़ी होगी, लेकिन चट्टान कठोर भी हो सकती है और मुलायम भी हो सकती है। चट्टान को कठोर या मुलायम से कोई मतलब नहीं है, इसकी परिभाषा का अर्थ जो है वो दूसरा है। फिलहाल इसमें आपको देखना है और बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये डी वाला ही इसका सही है, मतलब सत्य ढूंढना था ना, तो सिर्फ पहला वाला सही है। चट्टान का निर्माण एक या एक से अधिक खनिजों से मिलकर होता है, बाकी सब के सब इसमें गलत है। चट्टान कठोर एक समान रंगों के होते हैं, कठोर हो या ना हो ये आवश्यक नहीं, ये कठोर भी हो सकते हैं, नरम भी हो सकते हैं और अलग अलग रंगों के भी हो सकते हैं, जैसे कि ग्रेनाइट कठोर, सेलखड़ी नरम, इस प्रकार से चट्टानें होती हैं। ग्रेबो जो है वो काला होता है, क्वार्टजाइट दूधिया सफ़ेद होता है। तो पत्थरों के रंग बिरंगे जो रूप हैं वो तो आपने देखे ही हैं, तो आप ये कैसे कह सकते हैं कि वो एक जैसे होंगे? और ये मुलायम भी हो सकती हैं। शैलों के अंदर जो खनिज घटक होते हैं उनका एक निश्चित संगठन होता है, ये कोई आवश्यक नहीं है, निश्चित संगठन नहीं होता है, उसमें अनियमित संगठन होता है। और पेडोलॉजी ये मृदा विज्ञान है, न कि शैलों का विज्ञान है, तो इसलिए जो अंतिम वाला है वो भी गलत है। पेडोलॉजी जो है ये शैलों का विज्ञान नहीं है, बल्कि पेट्रोलॉजी जो है ये शैलों का विज्ञान, ठीक है। तो इसमें सिर्फ पहला वाला सही। इसके बाद ये छत्तीसवें नंबर का प्रश्न देखिए, आग्नेय शैलों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आग्नेय शैलों का निर्माण मैग्मा और लावा से होता है, इसलिए उन्हें प्राथमिक शैल भी कहा जाता है। आकस्मिक शीतलता के कारण बड़े आकार के कण बनते हैं। शिष्ट आग्नेय शैल का प्रमुख उदाहरण है। इस प्रकार से कुछ चीजें दी हैं, आप बताइए कि इसमें से असत्य कौन सा है, गलत की तलाश करनी है। आग्नेय चट्टानों के बारे में आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, देख लीजिए। बी वाला होगा, इसमें सत्य जो असत्य है उसको हमें खोजना है, तो बी वाला हो जाएगा। दूसरा और तीसरा इसमें क्या है, गलत है। आकस्मिक शीतलन के कारण बड़े आकार के कण बनते हैं, ये वाली बात गलत है, और उसके बाद तीसरी वाली भी गलत है। असल में जो पिघले हुए पदार्थ होते हैं वो धीरे धीरे गहराई तक ठंडे होते हैं, तो खनिज के जो कण हैं वो बड़े हो सकते हैं, और सतह पर हुई आकस्मिक शीतलता जो होती है उसके कारण छोटे और चिकने कण बनते हैं, ये इसका पूरा ढांचा होता है। और शिष्ट एक प्रकार का कायांतरित शैल है जो कि बेसाल्ट आग्नेय शैलों से बना हुआ है, और कुछ सामान्य आग्नेय चट्टानें जैसे कि ग्रेनाइट है, ग्रेबो है, पेगमेटाइट है, बेसाल्ट है, ज्वालामुखी ब्रेशिया है, ये सब टफ आग्नेय शैल के उदाहरण हैं। तो इसमें अगर आप देखें तो इसका दूसरा और तीसरा गलत है। इसके बाद सैंतीसवें को देखते हैं, तो अवसादी चट्टानों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अवसादी चट्टानों की प्रमुख विशेषता चट्टानों का परतों के रूप में पाया जाना है, ये चीज़ है। उसके बाद अवसादी चट्टानों का निर्माण सिर्फ यांत्रिक विधि के द्वारा होता है, तो इसमें से सत्य कौन सा है ये आपको पहचानना है। देख लीजिए, पूरा प्रश्न आपके सामने है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। इसमें सत्य कौन सा है, सिर्फ पहला वाला, दूसरा गलत है। अवसादी जो चट्टानें या शैल होते हैं उसमें अलग अलग परतें पाई जाती हैं और इनका निर्माण विभिन्न शैलों में होने वाली जो अनाच्छादन प्रक्रिया होती है उसके परिणाम स्वरूप होता है। और शिली भवन की जो प्रक्रिया होती है यानी शिलाकरण की जो प्रक्रिया होती है उसके नतीजे के तौर पे विभिन्न परतों में ये जमा होकर सिकुड़ते जाते हैं, संकुचित होते जाते हैं। और निर्माण पद्धति के आधार पर अवसादी जो शैल होते हैं उनको वर्गीकृत किया जाता है। तो यांत्रिक रूप से ये निर्मित हो सकते हैं, कार्बनिक रूप से बन सकते हैं, रासायनिक रूप से बन सकते हैं, इनकी कई सारी प्रक्रिया होती है। और यहाँ दिया है कि सिर्फ यांत्रिक से बनते हैं, तो ये बात गलत है, सिर्फ पहला वाला सही है, दूसरा गलत है। इसके बाद चलते हैं आगे, थर्टी एट, कायांतरित शैलों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
तो इन शैलों का निर्माण दाब, आयतन और तापमान में परिवर्तन की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप होता है। ये शैल पुनः क्रिस्टलीकरण और पुनः संगठन जैसी जो प्रक्रिया है उससे गुजरते हैं। कुछ शैलों के कण या खनिज सतहों पर रेखाओं के रूप में ये व्यवस्थित हो जाते हैं, जिसे कि पत्रण कहा जाता है। ऐसा कुछ इसमें दिया हुआ है। और उसके साथ कुछ खनिज या विशिष्ट समूहों से जो कण है वो पतली से मोटी सतह में इस प्रकार व्यवस्थित होते रहते हैं कि वे हल्के और गहरे रंगों की विविध संरचनाओं का निर्माण करते हैं और ये संरचनाएँ बेडिंग कहलाती हैं। अब आप बताइए कि इसमें से सत्य कौन सा है। ये पूरे चार स्टेटमेंट हैं टोटल, और आपको इस पर विचार करना है। देख लीजिए सत्य कौन सा है, विकल्प आपने देखा। तो इस अड़तीसवें का करेक्ट आंसर आपका डी हो जाएगा। डी का मतलब समझ रहे हैं, डी का मतलब यह है कि ये जितने दिए हैं सब के सब यहाँ पर सच बोल रहे हैं, कोई गलत नहीं है। पहली बार ऐसा कोई मिला जो कि सभी सही हो। तो चारों कथन यहाँ सही है। इसमें अगर आप देखें तो जो पट्टी पट्टिताश्मीय या ग्रेनाइट या साइनाइड या स्ले, स्लेट के जैसे जो कण होते हैं या चट्टानें होती हैं, सिस्ट, संगमरमर, क्वार्टज, ये सब जो है ये सब रूपांतरित शैल के उदाहरण हैं। और भी बहुत सारे हैं, ये तो कुछ गिने हुए नाम हैं। मतलब उसमें हम सामान्य तौर पर जैसे साइनाइट है उससे देखते हैं, स्लेट देखते हैं। आगे चलते हैं, फिलहाल इसमें यही है कायांतरित शैल किसको कहा जाता है, तो रूपांतरण इनका होता है, मतलब रूपांतरित से भी रूपांतरित बनते हैं और उसके अलावा अवसादी से भी रूपांतरित का निर्माण होता है। कुल मिलाकर रूप का अंतरण। तो इसमें चारों ही सही है, इसका जो डी वाला है वो सही है। इसके बाद उनतालीसवें को देखते हैं। यहाँ पर देखिए आग्नेय और औषधि दोनों प्रकार की जो चट्टानें हैं वो दी हुई हैं और उनके रूपांतरण से क्या बनेगा, यानी उनके कायांतरण से क्या बनेगा वो दिया है। सही कौन सा है ये आपको बताना है। तो ग्रेनाइट से नीस का निर्माण होता है। ग्रेनाइट क्या है, ये आग्नेय चट्टान है। पीछे मैंने ग्रेनाइट का नाम ले लिया, तो असल में उससे बनता क्या है, नीस बनता है या क्या बनता है वो आपको यहाँ देखना है फिलहाल। देखिए बेसाल्ट से एम्फीबोलाइट बनता है, बलुआ पत्थर से स्लेट बनता है और शेल से क्वार्टजाइट बनता है, ऐसे दिया हुआ है। इसमें से सुमेलित कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखिए ग्रेनाइट से नीस का निर्माण होता है, परफेक्ट है। बेसाल्ट से सिस्ट का निर्माण होता है, एम्फीबोलाइट का नहीं होता है। शैल से स्लेट का निर्माण होता है और क्वार्टजाइट यानी जो चूना पत्थर होता है, यहाँ पर चूने पत्थर की अगर बात की जाए तो उससे आपका संगमरमर बनता है और बालुका पत्थर जो होता है, बलुआ पत्थर, उससे क्वार्टजाइट या क्वार्टज का निर्माण होता है। बिटुमिनस कोयला जो है उससे ग्रेफाइट और हीरा, ये सब जो अपरूप है उसके, वो बनते हैं। तो यहाँ अगर आप देखें तो इसमें से कौन कौन सा आपका सुमेलित दिखाई दे रहा है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी पहला और दूसरा तो इसमें सुमेलित है, लेकिन ये दोनों जो है ये क्या है, गलत है। मतलब इसमें पहला और दूसरा सही है, तीसरा और चौथा गलत है। इसके बाद चलते हैं आगे चालीसवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो पटल विरूपण से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन स्टेटमेंट दिए हैं। पहले वाले में कहा गया कि परिवर्तनीय प्रक्रियाएं जो होती हैं उसके अंतर्गत पृथ्वी के भूपटल के बड़े भाग के उत्थापन या विकृति से संबंधित क्रियाएं भी उसमें शामिल होती हैं। और महाद्वीपीय रचना संबंधी प्रक्रियाओं के अंतर्गत पर्वत निर्माण तथा भूपर्पटी की लंबी और संकीर्ण पट्टियों को प्रभावित करने वाली प्रक्रियाएं शामिल होती हैं। पटल विरूपण के अंतर्गत परिवर्तनी महाद्वीपीय रचना संबंधी जो प्लेट विवर्तनिकी और भूकंप की प्रक्रियाएं हैं वो शामिल होती हैं। तो आपको बताना यह है कि सत्य कौन सा है, इन कथनों में से जो सत्य कथन है वो कौन सा है, ये पूरा ढांचा आप देख रहे हैं। प्रश्न आपने देखा तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब समझ रहे हैं, इसमें सिर्फ तीसरा, तीसरे का अर्थात ये वाला पटल विरूपण से या पटल विरूपण के अंतर्गत परिवर्तनी या परिवर्तनी महाद्वीपीय रचना संबंधी प्लेट विवर्तनिकी और भूकंप जैसी प्रक्रियाएं सम्मिलित होती हैं। यही वाला सिर्फ सत्य है, बाकी दोनों जो है इसमें गलत है।
इसे आपने देखा। महाद्वीपीय रचना संबंधी जो प्रक्रियाएं होती हैं, जो स्टेटमेंट है उन्हें देख लीजिए। महाद्वीपीय रचना संबंधी जो प्रक्रियाएं होती हैं उसके अंतर्गत पृथ्वी के भूपटल के बड़े भाग के उत्थापन और विकृति से संबंधित क्रियाएं सम्मिलित होती हैं और परिवर्तनीय प्रक्रियाओं के अंतर्गत पर्वत निर्माण और भूपर्पटी की लंबी और संकीर्ण पट्टियों को प्रभावित करने वाली प्रक्रियाएं सम्मिलित होती हैं। ये कुछ चीजें। इसके बाद चलते हैं आगे, प्रश्न संख्या इकतालीस को देखिए। अपक्षय से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो अपक्षय एक बाह्य स्थानीय प्रक्रिया यानी एक्स सी टू है। अपक्षय की प्रक्रियाएं जटिल भौमिकी, जलवायविक स्थलाकृति और वनस्पति कारकों के द्वारा अनुकूलित होती हैं। अपस्तरण, ये जो एक्सफोलिएशन है, यह एक भौतिक अपक्षय की प्रक्रिया है जिसमें कि भार विहीनीकरण, तापीय संकुचन और विस्तारण तथा लवण अपक्षय जो है वो सम्मिलित होते हैं। आपको बताना यह है कि सत्य कौन सा है। ये पूरा अपक्षय के बारे में स्टेटमेंट दिया हुआ है, नीचे विकल्प दिए हैं, देख लीजिए। तो 41 का जो करेक्ट आंसर है इसे पूरा आपने देखा, डी वाला होगा। डी का मतलब यह है कि दूसरा और तीसरा, तीसरा तो सही है ही है, अब जो अपस्तरण के बारे में कहा गया है, और उसके अलावा जो दूसरा वाला है वो भी सही है। अपक्षय की प्रक्रिया ये जटिल भौमिकी और जलवायविक स्थलाकृति और वनस्पति कारकों से अनुकूलित होती है। पहला वाला गलत है। पहला इसलिए गलत है क्योंकि अपक्षय में पदार्थों की गति या तो बहुत कम या बिल्कुल नहीं होती है, अर्थात अपक्षय एक स्वस्थानीय प्रक्रिया है और इसमें लिखा हुआ है कि बाह्य स्थानीय है, तो सिर्फ पहला इसमें गलत हो जाता है। सही क्या होगा? सी इसमें जो डी वाला है वो सही होगा, अर्थात दूसरा और तीसरा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, बृहद संचलन के बारे में यहाँ कुछ कथन दिए हैं, उन पर आपको विचार करना है। तो बृहद संचलन शैलों के बृहद मलबा या गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से स्थानांतरण है। जो मलबा उनका होता है उसका गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से स्थानांतरण होता है। ये संचलन बहुत तेज होते हैं। बृहद संचलन के लिए अपक्षय एक आवश्यक शर्त है और बृहद संचलन में भू आकृतिक कारक जैसे कि प्रवाहित जल, हिमानी, वायु, लहरें, धाराएं सीधे रूप से सम्मिलित होते हैं। ये सब कुछ बातें यहाँ पर कही गई। तो आपको ये बताना है कि कौन सा कथन इसमें से सत्य है। नीचे ये विकल्प आपको दिखाई दे रहे हैं और इन विकल्पों को जरा देखकर बताइए। 42, तो 42 का जो करेक्ट आंसर आपका है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब समझ रहे हैं, इसमें जो पहला वाला है, केवल पहला, यही आपका सत्य है, जिसमें कहा गया है कि बृहद संचलन शैलों के बृहद मलबा का गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से स्थानांतरण है। बाकी सब गलत है। कैसे? तो बृहद संचलन में गुरुत्वाकर्षण की शक्ति जो है वो सहायक होती है और कोई भी भू आकृतिक कारक जैसे कि प्रवाहित जल, हिमानी, वायु, लहरें, धाराएं, ये सब जो है ये बृहद संचलन की प्रक्रिया में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते, होते हैं लेकिन सीधे सीधे नहीं होते। तो यहाँ दिया है कि वो सीधे सीधे इसमें शामिल होते हैं, तो इसलिए इसमें बाकी सब गलत हो जाते हैं, सिर्फ जो पहला वाला है वो सही है। इसके बाद नेक्स्ट अगले प्रश्न को देखते हैं 43, भूस्खलन से संबंधित कुछ कथन दिए हैं। तो भूस्खलन के बारे में कहा है कि यह अपेक्षाकृत तीव्र और दृष्टिगोचर परिवर्तन है, दिखने वाला। शैल मलबा की एक, एक या कई इकाइयों का फिसलन ढाल के सापेक्ष अग्र आवर्तन में होता है। पृथ्वी के पिंड के पश्चावर्तन के बिना मलबा का तीव्र लोटन मलबा स्खलन कहलाता है। ये है जो यूपीएससी की क्लिष्ट भाषा है उसका यहाँ इस्तेमाल किया गया है ताकि थोड़ा उलझाया जा सके। लोटन का मतलब समझ रहे हैं, लुढ़कना। तो यहाँ पर ये जो मलबा स्खलन है ये लुढ़कते हुए, तेजी से लुढ़कते हुए नीचे की ओर होता है। मलबा स्खलन में यानी मलबा का जो खिसकना होता है उसमें खड़े या प्रलंबी फलक से मिट्टी मलबा का प्रायः स्वतंत्र पतन होता है, यानी वो स्वतंत्र रूप से नीचे गिरती है। इसका सरल भाषा में ये मतलब। तो ये कुल मिलाकर कहा गया है भूस्खलन के बारे में अत्यंत शुद्ध हिंदी में। आप बताइए जरा इसमें से सत्य कौन सा है। इसीलिए कहा जाता है थोड़ा ध्यान से पढ़िए। और इसका इंग्लिश वाला जो फॉर्मेट होता है यानी bilingual होता है वो उसमें अंग्रेजी वाला देखकर लोग अंदाजा लगाते हैं, लेकिन दोनों समझना चाहिए। देखिए इसमें से सत्य कौन सा है।
तो तिरालीसवें का जो करेक्ट आंसर आपका है वो हो जाएगा सी वाला। सी को जरा देख लीजिए, पहला, तीसरा और चौथा इसमें सत्य है। सत्य पूछा था, पहला स्टेटमेंट सही है, तीसरा सही है और चौथा सही है। लेकिन जो दूसरा वाला है वो क्या पाप किया था, आइए देखते हैं। शैल मलबा या एक, एक, एक साथ कई इकाइयां जो होती हैं उनका फिसलना, फिसलना, ढाल या जिस पर संचलन होता है उसके संदर्भ में पश्च आवर्तन होता है। और यहाँ पर क्या लिखा है, अग्र आवर्तन में ये सब कुछ होता है, वो पश्च आवर्तन होता है। संदर्भ लिया है ना, तो उसका पश्च आवर्तन होता है और ये आगे की ओर लुढ़कते हैं, तो ये सब सही है। और इसमें जो बाकी कथन है वो सही है, यहाँ पर पश्च होगा। आगे चलते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या था, सी वाला था। इसके बाद 44 मृदा के निर्माण से संबंधित कुछ कारक या कथन दिए हैं, उन पर विचार कीजिए और सत्य बताइए। तो अब यहाँ पे कहा गया है कि अपक्षयी प्रवर मृदा निर्माण का मूल निवेश होता है, ये कहा गया है। और उसके साथ साथ ये कहा है कि काई और लाइकेन परिपक्व मिट्टी के निर्माण के भाग होते हैं, मृत अवशेष मृदा में ह्यूमस के एकत्रीकरण में सहायक होते हैं। ये कुछ कथन है तीन, आपको देखना यह है कि सत्य कौन सा है। पूरा स्टेटमेंट और प्रश्न का ढांचा आपको दिखाई दे रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा, पहला और तीसरा। लेकिन जो दूसरा वाला है वो आपका सत्य नहीं है। काई और लाइकेन परिपक्व मिट्टी के निर्माण के भाग होते हैं, नहीं। जीव और पौधों के जो मृत अवशेष होते हैं ये ह्यूमस में एकत्रीकरण में सहायक होते हैं, यहाँ पर अगर देखें आप। और काई और लाइकेन जो है ये अगर देखा जाए तो अपक्षयी जो प्रवर होते हैं, यानी अपक्षयी पदार्थ की गहराई होती है, उसमें मृदा का निर्माण मूल निवेश की तरह से होता है। और सर्वप्रथम अपक्षयी प्रवर जो होते हैं उनके द्वारा लाए गए पदार्थों के नीचे बैक्टीरिया तथा अन्य जो निकृष्ट पौधे होते हैं जैसे कि काई और लाइकेन, उनके द्वारा उपनिवेशित किए जाते हैं। ये परिपक्व मिट्टी नहीं होती है, ये शुरुआती मिट्टी होती है, जब बनती है तो उस अवस्था की मिट्टी होती है। और पौधों और पौधों की जो जड़ें होती हैं जब नीचे तक घुस जाती हैं तो बिल बनाने वाले जानवर कणों को ऊपर ले आते हैं, जिससे कि पौधों का पुंज छिद्रमय और स्पंज की तरह हो जाता है। मतलब जो पदार्थ होते हैं वो छिद्रमय और स्पंज की भांति हो जाते हैं। और इस प्रकार जल धारण करने की क्षमता, वायु के प्रवेश की जो स्थितियां हैं और मिट्टी की परिपक्वता, ये सब बनती है और अंततः खनिज और जीव उत्पाद युक्त जो मृदा है उसका निर्माण होता है। यानी जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो अंदर गड्ढा बिल वगैरह बनाते हैं, तो उससे भी मिट्टी में विकास होता है। तो कुल मिलाकर इसका सिर्फ पहला और तीसरा सही है, दूसरा गलत है। इसके बाद 45, 45 में मृदा के निर्माण में सहायक निम्नलिखित कारकों पर आपको विचार करना है। जलवायु, समय, जैविक प्रक्रियाएं, इसके अलावा स्थलाकृतियां, मूल पदार्थ। इसमें से सत्य कौन सा है ये आपको बताना है। नीचे दिया हुआ है मृदा के निर्माण में कौन कौन सी चीजें सहायक होती हैं, तो ये सभी होती हैं, इसमें कौन सी ऐसी जो चीज़ है वो नहीं होती, सब तो शामिल है। तो इसका डी वाला हो जाएगा one two three and four and five. इसके बाद 46 को देखिए, इसमें प्रवाहित जल से निर्मित विभिन्न स्थलाकृतियों के संबंध में या स्थल रूपों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो युवावस्था में सरिताएं बृहद बाढ़ के मैदानों से युक्त होती हैं। विसर्प सरिताओं द्वारा युवावस्था में बनाया गया प्रमुख स्थल रूप है। प्रौढ़ावस्था में घाटियां वी आकार की तथा जलप्रपात क्षिप्रिकाओं के साथ उथली होती हैं। प्राकृतिक तटबंध तथा गोखुर झील सरिताओं की वृद्धावस्था के भिन्न स्थल रूप हैं। ये कुछ इसमें स्टेटमेंट दिए हुए हैं। असत्य की तलाश आपको करनी है, यहाँ गलत खोजना है, याद रखिएगा। प्रश्न आप देख रहे हैं, तो इसमें से कौन सा होगा जरा बताइए।
देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है ये 45 नंबर का, माफ कीजिएगा 46 नंबर का जो क्वेश्चन है उसे आप देख रहे थे, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा इसका बी वाला। बी आप देख रहे हैं one two three, one two three मतलब ये वाला, ये वाला, ये वाला, लेकिन चौथा वाला गलत है जिसमें कहा गया है कि गोखुर झील सरिताओं की वृद्धावस्था के स्थल रूप है। जो युवावस्था नदियों की होती है, सरिता मतलब नदी, तो नदियों की जो युवावस्था होती है उसमें वी आकार की घाटियां होती हैं जिनमें कि बाढ़ के मैदान अनुपस्थित होते हैं और सकरे बाढ़ के मैदान बनते हैं, मतलब बड़े बड़े नहीं बनते, सकरे बनते हैं। और विसर्प हालांकि प्रमुखता से नहीं पाए जाते हैं, लेकिन कहीं कहीं इनकी उपस्थिति होती है। और प्रपात या जलप्रपात जो होते हैं और छिपरिकाएं ये सब बनती हैं। प्रौढ़ावस्था जो होती है उसमें वी आकार की घाटियाँ होती हैं लेकिन गहरे होती हैं, और जलप्रपात और छिपरिकाएं यहाँ गायब हो जाती हैं। वृद्धावस्था में क्या होता है, विस्तृत बाढ़ के मैदानों में बहती हुई नदी विसर्प, प्राकृतिक तटबंध, गोखुर झील आदि बनाते हुए आगे जाती है और अंततः भूदृश्य समुद्र तल के बराबर थोड़े ऊंचे होते हैं। इस प्रकार की इनकी संरचना होती है। तो यहाँ पर जो चीजें हैं वो आप देखकर समझ सकते हैं। पहला, दूसरा और तीसरा जो है वो असत्य है। सत्य कौन सा है? सिर्फ चौथा वाला। इसके बाद चलते हैं आगे 47 को देखते हैं। 47 में ये कहा गया है कि प्रवाहित जल से संबंधित या निर्मित विभिन्न स्थल रूपों पर विचार कीजिए। तो घाटियां, जलोढ़ पंख, नदी रोधिकाएं, जलगर्तिका, अवनमित कुंड, इसके अलावा नदी वेदिकाएं, इनमें से कौन सा अपर्दित स्थल रूप है ये आपको बताना है। इसको आप देख लीजिए। तो ये पूरा प्रश्न है 47। 47 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला, चौथा और पांचवा ये आपके अपर्दित, पहला, चौथा और पांचवा ये आपके अपर्दित स्थल रूप है, और बाकी दूसरा और तीसरा ऐसा नहीं है। जलोढ़ पंख और नदी रोधिकाएं इससे बाहर हैं। अपर्दित स्थल रूपों में अगर आप देखें तो घाटियां आती हैं, इसके अलावा जलगर्तिका और कुंड आते हैं जो अवनमित कुंड होते हैं। इसके अलावा जो यहाँ पे विसर्प पाए जाते हैं वो भी इसी कैटेगरी में आते हैं। इसके अतिरिक्त अगर देखा जाए तो नदी वेदिकाएं आती हैं, जो अब ये इसका अगर देखें नीचे निक्षेपित स्थल रूप जो होते हैं वो उसमें देखें तो जलोढ़ पंख आते हैं, डेल्टा आते हैं, बाढ़ के मैदान आते हैं, प्राकृतिक तटबंध आते हैं, नदी विसर्प आते हैं। इस प्रकार से इनका पूरा ढांचा होता है। तो फिलहाल इसमें से जो जलोढ़ पंख और नदी रोधिकाएं हैं वो आपकी इस प्रकार के स्थल रूपों का यानी अपर्दित स्थल रूपों का हिस्सा नहीं है। आगे चलते हैं 47 के बाद 48 को देखते हैं। जलोढ़ पंख से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं, तो चार स्टेटमेंट आप पढ़ लीजिए पहले। जब नदी विभिन्न स्थलों से बहती हुई गिरिपद व उच्च ढाल के मैदानों में प्रवेश करती है तो जलोढ़ पंखों का निर्माण होता है और पर्वतीय क्षेत्रों में बहने वाली नदियां हल्के और कम आकार के जो भार होते हैं, नद्य भार होते हैं, उनको वहन करती है। नदियां जलोढ़ पंखों से बहती हुई कई शाखाओं में विभाजित हो जाती हैं। शुष्क और अर्धशुष्क जलवायु प्रदेशों में जलोढ़ पंख मंद ढाल तथा निम्न शंकु आर्द्र प्रदेशों में तीव्र ढाल और उच्च शंकु का निर्माण होता है। अब आपको बताना यह है कि सत्य कौन सा है। इन्हें आपने देखा पूरा प्रश्न, तो इसका जो करेक्ट आंसर है 48, ये वाला डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि केवल तीसरा, इसमें सत्य आपको ढूंढना था, सिर्फ तीसरा सही है, बाकी जो पहला, दूसरा और चौथा है वो गलत है, यही सिर्फ सही है। कैसे? तो जब नदी उच्च स्थलों से बहती हुई गिरिपद या मंद ढाल के मैदानों में प्रवेश करती है तो जलोढ़ पंखों का निर्माण करती है और सामान्यतः पर्वतीय क्षेत्रों में बहने वाली नदियां जो होती हैं वो भारी और स्थूल आकार के नद्य भार को वहन करती हैं। जो नदियां जलोढ़ पंखों से बहती हैं वो प्रायः अपने वास्तविक जो अपवाह मार्ग होता है उससे बहुत दूर तक नहीं बहती हैं।
और आर्द्र प्रदेशों में जलोढ़ पंख जो होते हैं वो प्रायः निम्न शंकु की आकृति और शीर्ष से पाद तक मंद ढाल वाले होते हैं। और जो शुष्क या अर्ध शुष्क वाले जलवायु प्रदेश होते हैं वहाँ पे तीव्र ढाल वाले उच्च शंकुओं का निर्माण होता है। ये कुछ बातें इसमें आती हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? ये वाला डी वाला हो जाएगा। इसके बाद उनचास को देखिए, नदी विसर्प से संबंधित कुछ कथन है, उन पर आपको विचार करना है। तो बाढ़ और डेल्टाई मैदानों पर लूप जैसे चैनल विसर्प कहलाते हैं। नदियों के विसर्प में उत्तल किनारों पर सक्रिय निक्षेपण तथा अवतल किनारों पर अधोमुखी कटाव होते हैं। छल्ले की आकृति में मोड़दार किनारे गोखुर झील कहलाते हैं। ये कुछ चीजें इसमें दी हुई हैं। आप बताइए कि इसमें से कौन सा आपका सत्य है। फोर्टी नाइन फोर्टी नाइन को आप देख रहे हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला और तीसरा इसमें सत्य है। विस्तृत बाढ़ और डेल्टा के मैदानों में नदियां शायद ही सीधे मार्गों में बहती होंगी, मतलब उनका कोई मार्ग फिक्स नहीं होता है। और बाढ़ और डेल्टाई मैदानों पर लूप जैसे जो चैनल है उनका प्रारूप डेवलप हो जाता है, इन्हीं को विसर्प कहा जाता है। प्रायः बड़ी नदियों के विसर्प में अवतल किनारों पर सक्रिय निक्षेपण होते हैं और विसर्पों के जो गहरे छल्ले के आकार हैं उस रूप में विकसित हो जाने पर ये अंदरूनी भागों पर अपक्षय के कारण बन जाते हैं और ऐसे में जो गोखुर झील है उसका निर्माण हो जाता है। ये कुछ चीज़ें हमने देखी। तो इसके बाद चलते हैं आगे। इसका पहला और तीसरा सही था और उसी को हमने देखा, ये सी वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, पचासवें प्रश्न में ये कहा गया है कि कार्स्ट स्थलाकृति से संबंधित कुछ कथन है, उन पर विचार कीजिए। उच्च जल निकास कार्स्ट क्षेत्रों की प्रमुख विशेषता है। कार्स्ट क्षेत्र उपजाऊ और मृदा की मोटी परतों से युक्त होते हैं। ऐसे क्षेत्रों में बसावट बिखरे हुए और जनसंख्या की अक्सर विरल होती है, मतलब जनसंख्या के रूप में अक्सर विरल होती है। तो उपर्युक्त में से कौन से कथन या कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है। ये है आपका प्रश्न संख्या पचास, जरा बताइए। तो देखिए इसका डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि सिर्फ तीसरा इसमें सही है, बाकी दोनों कार्स्ट स्थलाकृतियों के बारे में गलत हैं। कैसे गलत है? तो कार्स्ट शब्द जो है ये पूर्वी युगोस्लाविया के कार्स्ट जिले से लिया गया है, यहाँ से उसकी, उसकी उत्पत्ति हुई है। और सतही जल निकासी की अनुपस्थिति इन दोनों की महत्वपूर्ण विशेषता होती है। अधिकांश सतही जल जो है ये भूमिगत हो जाता है, यानी जमीन के द्वारा सोख लिया जाता है। चूना पत्थर अच्छी तरह से संयुक्त रूप से जुड़े होते हैं और इसीलिए जोड़ों और दरारों के माध्यम से बारिश का पानी अंतर्निहित चट्टानों में अपना रास्ता बना लेता है। तो ये कुछ चीज़ें इसमें दी हुई हैं। इसका जो तीसरा वाला है वही सत्य है, बाकी दोनों गलत है। इसके बाद इक्यावन को देखते हैं। इसमें कहा गया है कि स्टैलेक्राइट कंदराओं के फर्श ऊपर की ओर बढ़ते हैं, मतलब कंदराओं के फर्श से ऊपर की ओर बढ़ते हैं, ये इसमें कहा गया है। और स्टेलेगमाइट, स्टेलेक्राइट और स्टेलेगमाइट ये दो तरह की जो संरचनाएं होती हैं। तो स्टेलेक्राइट के बारे में जो पहला स्टेटमेंट है उसमें कहा जा रहा है कि कंदराओं के फर्श से ये ऊपर की ओर बढ़ते हैं और स्टेलेगमाइट जो होते हैं ये विभिन्न मोटाइयों के लटके हुए हिमस्तंभ जैसे होते हैं, मतलब ये ऊपर से नीचे की ओर लटकते हैं। तो नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे, आप बताइए सत्य कौन सा है? इक्यावन, इनका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, मतलब दोनों में से कोई भी जो है वो सत्य नहीं है। कैसे? तो ये आपस में बदल दिए गए हैं, जो नीचे होना चाहिए उन्हें ऊपर चढ़ा दिया है, जो ऊपर चढ़े हुए हैं वो नीचे रहेंगे। मतलब स्टैलेक्राइट जो होते हैं या स्टैलेक्टाइट, ये विभिन्न मोटाइयों के लटकते हुए हिमस्तंभ जैसे होते हैं और ये प्रायः आधार या कंदरा की छत होते हैं। आधार पर या कंदरा की छत के पास मोटे अंत छोर और पतले, मतलब इसको ऐसे आप कह सकते हैं कि ये विभिन्न मोटाइयों के होते हैं, पहली चीज़ है, और ये हिम स्तंभ के नुमा लटकते होते हैं।
और स्टेलेगमाइट क्या होते हैं? ये कंदराओं के फर्श से ऊपर की ओर बढ़ते हैं, मतलब ये वाले जो है ये ऊपर से नीचे जाते हैं और ये वाले जो है ये नीचे से ऊपर जाते हैं। यहाँ उल्टा दिया है, कुल मिलाकर मैटर यही है, तो इसका डी हो जाएगा, ज़्यादा उलझने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद 52 को देखिए, हिमनद के द्वारा निर्मित विभिन्न स्थलाकृतियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो सर्ग हिमनद घाटियों के शीर्ष पर पाए जाते हैं, ऐसा दिया है। सर्ग की दीवारों के शीर्ष पर अपर्दन के हार्न निर्मित होते हैं और हिमानीकृत घाटियां गर्त की भांति होती हैं, जो कि आकार में अक्षर यू जैसी होती हैं और इनके जो तल होते हैं वो चौड़े और किनारे चिकने, ढाल तीव्र, ये सब पाए जाते हैं। किनारे चिकने होते हैं और ढाल तेज होता है। हिमोड़, एस्कर और ड्रमलिन ये अपर्दित स्थल रूप कहलाते हैं। तो आप बताइए गलत क्या है? पूरा प्रश्न आपके सामने है, 52 आप देख रहे हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपका है वो हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब यह है कि इसमें गलत आपका सिर्फ चौथा है, हिमोड़, एस्कर और ड्रमलिन ये अपर्दित स्थल रूप होते हैं। असल में एस्कर, हिमोड़ और ड्रमलिन ये सब क्या है? ये हिमनद के निक्षेपित स्थल रूप है। हिमोड़ जो होता है ये गोलाश्मी मृतिका के जमाव की लंबी कटकों की तरह से होता है। एस्कर जो होता है ये वक्राकार कटक होता है और हिमानी वाले जो मैदान होते हैं ये हिमानी गिरिपथ के मैदानों में अथवा जो महाद्वीपीय हिमनद है उनसे दूर हिमानी जलोढ़ निक्षेपों में एक तरह से मैदानों के रूप में निर्मित होते हैं। मतलब इनकी संरचनाओं के बारे में दिया हुआ है। तो इसका जो गलत कथन है वो सिर्फ चौथा है, बाकी तीनों सही है। इसके बाद 53 को देखिए, 53 में पेडीप्लेन और पेंडीमेंट के बारे में दिया हुआ है। तो ये जो चीज़ें हैं इनके बारे में विचार करके आपको बताना है। तीन स्टेटमेंट है। पहले वाले में कहा गया है कि पर्वतीय अग्रभाग और गिरिपद में मलबे की पतली परत वाले सामान्य ढाल वाले भाग को पेडीप्लेन कहते हैं और मरुस्थलीय प्रदेशों में एक उच्च धरातल आकृति विहीन मैदान में परिवर्तित हो जाता है जिसे कि पेडिमेंट कहते हैं। प्लाया हिमनद के द्वारा निर्मित एक महत्वपूर्ण स्थल रूप है जो कि प्रायः चिकने और तीव्र ढालों से युक्त होते हैं। ये कुछ चीज़ें आपको बताना यह है कि सत्य क्या है। पूरा स्टेटमेंट और जो विकल्प आप देख रहे हैं वो आपके सामने है। तो 53 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला। इसे देख रहे हैं, डी वाला हो जाएगा। उपर्युक्त में से कोई नहीं, जो सत्य है वो कोई नहीं है इसमें से। तो फिर सत्य क्या है? सत्य ये है कि पेडिमेंट और पेडिप्लेन ये जो परिभाषाएं हैं ये आपस में बदल दी गई हैं। मतलब जो परिभाषा इसकी होनी चाहिए, मतलब पहले वाले की जो परिभाषा है वो असल में पेडिमेंट की होगी और ये वाली जो परिभाषा है ये, ये वाली ये पेडिप्लेन की होगी। तो परिभाषा में एक्सचेंज हो गया है, इसीलिए जो पहला दूसरा है वो गलत हो गया है। और तीसरे वाले के बारे में क्या ख्याल है? तो देखिए मरुभूमियाँ जो होती हैं वहाँ पे प्लाया प्रमुख स्थल रूप होते हैं। प्लाया के बारे में कहा है ना, तो ये हिमनद के द्वारा नहीं बल्कि जो मरुस्थल होते हैं वहां पर बनते हैं। और प्लाया में वाष्पीकरण के कारण जल अल्प मात्रा में अल्प समय के लिए ही रहता है और इसमें लवणों के निक्षेप बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। तो सब कुछ इसमें गलत दिया था और उल्टा पुल्टा दिया था और इसीलिए इसका डी हो जाएगा। चौवनवे को देखिए, बालू का स्तूप, इसके बारे में कुछ कथन दिया है। तो नौ चंद्राकार ये टिब्बे यानी स्तूप होते हैं जिनकी की भुजाएं पवनों की दिशा में होती हैं और इन्हें बरखान कहा जाता है। इसके बाद यहाँ पर रेतीले धरातल पर आंशिक रूप से वनस्पतियां पाई जाती हैं और वहाँ पर परवलयिक बालुका टिब्बों का निर्माण होता है। ये असल में टीले होते हैं, ठीक है। इसके बाद ये कहा गया है कि जो सीफ है ये बालू टिब्बों की दो भुजाएं होती हैं। तो आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सा असत्य है। बालुका स्तूप के बारे में कुछ चीजें यहाँ पर दी हुई हैं।
इसे देख लीजिए। तो 54 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ, इसमें सी को देख लीजिए, तीसरा तीसरा ही इसमें सही है, इस प्रश्न के हिसाब से सही है। और प्रश्न में ये कहा है कि असत्य खोजिए, तो तीसरा वाला इसमें गलत है। तीसरे कथन में ये कहा है कि ये बालू के टिब्बे में दो भुजाएं होती हैं, पहला दूसरा इसमें सही है। तो आइए देखते हैं इसकी सही जानकारी क्या है। देखिए, नौ चंद्राकार जो टिब्बे या डिब्बे होते हैं उनकी भुजाएं पवनों की दिशा में निकली होती हैं और इनको बरखान कहा जाता है, सही बात है। और यहाँ पर रेतीले धरातल पर आंशिक रूप से वनस्पतियां भी पाई जाती हैं और वहाँ पर परवलयिक बालू का टिब्बों का निर्माण होता है और पवनों की गति के समान होने की स्थिति में जो परवलयिक बालू का टिब्बे हैं वो बरखान के उत्तर में होते हैं। मतलब ये दिशा के हिसाब से निर्धारित किया गया है, हवा की दिशा। और इसमें जो आगे की संरचना होती है उसमें सीप में केवल एक ही भुजा होती है। ये कुछ चीज़ें हैं। इसके बाद चलते हैं आगे। इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा होगा? 54 का। 54 का करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, मतलब तीसरा गलत था। 55 को देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड आने वाले विकिरणों के लिए अपारदर्शी तथा जाने वाले विकिरणों के लिए पारदर्शी होती है। यह गैस ग्रीन हाउस प्रभाव में अपना योगदान देती है। वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड की प्रतिशत मात्रा, मतलब वायुमंडल में इसकी उपस्थिति जीरो दशमलव जीरो, माफ कीजिएगा, जीरो दशमलव तीन प्रतिशत है, ये दिया हुआ है। तो कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में इसमें जो स्टेटमेंट दिए हैं कौन सा सत्य है ये आपको बताना है। 55 आप देख रहे हैं, इसे आपने देखा। तो 55 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका इसमें से बी वाला हो जाएगा। सत्य खोजना था और बी वाला जो है मतलब केवल दूसरा वही सत्य है। ग्रीन हाउस प्रभाव में ये भरपूर योगदान देती है, बाकी सब चीजें इसके लिए गलत हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये आने वाले सौर विकिरण के लिए पारदर्शी होती है और जाने वाले जो विकिरण होते हैं उनके लिए अपारदर्शी होती है, मतलब जाने ही नहीं देती। पार्थिव विकिरण जो होता है उसको लौटने नहीं देती है, अपने अंदर धारण कर लेती है और इससे तापमान में वृद्धि होती है। ये चीज़ है। और वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की जो प्रतिशत मात्रा होती है वो अगर देखी जाए तो वो जीरो दशमलव जीरो तीन होती है और यहाँ पर जीरो दशमलव तीन दिया हुआ है, तो प्रतिशत मात्रा भी गलत दी है, इसलिए सिर्फ दूसरा सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56 को देखिए। 56 में कहा जा रहा है कि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर जलवाष्प की मात्रा बढ़ती है। जलवाष्प ग्रीन हाउस प्रभाव में कोई योगदान नहीं देती है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर धूल कणों की मात्रा बढ़ती है। धूल के कण आर्द्रताग्राही केंद्र की तरह काम करते हैं जिनके चारों ओर जलवाष्प संघनित होकर मेघों का निर्माण करती है। तो आप जरा बताइए कि इसमें से सत्य क्या है। ये बहुत ही कॉमन सेंस का क्वेश्चन है। अगर आपको अक्षांशों की और तापमान की बदलती स्थिति का ज्ञान होगा तो आप आराम से कर लेंगे। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर जलवाष्प की मात्रा बढ़ती है। जलवाष्प कैसे बनती है? पानी की भाप। जब गर्मी से पानी का वाष्पोत्सर्जन, वाष्पन होता है कुल मिलाकर, तो वाष्पन से भाप बनकर ऊपर जाती है और वही जलवाष्प कहलाती है। तो ऐसी गर्मी कहाँ पर रहेगी? भूमध्य रेखा के चारों ओर रहेगी। और यहाँ उल्टा कह दिया है तो पहला वाला आपका गलत है। अब दूसरे वाले की ओर चलते हैं। जलवाष्प ग्रीन हाउस प्रभाव में अपना कोई योगदान नहीं देती है, देती है, ये तो तापमान को धारण करती है, तो ये वाला भी गलत है। इसके बाद भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर धूल कणों की मात्रा में वृद्धि होती है। देख लीजिए, धूल कणों की मात्रा बढ़ती है या घटती है? यहाँ घटती है दिया हुआ है, देखकर बताइए। तो ये वाला भी गलत है। यहाँ पर धूल कणों की मात्रा में वृद्धि होती है, तो ये वाला भी गलत हो गया। चौथे वाले को जरा देखिएगा, धूल के कण आर्द्रताग्राही केंद्र की तरह काम करते हैं और इनके चारों ओर जलवाष्प जो होती है वो संघनित होती है और बादल बनते हैं, ये बात सही है। तो चौथा ही सिर्फ इसका एकमात्र सत्य है, बाकी तीनों गलत है। तो इसका हो जाएगा डी वाला, यानी केवल चार। इसके बाद चलते हैं आगे 57 को देखते हैं। वायुमंडल से संबंधित निम्नलिखित कथनों का यहाँ विचार कीजिए। पहला जो कथन है उसमें कहा जा रहा है कि पृथ्वी की सतह के पास घनत्व कम होता है, जबकि ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ ये बढ़ता जाता है। एक सौ पैंसठ किलोमीटर की ऊंचाई पर तापमान एक एक डिग्री सेल्सियस की दर से बढ़ता है। प्रत्येक जो एक सौ पैंसठ मीटर होता है उसकी बात की जा रही है। जबकि मौसमी घटनाएँ समताप मंडल में ही घटित होती हैं। विद्युत आवेशित कण का पाया जाना आयन मंडल की मुख्य विशेषता है और पृथ्वी द्वारा भेजी गई रेडियो तरंगें जो होती हैं वो बाह्य मंडल के द्वारा वापस पृथ्वी पर लौट आती हैं। ये सब कुछ चीज़ें इसमें कही गई। तो आप बताइए कि असत्य क्या है? कथनों को असत्य इसमें से तलाशना है आपको। 57, तो 57 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि पहला, दूसरा, तीसरा और पांचवा ये असत्य है। सत्य क्या है? सिर्फ चौथा वाला, विद्युत आवेशित कण का पाया जाना, ये आयन मंडल की मुख्य विशेषता होती है। आयन का मतलब वही धनायन ऋणायन, तो इन पर तो प्लस माइनस आवेश होता ही है, तो ये विद्युत आवेशित होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। चौथा सही है और बाकी सब गलत है। बाकी जितने स्टेटमेंट आप देख रहे हैं वो सब के सब गलत है। क्यों? इसलिए गलत है क्योंकि पृथ्वी की सतह के पास घनत्व ज़्यादा होता है, जबकि ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ ये घटता जाता है। और क्षोभ मंडल में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर, क्षोभ मंडल में प्रत्येक एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर ता, जो तापमान होता है वो एक डिग्री सेल्सियस की दर से घटता है। शुरुआत में घटता है और बाद में फिर जो बीच वाली रेंज होती है उसमें कुछ बढ़ने लगता है। यह जैविक क्रिया के लिए तथा मौसमी घटनाओं के लिए महत्वपूर्ण संस्तर होता है, ये चीज़ें। और इसके बाद ये कहा है कि मौसमी घटनाएँ जो होती हैं वो समताप मंडल में होती नहीं, क्षोभ मंडल में होती हैं, आप जानते हैं। इसके अलावा चौथा वाला सही था, पृथ्वी द्वारा भेजी गई रेडियो तरंगें बाह्य मंडल के द्वारा पृथ्वी पर वापस लौट आती हैं, ये बात गलत है। जो पृथ्वी द्वारा भेजी गई रेडियो तरंगें होती हैं ये आयन मंडल द्वारा वापस आती हैं, न कि बाह्य मंडल द्वारा। आयन मंडल में आवेशित कण होते हैं तो वो लौटाने का काम करते हैं, इसलिए इसमें सिर्फ चौथा सही है, बाकी सब गलत है और हमने इसीलिए सी को चुना है। अब आगे चलते हैं, अट्ठावनवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 58 को आप देख रहे हैं, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी मुख्यतः अपनी अधिकांश ऊर्जा लघु तरंग दैर्घ्य के रूप में प्राप्त करती है और पृथ्वी 3 जनवरी को सूर्य के सबसे अधिक दूरी पर होती है। अब सौर वह स्थिति है जब पृथ्वी सूर्य के सबसे नजदीक अवस्था में होती है। वार्षिक सूर्यातप 4 जुलाई को 3 जनवरी की अपेक्षा अधिक होता है। इसमें से जो सत्य कथन है उसकी तलाश आपको करनी है। ये पूरा प्रश्न आपके सामने है। इससे पहले आपने पृथ्वी के वायुमंडल और उसके आयन मंडल जो अन्य परतें होती हैं उनके बारे में देखा। यहाँ पर बताइए 58 इसमें से सत्य कौन सा होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि सिर्फ पहला, इसका जो पहला वाला है वही सही है और बाकी जितने हैं वो क्या हैं, गलत हैं। कैसे गलत हैं? तो पृथ्वी की सतह अधिकांश ऊर्जा यानी ऊष्मा को लघु तरंग दैर्घ्य के रूप में प्राप्त करती है और पृथ्वी औसत रूप से वायुमंडल की ऊपरी सतह पर एक दशमलव नौ चार किलो जो कैलोरी प्रति ग्राम सेंटीमीटर की प्रति मिनट ऊर्जा है उसको प्राप्त करती है। ये कुछ बातें। और इसके अलावा अगर देखा जाए तो सूर्य के चारों ओर परिक्रमा के दौरान पृथ्वी 4 जुलाई को सूर्य के सबसे दूर यानी 15 करोड़ 20 लाख किलोमीटर के आसपास दूरी पर होती है और पृथ्वी की इस स्थिति को अपसौर कहा जाता है। 3 जनवरी को पृथ्वी जो है वो सूर्य के सबसे निकट दूरी पर होती है यानी 14 करोड़ 70 लाख किलोमीटर और यह स्थिति जो है ये उपसौर कहलाती है। इसलिए पृथ्वी द्वारा प्राप्त जो वार्षिक सूर्यातप है वो 3 जनवरी को 4 जुलाई की अपेक्षा अधिक होता है।
ये कुछ बातें हैं। तो इसका सिर्फ पहला वाला ही सही था, बाकी जो कथन है वो आपस में उल्टे पुल्टे दिए हुए हैं और इसीलिए इसमें से हमने ए को चुना है। इसके बाद 59 को देखते हैं। तो 59 में कहा गया है कि सूर्यातप की मात्रा से प्रभावित, सूर्यातप की मात्रा को प्रभावित करने वाले कारकों पर विचार कीजिए, यानी सूर्य का, का जो तापमान प्राप्त होता है उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं। सूर्य की किरणों का नतिकोण, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, दिन की अवधि, वायुमंडल की पारदर्शिता और स्थल विन्यास, इसमें से कौन से कारक होते हैं ये आपको बताना है। पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं, तो ये जितने हैं सबके सब यहाँ पर उत्तरदायी होते हैं। सूर्य की किरणों का नतिकोण, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना, दिन की अवधि, वायुमंडल की पारदर्शिता और स्थल विन्यास, ये सब उत्तरदायी होते हैं, तो इसका डी वाला हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60, इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी का अक्ष परिक्रमण की समतल कक्षा में जीरो अंश का कोण बनाता है। उच्च अक्षांशों पर सूर्यातप की मात्रा अधिक होती है। लघु तरंग दैर्घ्य वाले सौर विकिरण के लिए वायुमंडल अधिकांशतः पारदर्शी होता है। प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण सूर्य उदय अस्त दोनों होने के समय लाल दिखाई देता है। ये चीजें हैं। अब आपको बतानी है कि कौन सी असत्य है, कौन सा कथन इसमें से गलत है, इसकी तलाश करनी है। बताइए, ये पूरा प्रश्न है और ये इसका स्वरूप है। तो साठवें नंबर के प्रश्न का जो करेक्ट आंसर है वो ए ही होगा, यानी पहला और दूसरा, ये दोनों क्या हैं, असत्य हैं। पृथ्वी का अक्ष परिक्रमण की समतल कक्षा से जीरो अंश का कोण बनाता है, जबकि पृथ्वी का अक्ष सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करने वाली जो समतल कक्षा उसकी है उससे छाछठ सही एक बटे दो अंश का कोण बनाता है। ये वाला जो एंगल है इसको बनाता है। और अक्षांश जितना ज्यादा ऊंचा होगा, जो किरणें होंगी उनका नतिकोण उतना ही कम होगा। अतएव सूर्य की किरणें जो है वो तिरछी पड़ेंगी और तिरछी किरणों की अपेक्षा सीधी किरणें जो है वो कम स्थानों पर पड़ती हैं। किरणों के अत्यधिक क्षेत्र पर पड़ने के कारण या अधिक क्षेत्र पर पड़ने के कारण ऊर्जा के वितरण का जो क्षेत्र है वो बढ़ जाता है। मतलब सीधी बात है कि किरणें जब बड़े क्षेत्र में पड़ेंगी तो उतना ज़्यादा जो ऊर्जा है वो प्राप्त होगी और प्रति इकाई क्षेत्र को कम ऊर्जा मिलती है। इसके अतिरिक्त तिरछी किरणों को वायुमंडल में अधिक गहराई से गुजरना पड़ता है, अतः अधिक अवशोषण, प्रकीर्णन और विसरण के द्वारा ऊर्जा का अधिक ह्रास होता है। तो ये सब बात है। तो इसका मतलब यह है कि इसमें असत्य जो है वो पहले दूसरे दोनों है, तीसरा चौथा सही है। इसके बाद 61 निम्नलिखित कारणों पर कथनों पर विचार कीजिए। चालन तभी होता है जब असमान ताप वाले दो पिंड एक दूसरे के संपर्क में आते हैं, टेम्परेचर बराबर ना हो, एक का कम और दूसरे का ज्यादा हो। चालन की प्रक्रिया में ऊर्जा का प्रवाह ठंडे पिंड से गर्म पिंड की ओर होता है और पृथ्वी के संपर्क में आई हुई वायु गर्म होकर लंबवत ऊपर उठने वाले वायुमंडल के लंबवत तापन की प्रक्रिया संवहन कहलाती है। संवहनीय रूप से ऊर्जा का प्रवाह क्षोभ मंडल और समताप मंडल तक होता है। ये कुछ बातें हैं, अब आपको बताना है कि असत्य कौन सा है। इसमें से देख लीजिए। तो देखिए इसमें यह कहा गया है कि चालन तभी होता है जब असमान ताप वाले दोनों पिंड एक दूसरे के संपर्क में आते हैं, ये कहा गया है। इसका बी हो जाएगा। इसमें उत्तर अगर आप देखें तो असत्य की तलाश करनी है। दूसरा और चौथा दोनों गलत है, दूसरा भी गलत है। इसमें कहा है कि ठंडे से गर्म की ओर होता है, कभी नहीं होगा। गर्म से ठंडे की ओर हमेशा होता है, यही सामान्य नियम है और प्राकृतिक नियम है, तो दूसरा गलत है। और उसके अलावा चौथा भी गलत है, संवहनीय रूप से ऊर्जा का प्रवाह क्षोभ मंडल तक तथा समताप मंडल तक होता है, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें पहला और तीसरा सही है, ठीक है। तो असत्य खोजना था, इसका बी हो जाएगा। गर्म पिंड से ठंडे पिंड की ओर ऊर्जा का प्रवाह ये चालन कहलाता है और ऊर्जा के स्थानांतरण की प्रक्रिया संवहन केवल क्षोभ मंडल तक सीमित रहती है। अब इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर अभिवहन के बारे में कहा गया है, तीन स्टेटमेंट है।
पहले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि वायु के लंबवत संचलन से होने वाली जो ऊष्मा है उसका स्थानांतरण अभिवहन कहलाता है। दैनिक मौसम में आने वाली भिन्नताएं केवल अभिवहन के कारण होती हैं और लू संवहन प्रक्रिया का परिणाम है। इस प्रकार से तीन स्टेटमेंट है, कौन सा असत्य है ये आपको बताना है। पूरा जो प्रारूप है वो आपको दिखाई दे रहा है। तो बासठवें नंबर के इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब ये है कि पहला और तीसरा, इसमें क्या है? असत्य है। असत्य की तलाश करनी थी। असल में वायु को क्षैतिज अगर उसका संचलन किया जाए तो ताप का स्थानांतरण जो है वो अभिवहन कहलाता है और लू जो है वो अभिवहन का ही एक परिणाम है। सही उत्तर अगर देखा जाए इसमें तो आपका सी वाला हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पृथ्वी के द्वारा सूर्यातप दीर्घ तरंगों के रूप में ग्रहण की जाती है। एल्बिडो अवशोषित विकिरण की कुल मात्रा होती है। शुद्ध विकिरण में अधिशेष 40 डिग्री उत्तर और दक्षिणी अक्षांशों में अधिक है, परंतु ध्रुवों के पास कमी पाई जाती है। इसमें से कौन सा आपका असत्य है ये आपको बताना है। देख लीजिए प्रश्न आपका पूरा सामने। तो तिरसठवें प्रश्न का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी पहला और दूसरा, ये दोनों क्या हैं? ये असत्य हैं। पहला और दूसरा जो है वो असत्य है, तीसरा आपका सत्य है। पृथ्वी के द्वारा सूर्यातप की प्राप्ति लघु तरंगों के रूप में होती है और यह सतह को गर्म करती है तथा दीर्घ तरंगों को वातावरण में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य गैसों के द्वारा सोख लिया जाता है। ये स्थिति होती है। और सौर विकिरण की जो परावर्तित मात्रा होती है उसको पृथ्वी का एल्बिडो कहते हैं। तो एल्बिडो की जो परिभाषा है वो भी आपको पता होनी चाहिए। यहाँ अवशोषित दिया है, वहाँ परावर्तित होना चाहिए। तो असत्य ही खोजना था, पहला दूसरा हो जाएगा। इसके बाद 64, इसमें कहा गया है कि वायु के तापमान में निम्नलिखित में से कौन सा कारक योगदान देता है? अक्षांश देता है, ऊंचाई देती है, समुद्र से दूरी, या फिर जो धाराएं होती हैं, ठंडी जल धाराएं या उष्ण जल धाराएं, वो इसमें से कौन सा होगा? 64 आप देख रहे हैं, इसका जो विकल्प है वो भी दिखाई दे रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। ये सभी जितने हैं सब के सब यहाँ पर वायु की जो तापमान की स्थिति है उसमें परिवर्तन लाने का काम करते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका डी होगा। पैंसठवें को देखिए, दो स्टेटमेंट है, चार विकल्प हैं। सामान्य ऊंचाई बढ़ने के साथ ही तापमान में गिरावट होती है और पृथ्वी की अपेक्षा, समुद्र की अपेक्षा स्थल धीरे धीरे गर्म और धीरे धीरे ठंडा होता है। दो स्टेटमेंट है, कौन सा सत्य है? ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में गिरावट होती है सामान्य रूप से, सही बात है। लेकिन समुद्र की अपेक्षा स्थल धीरे धीरे गर्म और धीरे धीरे ठंडा होता है, नहीं, स्थल जल्दी गर्म होता है, जल्दी ठंडा होता है। पानी के साथ वो स्थिति नहीं होती, पानी जितनी जल, जितनी देर से गर्म होता है उतनी ही देर से ठंडा होता है। तो दूसरा वाला गलत है, पहला वाला सही है। तो इसमें सत्य खोजना है, इसलिए केवल एक। तो पैंसठवें का क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं आगे छाछठवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो तापमान के वितरण से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। समताप रेखाएं प्रायः अक्षांश के समांतर होती हैं। तापमान में विचलन विशेष रूप से उत्तरी गोलार्ध में जून की अपेक्षा जुलाई में ज्यादा होता है। जुलाई में समताप रेखाएं प्रायः अक्षांशों के समांतर चलती हैं। तो इनमें से सत्य कौन सा है ये आपको बताना है। ठीक है, देख लीजिए। तो पैंसठवां जो है उसको आपने देखा था, उसमें ए सही था, और छाछठवां जो आप देख रहे हैं इसमें विकल्प आपको दिखाई दे रहा है और ये प्रश्न पूछा गया है तापमान के वितरण के बारे में, इसका सी वाला सही हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला और तीसरा, तीसरा तो सही है, जुला, जो जुलाई का मौसम होता है उसमें समताप रेखाएं प्रायः अक्षांशों के समांतर चलती हैं। सम, समताप रेखाओं का मतलब क्या है? समान ताप को प्रदर्शित करने वाली जो रेखाएं होती हैं। तो इसका जो सी वाला विकल्प है वो हो जाएगा, मतलब पहला और तीसरा। पहला वाला समताप रेखाएं प्रायः अक्षांश के समांतर होती हैं। तो ये दोनों चीजें सत्य ही खोजना था और बीच वाला जो दूसरा है वो गलत है।
कैसे गलत होगा? तो देखिए, इसमें अगर तापमान के विचलन की बात की जाए तो ये स्थितियाँ यहाँ पे गलत तरीके से दी हुई है कि तापमान में विचलन विशेष रूप से उत्तरी गोलार्ध में जून की अपेक्षा जुलाई में ज़्यादा होता है, ऐसा कुछ नहीं है। इसके बाद चलते हैं आगे, जो सड़सठवें नंबर का प्रश्न था उसे जरा देखिएगा। तापमान के व्युत्क्रमण से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि तापमान के व्युत्क्रमण में तापमान ऊंचाई बढ़ने के साथ घटने लगता है। तापमान में व्युत्क्रमण सामान्यतः लंबी अवधि के लिए होता है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में वर्ष भर तापमान का व्युत्क्रमण होना सामान्य है। ये पूरा आपका प्रश्न का ढांचा है। तो इसमें से आपको बताना यह है कि असत्य कौन सा है। 67 आप देख रहे हैं, डी हो जाएगा पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों आपके क्या हैं? ये असत्य है, ये गलत है, मतलब इसमें तीनों ही जो है वो झूठ बोल रहे थे। सत्य क्या है तब? देखिए, तापमान के व्युत्क्रमण में सामान्य ह्रास दर जो है वो उलट जाती है। यहाँ पर ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होने लगती है। व्युत्क्रमण का मतलब यह है कि उल्टा क्रम। और तापमान में व्युत्क्रमण सामान्यतः कम अवधि के लिए होता है, ये बहुत स्थायी नहीं होता है। ध्रुवों के ऊपर तापमान में व्युत्क्रमण जो है वो सामान्यतः वर्ष भर चलता रहता है। ये कुछ चीजें हैं, तो पहला, दूसरा, तीसरा तीनों गलत हैं। अब यहाँ पर कहा गया है कि किन कथनों पर जो ये तापमान का व्युत्क्रमण है ये संबंध रखता है या निर्भर करता है। तो कहा गया है कि गर्मियों की मेघविहीन जो लंबी रात होती है और शांत वायु, ये व्युत्क्रमण के लिए आदर्श दशा होती है। भूपृष्ठीय व्युत्क्रमण वायुमंडल में अस्थिरता को बढ़ावा देता है। इससे सर्दियों में सुबह के समय घने कोहरे की रचना सामान्य घटना है और पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में वायु अपवाह के कारण व्युत्क्रमण की उत्पत्ति होती है। ये कुछ चीजें हैं और आपको बताना है कि सत्य कथन कौन सा है, इसे पूरा देख लीजिए। सिक्सटी एट, सिक्सटी एट का जो करेक्ट आंसर आपका है वो डी हो जाएगा। इसके पूरे विकल्पों को आपने देखा, इसका हो जाएगा डी, यानी तीसरा और चौथा, ये दोनों क्या हैं, ये सत्य हैं आपके। बाकी पहला और दूसरा गलत है। पहला दूसरा इसमें क्या है, ये आपका गलत है। क्यों गलत है? तो सर्दियों की जो मेघविहीन लंबी रातें होती हैं वो शांत वायु व्युत्क्रमण के लिए आदर्श दशाओं के तौर पे देखी जाती हैं। लंबी रातें, और ये गर्मियों की दिया हुआ है, तो यहाँ इसीलिए पहला गलत था। और भूपृष्ठीय व्युत्क्रमण वायुमंडल के निचले स्तर में स्थिरता को बढ़ावा देता है और धुआँ धूलकण व्युत्क्रमण के नीचे एकत्र होकर फैल जाते हैं, मतलब जो स्तर होता है उसके नीचे इकट्ठे होकर फैल जाते हैं, जिससे कि वायुमंडल में निम्न स्तर जो है वो भर जाता है और सर्दियों में सुबह के समय घने कोहरे की रचना ये सामान्य बात दिखाई देती है। तो ये कुछ बातें हैं, अभी ठंडियाँ पड़ भी रही हैं, तो इसमें तीसरा चौथा सही है। इसके बाद चलते हैं आगे उनहत्तरवें प्रश्न को देखते हैं। तो उनहत्तरवें में ये कहा गया है कि वायुमंडलीय दाब के संबंध में कुछ कथन दिए हैं। तीन कथन है। सतह पर निम्न घनत्व के कारण वायुमंडलीय दाब कम होता है, वायुमंडलीय दाब ऊंचाई के साथ घटने लगता है, पवनें निम्न वायु दाब से उच्च दाब की ओर गमन करती है। यहाँ पर वायु दाब की ही बात हो रही है, तो कौन सा सत्य है जरा देखकर बताइए। उनहत्तरवां, इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी होगा। बी का मतलब यह है कि सिर्फ दूसरा, देखने में तो सब लग रहे हैं लेकिन सिर्फ दूसरा इसमें सही है, बाकी दोनों गलत हैं। कैसे? देखिए, जो माध्य समुद्र तल होता है वहां से वायुमंडल की अंतिम सीमा तक एक इकाई क्षेत्रफल के वायु स्तंभ भार को वायुमंडलीय दाब कहा जाता है। ये परिभाषा है, सामान्य परिभाषा है। और वायु दाब को नापने की इकाई जो है वो मिलीबार है, बार होती है, मिलीबार में नापते हैं। समुद्र तल पर औसत वायुमंडलीय दाब जो होता है वो करीब एक हजार तेरह दशमलव दो मिलीबार होता है। ये सब रटंत विद्या है, तथ्य है। और गुरुत्वाकर्षण के कारण धरातल के निकट वायु सघन होती है और इसी के कारण वायु दाब ज्यादा होता है। पवन उच्च वायुदाब क्षेत्र के कम क्षेत्र से कम वायुदाब वाले जो क्षेत्र होते हैं उधर की ओर चलती है, मतलब जहां पे कम दबाव का क्षेत्र बनता है वहां पे हवा गर्म होकर हल्की होती है और हल्की होकर ऊपर चली जाती है, नीचे की जगह खाली हो जाती है। तो उस खाली स्थान को भरने के लिए जो ठंडा स्थान होता है यानी उच्च दाब का क्षेत्र होता है, वहां से हवा इस कम दबाव के क्षेत्र की ओर प्रवाहित होती है। यही हवा के फ्लो की सामान्य गति या दिशा होती है।
तो वो कहा गया है। इसके बाद ये आप कह सकते हैं कि मतलब इसमें जो कथन दिए हुए हैं, सिर्फ आपका दूसरा वाला सत्य है, पहला और तीसरा दोनों गलत दिया है। इसके बाद सत्तरवें नंबर के प्रश्न को देख लीजिए। वायुदाब के वितरण के बारे में कुछ कथन दिए हैं। ऊर्ध्वाधर ताप दाब प्रवणता, ऊर्ध्वाधर दाब प्रवणता क्षैतिज दाब प्रवणता के बराबर होती है। वायुदाब के क्षैतिज वितरण का अध्ययन समान अंतराल पर खींची गई समदाब रेखाओं के द्वारा किया जाता है। विषुवत वृत्त के निकट समुद्र तल पर वायुदाब ज्यादा होता है और वायुदाब पट्टियां स्थायी होती हैं। ये सब दिया हुआ है, वायुदाब के बारे में कुछ दिया है, तो बताइए इसमें से सत्य कौन सा है। सेवेंटी पूरा देख रहे हैं, इसका भी बी ही होगा, केवल दूसरा, यहाँ पर बी जो है उनकी बहुतायत है, केवल दूसरा सही है, बाकी सब गलत है। कैसे? ऊर्ध्वाधर दाब प्रवणता क्षैतिज दाब प्रवणता की अपेक्षा ज्यादा होती है, यहाँ पर दोनों बराबर नहीं होते हैं बल्कि ज्यादा होती है। और इसमें कौन ज्यादा होता है? ऊर्ध्वाधर दाब प्रवणता। लेकिन इसके विपरीत दिशा में अगर कार्यरत गुरुत्वाकर्षण बल से ये संतुलित हो जाती है तो इसमें हम कहते हैं कि जो शक्तिशाली ऊर्ध्वाधर पवनें हैं वो चल रही हैं लेकिन हम उन्हें महसूस नहीं कर रहे हैं। कहने का मतलब यह है कि दोनों जब संतुलन की अवस्था में होते हैं तो उस समय जो शक्तिशाली ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर चलने वाली जो पवनें होती हैं उन्हें हम अनुभव नहीं कर पाते। और विषुवत वृत्त और समुद्र तल पर वायुदाब कम होता है, ये एक बात है, और यहाँ लिखा हुआ है कि ज़्यादा होता है। वायुदाब की जो पट्टियाँ होती हैं वो स्थायी नहीं होती हैं, वो अस्थायी होती हैं। ये निम्न दाब की पट्टियाँ और उच्च दाब की पट्टियाँ होती हैं, तो ये स्थायी नहीं होती हैं, ये सूर्य की किरणों के विस्थापन के साथ साथ विस्थापित होती हैं। जैसे आपने I T C Z को देखा है तो वो खिसकती रहती है, तो ये वायुदाब की जो पट्टियाँ या पेटिकाएँ होती हैं ये स्थिर नहीं होती हैं। इसमें हमने देखा। अब इसके बाद 71 को देखते हैं। पवनों की दिशा और वेग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पृथ्वी के धरातल पर क्षैतिज पवनें दाब प्रवणता प्रभाव और कोरियोलिस जो बल होता है, प्रभाव आप कहिए चाहे बल कहिए, उसका परिणाम है। समदाब रेखाओं के दूर दूर होने से दाब प्रवणता अधिक होती है। घर्षण बल धरातल की अपेक्षा समुद्र तल पर ज्यादा होता है। कोरियोलिस बल के प्रभाव से चारों ओर पवनें उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी गोलार्ध में बाईं तरफ तथा दक्षिणी गोलार्ध में दाहिनी तरफ विक्षेपित हो जाती है। अब आपको सत्य कथन की तलाश करनी है। इसमें नीचे जो विकल्प लिखा हुआ है उसे आप देख रहे हैं और ये आपका प्रश्न है। प्रश्न को आपने देखा, बताइए इसमें से कौन सा होगा। तो इसका डी हो जाएगा। डी है कौन सा? उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी कोई भी जो है वो सत्य नहीं है। तो फिर सत्य है क्या? जब कुछ सत्य नहीं है तो इसमें से आपको सही पता होना चाहिए। पृथ्वी के धरातल पर क्षैतिज पवनें तीन संयुक्त प्रभावों का परिणाम होती हैं। तीन प्रभाव कौन कौन से? तो दाब प्रवणता प्रभाव होता है, घर्षण बल होता है और कोरियोलिस बल होता है। और यहाँ पर लिखा है कि ये सिर्फ दो ही का परिणाम होती है। और जहाँ समदाब रेखाएं जो होती हैं वो पास पास हों तब दाब प्रवणता अधिक होती है और समदाब रेखाओं के दूर दूर होने पर दाब प्रवणता कम हो जाती है। धरातल पर घर्षण सर्वाधिक होता है, इसलिए समुद्र तल पर घर्षण न्यूनतम होता है। मतलब दोनों की तुलना यहाँ की गई है, तो धरातल पर ज्यादा होता है, समुद्र के तल पर कम होता है। पृथ्वी पर अपने अक्ष पर घूर्णन करने से, यानी पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, तो इससे कोरियोलिस बल की उत्पत्ति होती है और इस बल के प्रभाव से पवनें उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में बाईं तरफ विक्षेपित हो जाती है। यहाँ जो दिशा दी है वो भी उल्टी पुल्टी दी है, तो इसीलिए एक भी सही नहीं है, इसका डी हो जाएगा। कोरियोलिस बल के बारे में देख लीजिए। अभी हमने देखा कि पृथ्वी घूर्णन करती है तो ये पैदा होता है। तो कोरियोलिस बल का मान विषुवत रेखा पर अधिक तथा ध्रुवों पर कम होता है। कोरियोलिस बल दाब प्रवणता के समांतर कार्य करता है। कोरियोलिस बल के अधिक होने पर पवनें समदाब रेखाओं के समकोण पर बहती हैं। ये कुछ जानकारी है, सत्य क्या है ये आपको तलाशना है, जरा देखकर बताइए। 72 तो 72 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा, यानी उपर्युक्त में से कोई नहीं, इसमें से कोई भी चीज़ जो है वो सत्य नहीं है। इसमें भी वही चीज़ है, मतलब जैसे पीछे आपने देखा कोरियोलिस बल जो है ये दाब प्रवणता के लंबवत काम करता है और यहाँ दिया है कि ये उसके समांतर काम करता है, समांतर नहीं बल्कि लंबवत दिशा में होता है। और विषुवत रेखा पर कोरियोलिस बल जो है वो शून्य होता है। जो पवनें होती हैं वो समदाब रेखा के समकोण पर बहती हैं, अतः निम्न दाब क्षेत्र और अधिक गहन होने के बजाय पूरित हो जाता है। यही कारण है कि विषुवत वृत्त के निकट उष्णकटिबंधीय चक्रवात नहीं बनते हैं, ये भी कारण पूछता है। तो वो सब चीज़ें यहाँ पर क्लियर होती हैं, इसका डी हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं आगे 73 को देखते हैं। यहाँ पर कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भूविक्षेपीय पवनों में घर्षण का प्रभाव जीरो होता है। निम्न दाब क्षेत्र के चारों ओर पवनों का परिक्रमण चक्रवाती और उच्च वायुदाब क्षेत्र के चारों ओर पवनों का परिक्रमण प्रति चक्रवाती परिसंचरण कहलाता है। निम्न दाब क्षेत्रों में वायु का अभिसरण होता है और वो अभिसरित होकर ऊपर उठ जाती है, ऐसा कहा गया है। तो आप बताइए जरा सा इसमें से सत्य कौन सा है। अभी सत्य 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 पूछ रहा है तो सत्य कौन सा है? 73 सी हो जाएगा। देखिए इसमें पहला और तीसरा तो सही ही है, ये वाला आपका गलत है। कैसे गलत है? तो देखिए जो समदाब रेखाएं होती हैं वो सीधी होती हैं और घर्षण के प्रभाव में नहीं होती हैं। मतलब अगर ऐसी स्थिति होती है तो दाब प्रवणता कोरियोलिस बल से बैलेंस हो जाती है, दोनों में संतुलन हो जाता है। और परिणाम क्या निकलता है? परिणाम ये होता है कि पवनें समदाब रेखाओं के पैरेलल फ्लो करने लगती हैं, समांतर, और ये पवनें भूविक्षेपीय पवनों के नाम से जानी जाती हैं। ये आप जानते भी हैं और यहाँ पर इसे अप्लाई कर सकते हैं। निम्न दाब क्षेत्र के चारों ओर पवनों का परिक्रमण जो होता है वो चक्रवाती परिसंचरण और उच्च वायुदाब क्षेत्र के चारों ओर ऐसा होता है तो प्रतिचक्रवाती परिसंचरण के तौर पर देखा जाता है। ये दोनों स्थितियां जानिए। और निम्न दाब क्षेत्रों पर वायु जो है वो अभिसरित होगी और ऊपर उठेगी, और जो उच्च दाब क्षेत्र होता है वहाँ पे वायु जो है वो उसका अवतलन होगा, यानी नीचे आएगी और अपसारित होगी। ये सब कुछ कंडीशन है। तो इसमें अगर देखा जाए तो सिर्फ दूसरा गलत है और पहला और तीसरा सही है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 74 को देखते हैं। 74 में क्या कहा जा रहा है? 74 में ये कहा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र, वही आईटीसीजेड, अभी पेटिका की बात हो रही थी और वो आटप का, तो यह एक निम्न वायुदाब का क्षेत्र है और विषुवत वृत्त के दोनों ओर प्रवाहित होने वाली पूर्वी पवनें आईटीसीजेड पर मिलकर फैरल कोष्ठ का निर्माण करती हैं। ये सब आपने geography में पढ़ रखा है, वही चीज़ें यहाँ पर अप्लाई हो रही हैं। ध्रुवों से प्रवाहित होती ठंडी पवनों का अवतलन होने होने से तथा उपोष्ण उच्च दाब कटिबंधीय क्षेत्रों से आती हुई गर्म हवा के ऊपर उठने से हेडले कोष्ठ का निर्माण होता है। तापीय ऊर्जा का निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों में स्थानांतरण सामान्य परिसंचरण को बनाए रखता है। ये तीन चार स्टेटमेंट इसमें दिए हुए हैं, ये आईटीसीजेड के बारे में ही है। तो आप बताइए जरा सा इसमें से सत्य कौन सा है। चारों को पहले देख लीजिए, ये रहे, और उसके बाद ये आपका स्टेटमेंट है, माफ कीजिएगा विकल्प है। यहाँ पर आप स्क्रीन को पॉज करके देख सकते हैं। असल में पूरा एक स्क्रीन में आने लायक है नहीं, ये प्रश्नों का जो दायरा है वो बड़ा है और हाथ से लिखे हुए हैं, तो ऐसे में ये फैले हुए हैं। तो आप चाहें तो यहाँ पॉज करके पहले प्रश्न देख लीजिए, उसके बाद विकल्प। बताइए इसमें सत्य कौन सा है। सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर का जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी आप देख रहे हैं, पहला और चौथा, ये दोनों आपके सत्य हैं। चौथा सही है, तापीय ऊर्जा का निम्न अक्षांशों में निम्न अक्षांशों से उच्च अक्षांशों में स्थानांतरण सामान्य परिसंचरण को बनाए रखता है, ये सही बात है। और जो पहला वाला है वो भी सही है। पहले वाले में ये कहा गया है कि उष्णकटिबंधीय जो आईटीसी जेड वाला क्षेत्र होता है ये एक निम्न वायुदाब क्षेत्र होता है, कम दबाव का क्षेत्र होता है। लेकिन दूसरा तीसरा गलत है। कैसे? तो देखिए जो विषुवत वृत्त होता है, मतलब इसमें ये कहा गया है ना कि ध्रुवों की ओर से प्रवाहित होने वाली, तो आप ऐसे कह सकते हैं कि जो उच्च सूर्यातप होता है और निम्न वायुदाब, उसके होने से अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र पर वायु संवहन धारा के रूप में ऊपर उठती है, संवहनीय धाराओं के रूप में ऊपर जाती है, और उष्णकटिबंधियों से आने वाली जो पवनें होती हैं वो इस निम्न दाब क्षेत्र में अभिसरण करती हैं और अभिसरित वायु संवहन कोष्ठों के साथ ऊपर उठती है। विषुवत वृत्त के दोनों ओर प्रवाहित होने वाली जो पूर्वी पवनें होती हैं अंत उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र पर मिलने लगती हैं और सतह से ऊपर की ओर तथा विपरीत वायु के परिसंचरण को कोष्ठ के तौर पे यहाँ देखा जाता है, सेल बनता है इससे, मतलब एक पूरा दायरा बन जाता है। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में बने इस प्रकार के जो कोष्ठ होते हैं उनको हेडली कोष्ठ कहा जाता है। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फेरल कोष्ठ का निर्माण करती है। तो ये गलत दिया है, दूसरा गलत है। और उसके बाद अगर आप देखें तो मध्य अक्षांशीय जो वायु परिसंचरण है उसमें ध्रुवों से प्रवाहित होती हुई जो ठंडी पवनें होती हैं, ये उनका अवतलन होता है, ठंडी हवा जो है वो नीचे बैठेगी तो इनका अवतलन होता है और उपोष्ण उच्च दाब जो कटिबंधीय क्षेत्र होता है वहाँ से आती हुई गर्म हवा ऊपर उठती है। हमेशा याद रखिएगा, एक तो बेसिक फंडा है कि गर्म वाली जो है वो हल्की होगी तो वो ऊपर जाएगी, ठंडी वाली नीचे जाएगी, इनकी सामान्य प्रवृत्ति है। तो वही अवतलन मतलब नीचे और अभिसरण मतलब ऊपर जा रही है, ये चीज़। तो धरातल पर ये पछुआ पवने, मतलब ये जो पवने होती हैं ये पछुआ पवनों के नाम से जानी जाती हैं, और ये जो कोष्ठ बनाती हैं वो फेरल कोष्ठ होता है। तो यहाँ उल्टा दे दिया है, मतलब फेरल वाला जो, जो नीचे होना चाहिए था वो यहाँ ऊपर दे दिया है। ये हेडले जो है ये दूसरे में होना चाहिए था और फेरल जो है ये तीसरे में होना चाहिए था। तो दूसरा तीसरा दोनों इसीलिए गलत है। आगे चलते हैं, इसका कौन सा आंसर था? इसका सी वाला था। 75 को देखिए, कहीं कहीं समझना आवश्यक है इसलिए इसमें समय लग रहा है। तो यहाँ स्थानीय पवनों और क्षेत्रों के नाम देख लीजिएगा। देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न ये है अवश्य, लेकिन इसमें डिटेल बहुत ज़्यादा है। हर एक जो विकल्प दिया है उनकी, उनकी अगर व्याख्या न की जाए तो ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा। और उससे भी ज़्यादा अगर आप बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हैं तो जो mahesh barnwal का मैंने वीडियो लेक्चर बना रखा है, हिंदी माध्यम वाला या English medium वाला, दोनों चैनल पर उपलब्ध है, पहले उसे देख लीजिएगा। उसमें एक एक चीज़ को बहुत बारीकी से समझाया गया है। वहाँ से पहले अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिएगा और उसके बाद तब इसे देखिएगा तो और मजा आएगा, या ncert से पढ़ें तो और बेहतर है। ठीक है, तो 75 को देखिए, यहाँ पर स्थानीय पौने और क्षेत्र दोनों दिए हुए हैं, इनको आपको मिलान करके देखना है। अब यहाँ मिला हुआ है पहले से, तो मिलान करके आपको ये चेक करना है कि कौन सा सही है। चिनूक, फॉन, सिराको और मिस्ट्रल, ये मिस्ट्रल है असल में, ये स्थानीय पौने होती हैं और ये किस क्षेत्र की है ये दिया हुआ है। तो चिनूक जो है ये स्विट्जरलैंड की है, फॉन जो है रॉकी पर्वत उत्तर अमेरिका वाला क्षेत्र है, सिराको जो है ये दक्षिण अमेरिका की है और मिस्ट्रल जो है ये अफ्रीका की है। तो इसमें से कौन सी मेल, मेल खाती है आपको बताना है। 75 इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी होगा। डी का मतलब यह है कि सब की सब यहाँ पे बेमेल है, कोई भी जो है वो मेल नहीं खाती है। चिनूक जो है वो रॉकी पर्वत उत्तरी अमेरिका वाले क्षेत्र की है, फॉन जो है ये आल्पस श्रृंखला की है, ये सब आपने पढ़ा होगा। हरमट्टन जो है ये सहारा डेजर्ट वाली है। इसके अलावा ब्रिक फेल्टर जो है ये ऑस्ट्रेलिया की है, सिरैको जो है ये सहारा इटली वाला क्षेत्र जो है वहाँ बहती है। इसके अलावा मिस्ट्रल को देखें तो ये फ्रांस की है, लेवेंटर को देखें तो स्पेन की है, विली विली आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया वाला है, ब्लिजार्ड जो है ये उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव, इसके अलावा साइबेरिया, कनाडा, इन क्षेत्रों का है। इसके अलावा अगर आप देखें तो नॉर्वेस्टर को, नॉर्वेस्टर जो है ये न्यूजीलैंड का है। ये सब इनके नाम हैं।
तो इनमें से कोई भी सही नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76, यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है और उनको देखकर आपको सत्य कथन की तलाश करनी है। तो कहा गया है कि स्थल से समुद्र की ओर बहने वाली पवनें सागरीय समीर कहलाती हैं और समुद्र से स्थल की ओर बहने वाली पवनें स्थलीय समीर कहलाती हैं। उच्च पठारों से घाटी में बहने वाली गर्म वायु को अवरोही पवनें कहा जाता है। तो आप जरा बताइए कि इसमें से सत्य क्या है। तीन स्टेटमेंट आप देख रहे हैं, कौन सा होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि कोई नहीं। सत्य क्या है? दिन के दौरान स्थल भाग समुद्र की अपेक्षा गर्म होते हैं, आप जानते ही हैं। अतः स्थल पर हवाएं ऊपर उठ जाती हैं, कम दबाव का क्षेत्र बन जाता है और समुद्र जो है ठंडा रहता है, तो समुद्र से स्थल की ओर हवा का प्रसार होता है। एक सामान्य सी चीज़ है। समुद्र और स्थल में दाब की प्रवणता उत्पन्न होती है और पवनें जो है वो समुद्र से स्थल की ओर समुद्री समीर के रूप में प्रवाहित होती है। ये चीज़ है। और रात्रि के समय इसके उलट क्रिया होती है, मतलब जो महासागर हैं वो धीरे धीरे गर्म होते हैं, धीरे धीरे ठंडे होते हैं, तो दिन भर गर्म हुए रहते हैं, रात में उन्हें ठंडा होने में टाइम लगता है। और स्थल जो है वो फट से गर्म होता है, फट से ठंडा हो जाता है। तो रात में ठंडा गया तो वहाँ पे जो क्षेत्र है वो ज़्यादा दबाव वाला क्षेत्र बन गया और कम दबाव का क्षेत्र जो है वो महासागर में बन गया। तो स्थल से समुद्र की ओर पवन का संचार होता है। इस प्रकार से प्रक्रिया उलट जाती है। ये चीज़ है। तो रात के समय स्थल समीर प्रवाहित होती है और दिन के समय जल वाली यानी समुद्री समीर का प्रवाह होता है। और उच्च पठारों और हिम क्षेत्रों में घाटी में बहने वाली जो ठंडी वायु होती है उसको अवरोही पवनें कहा जाता है। तो इसमें से एक भी सही नहीं, ठीक है। इसके बाद चलते हैं आगे। जो अगला प्रश्न है यानी सतहत्तरवां, उसमें वाताग्र के बारे में कहा गया है। तो वायु राशियां वायु का बृहद भाग है जिसमें कि तापमान और आर्द्रता संबंधी क्षैतिज भिन्नताएं बहुत कम होती हैं, सब एक जैसी होती हैं। जब दो समान प्रकार की वायु राशियां मिलती हैं तो उनके मध्य सीमा क्षेत्र को वाताग्र कहा जाता है। वाताग्र निम्न अक्षांशों में बनते हैं। वाताग्र तापमान में अचानक परिवर्तन करके वर्षा का कारण बनते हैं। ये कुछ चीज़ें इसमें दी हुई हैं। तो वाताग्रों के बारे में यानी जो फ्रंट होते हैं एयर्स के, विंड के, उन्हें आपको यहाँ देखना है और उनके बारे में जो चीज़ें बताई गई हैं उन्हें चेक करना है। जरा बताइए इसमें से सत्य कौन सा है, देख लीजिए। ये विकल्प है और ये आपका प्रश्न है। तो 77 का जो करेक्ट आंसर होना चाहिए, देखिए वाताग्र के बारे में कहा है, इसका सी होगा। सी आप देख रहे हैं, पहला और चौथा, पहला और चौथा क्या है? सत्य। पहला कथन सही है और चौथा सही है। कैसे? देखिए वायु राशियों के प्रमुख उद्गम क्षेत्र जो होते हैं उसमें अगर देखा जाए, ये 77 को आप देख रहे थे, उष्ण उपोष्ण कटिबंधीय महासागर होते हैं, उपोष्ण कटिबंधीय उष्ण मरुस्थल होते हैं, इसके अलावा अपेक्षाकृत ठंडे महासागर होते हैं जो कि उच्च अक्षांशों में पाए जाते हैं, और बर्फ आच्छादित जो महाद्वीपीय क्षेत्र होते हैं वो भी होते हैं, और जहाँ पे स्थायी रूप से बर्फ जमी रहती है जैसे आर्कटिक अंटार्कटिक क्षेत्र वो भी होते हैं। अब यहाँ पे जब दो भिन्न प्रकार की वायु राशियाँ मिलती हैं तो उनके मध्य में सीमा क्षेत्र बन जाता है और उसी को वाताग्र कहते हैं। और यहाँ कहा है कि समान प्रकार की, तो इसीलिए दूसरा गलत है, यहाँ समान नहीं होगा बल्कि विपरीत होगा। और वाताग्र निम्न अक्षांशों में बनते हैं, ये बात गलत है। वाताग्र जो है ये मध्य अक्षांशों में बनते हैं। कैसे बनेंगे मध्य अक्षांशों में, उसको भी समझ लीजिए। देखिए पृथ्वी है, बीच में इक्वेटर है, तो इक्वेटर के चारों ओर का जो माहौल है वो गर्म रहता है, यानी सूर्य का तापमान यहीं सर्वाधिक प्राप्त होता है, तो आप जानते ही हैं। और सबसे कम कहाँ प्राप्त होता है? यहाँ पे। तो ये सबसे ठंडा क्षेत्र है और ये सबसे गर्म क्षेत्र है, है ना। तो यहाँ से जो हवा चलेगी वो गर्म होगी और यहाँ से जो हवा चलेगी वो ठंडी होगी। ये दोनों कहीं ना कहीं जाकर मिलेंगी बीच में, तो जहाँ पर मिलेंगी वहीं पर बनेगा वाताग्र। इसको ऐसे समझ लीजिए मोटे तौर पर।
बारीकी इसकी नहीं बताई जा रही, बारीकी की आवश्यकता भी नहीं है, सामान्य मोटे आइडिया से भी आप प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो दोनों यहाँ टकराएंगी और टकराएंगी तो ये वाताग्र बन जाएगा, फ्रंट बन जाएगा। ये ठंडी वाली है और ये गर्म वाली है, तो इसीलिए कहा गया है कि दोनों विपरीत प्रवृत्ति की होती हैं और ये निम्न अक्षांशों या उच्च अक्षांशों में नहीं बनती हैं, मध्य अक्षांशों में बनती हैं, जो बीच का भाग होता है। ये आपका निम्न अक्षांश है, ये उच्च अक्षांश है, ये बीच में बनेगी। ठीक है, आगे चलते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो कौन सा था? पहला और चौथा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78, वाताग्र से संबंधित कुछ कथन और दिए हैं। यहाँ कहा है कि जब ठंडी वायु गर्म वायु की ओर चलती है तो इनके संपर्क क्षेत्र में शीत वाताग्र का निर्माण होता है। इसके बाद ये कहा है कि अधिविष्ट वाताग्र में वायु राशि पूर्णतः धरातल से ऊपर उड़ जाती है। वाताग्रों की तीव्र वायुदाब और तापमान जो है ये प्रमुख विशेषताएं हैं। तो आप बताइए जरा इसमें सत्य कौन सा है? अभी पीछे आपने वाताग्रों के बारे में कुछ देखा है, यहाँ थोड़ी सी और जानकारी। तो बी वाला इसका आंसर होना चाहिए। देखिए सत्य पूछा है ना, तो इसमें दूसरा और तीसरा तो ठीक ठाक लग रहा है, लग रहा है या नहीं? दूसरा और तीसरा इसमें सही है, लेकिन जो पहला वाला है जरा उसको देखिए, इसमें कहा है कि ठंडी वायु गर्म वायु की ओर चलती है। देखिए ये उष्ण कटिबंध से दूर, अगर इन्हें ध्यान से देखा जाए तो इसमें जो उष्ण कटिबंध और शीतोष्ण कटिबंध है उनको जाने देते हैं या निम्न और उच्च अक्षांश को देख लेते हैं, तो हम देखेंगे कि जब शीतल और भारी वायु आक्रामक रूप से उष्ण वायु राशियों को ऊपर की ओर धकेलती हैं तो इस संपर्क क्षेत्र को शीत वाताग्र कहते हैं। बनने की कंडीशन दी हुई है। यदि गर्म वायु राशियां आक्रामक रूप से ठंडी वायु राशियों के ऊपर चढ़ने लगती हैं, आरोहण करने लगती हैं, तो इस संपर्क क्षेत्र को उष्ण वाताग्र कहते हैं। मतलब कैसे शीत वाताग्र बनते हैं और कैसे उष्ण वाताग्र बनते हैं उनकी कंडीशन दी हुई है। तो यहाँ पहला वाला इसीलिए गलत हो गया है, बाकी दूसरा और तीसरा सही है। इसके बाद चलते हैं आगे, 78 को हमने हल किया, 79 को देखते हैं। तो यहाँ कहा गया है कि बहिरुष्ण, ये कुछ अलग ढंग से दिया हुआ है, ये बहिर्उष्ण कटिबंधीय चक्रवात पूरा शब्द है और इससे संबंधित कुछ कथनों पर आपको विचार करने हैं। तीन कथन दिए। ये चक्रवात जो होते हैं ये निम्न अक्षांशों विषुवत रेखा के दोनों ओर जीरो से पाँच अंश जो उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश होते हैं उनके मध्य उपस्थित होते हैं या उनके बीच में बनते हैं। यानी पृथ्वी है, ये बीच में इक्वेटर है, तो यहाँ पाँच डिग्री हो गया, यहाँ पाँच डिग्री हो गया, इनके बीच में इनका फॉर्मेशन होता है, ऐसा कहा गया। उसके बाद दूसरे नंबर के प्रश्न में कहा गया कि ये चक्रवात ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ बनते हैं और अधिविष्ट वाताग्र बनने के बाद चक्रवात धीरे धीरे कमजोर हो जाता है। तो आप जरा बताइए सत्य कौन सा है? 79, ये भी कॉमन सेंस का ही क्वेश्चन है। geography के बहुत सारे क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल होते हैं और कुछ फैक्चुअल होते हैं, तो फैक्चुअल अब पीछे चले गए हैं और कॉन्सेप्ट का ही जमाना चल रहा है। तो बताइए इसमें से कौन सा होगा? 79 का करेक्ट आंसर वैसे बी होगा, दूसरा तीसरा है ना, इसमें देखिए दूसरा तीसरा। ये चक्रवात ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ बनते हैं और अतिविष्ट या अधिविष्ट वाताग्र के बनने के बाद चक्रवात धीरे धीरे कमजोर हो जाता है। लेकिन जो जीरो से पाँच के बीच में बनने की बात की जा रही है ये सही नहीं है। ये उष्ण कटिबंध से दूर मध्य और उच्च अक्षांशों में विकसित होते हैं। इनकी स्थिति यहाँ नहीं होती है जहाँ बताई जा रही है, तो निम्न कटिबंध है। और बहिरुष्ण कटिबंधीय चक्रवात ध्रुवीय वाताग्र के साथ साथ बनते हैं। स्थिर गर्म ठंडा अतिविष्ट वाताग्र बहिरुष्ण कटिबंधीय जो वाताग्र होता है या चक्रवात होता है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और ये धीरे धीरे कमजोर होते हैं, ये बात सही है। तो पहला वाला गलत है। इसके बाद चलते हैं आगे, अस्सी नंबर का प्रश्न देखते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो बृहद समुद्री सतह जहां तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा होता है, कॉरियोलिस बल की अनुपस्थिति होती है, ऊर्ध्वाधर पवनों की गति में अंतर का अधिक होना ये कारण है, और उच्च वायुदाब क्षेत्र या निम्न स्तरीय चक्रवातीय परिसंचरण क्षेत्र, इसके अलावा समुद्री तल तंत्र पर ऊपरी अपसरण।
ये पांच अलग अलग कारण दिए। अब आपको उष्णकटिबंधीय चक्रवात के संबंध में इन पर विचार करना है और बताना है कि इसमें से कौन सी स्थिति जो है वो इसके लिए सत्य मानी जाएगी। अस्सी वाला देख लीजिए, पहले प्रश्न को ढंग से देखिए, ये देख लिया। अब इसके बाद जरा विकल्प देखिए, ये दोनों को पॉज करके आप मैच करा लीजिएगा। देखिए ये दोनों, इसमें से सही कौन सा होगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। डी का मतलब ये हुआ कि पहला और पांचवा यही दोनों होंगे जो कि सत्य है। पांचवा सही है समुद्र तल तंत्र का ऊपरी अपसरण, और पहला सही है जिसमें कहा गया है कि बृहद समुद्री सतह जहां तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा हो। देखिए उष्णकटिबंधीय जो चक्रवात होते हैं, इसका पहला पांचवा सही था। इसके लिए कुछ आदर्श कंडीशन होती है, आइडियल कंडीशन होती है। तो इसमें यह कहा जाता है कि बृहद समुद्री सतह जहां तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान का हो और कॉरियोलिस बल यहाँ पर उपस्थित हो, न कि अनुपस्थित हो, इसीलिए दूसरा गलत है। इसके बाद ऊर्ध्वाधर पवनें जो है इनकी गति में अंतर का कम होना ये आवश्यक है, और यहाँ दिया है कि अंतर का अधिक होना, उल्टा दे दिया है। कमजोर निम्न दाब क्षेत्र तथा निम्न स्तरीय चक्रवाती परिसंचरण का होना, अब यहाँ पे उसी का उल्टा दिया है, तो रिवर्स सब कुछ दिया हुआ है। इसमें सिर्फ पहला और पांचवा जो है वो फिट बैठता है, इसीलिए हमने डी को चुना है। इसके बाद 81 को देखिए, उष्णकटिबंधीय और बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के मध्य अंतरों को निम्नलिखित कथनों के आधार पर स्पष्ट कीजिए, यानी विचार करके आपको बताना है। तो बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में जहां स्पष्ट रूप से वाताग्र तंत्र की उपस्थिति होती है, वहीं पर उष्णकटिबंधीय चक्रवात में इसका अभाव होता है। बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवात छोटे क्षेत्रफल पर फैले होते हैं और इनकी उत्पत्ति उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के भिन्न केवल समुद्रों में होती है। बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में पवनों का वेग अपेक्षाकृत तीव्र और विनाशकारी होता है, जबकि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में ऐसा नहीं होता है। बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में पश्चिम से पूर्व की ओर तथा उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में पूर्व से पश्चिम की ओर चलने की प्रवृत्ति पाई जाती है। ये कुल चार स्टेटमेंट हैं टोटल, इन्हें आपने ध्यानपूर्वक देखा और उसके बाद ये विकल्प हैं, इसमें दिया हुआ है, तो आप देख लीजिए सत्य कौन सा है। ये प्रश्न है आपका, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब ये है कि इसमें पहला और चौथा वो सत्य है, पहला सही है और चौथा सही है। चौथा वाला बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में पश्चिम से पूर्व की ओर तथा उष्णकटिबंधीय चक्रवातों में पूर्व से पश्चिम की ओर चलने की प्रवृत्ति होती है, ये वाला सत्य है और पहला वाला सही है। लेकिन दूसरा चौथा, दूसरा और तीसरा जो है वो गलत है। कैसे गलत है? जो बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं ये विस्तृत क्षेत्रफल पर फैले रहते हैं और इनकी जो उत्पत्ति है ये जल और स्थल दोनों में होती है, जबकि उष्णकटिबंधीय चक्रवात केवल समुद्रों में उत्पन्न होते हैं और स्थलीय भागों में पहुंचने तक ये नष्ट हो जाते हैं, ये भी बात है। इसके अलावा जो बहिर्उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात की अपेक्षा विस्तृत क्षेत्र को प्रभावित करते हैं। ये कुछ चीजें इसमें शामिल हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला और चौथा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82, 82 में यह कहा गया है कि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो चक्रवातों को और अधिक विध्वंसक बनाने वाली ऊर्जा संघनन प्रक्रिया के द्वारा ऊंचे कपासी स्तरीय मेघों से प्राप्त होती है। स्थल पर पहुंचकर आर्द्रता की आपूर्ति रुक जाती है और ये क्षीण होकर समाप्त हो जाते हैं। ये चक्रवात जो प्रायः बीस अंश उत्तरी अक्षांश से गुजरते हैं, इनकी दिशा अनिश्चित और अधिक विध्वंसकारी होती है, मतलब नुकसानदेह होती है। चक्रवात का केंद्रीय जो क्षेत्र होता है वो शांत होता है, जिसे कि अक्ष कहा जाता है, और इस केंद्र का या चक्षु कहा जाता है, दोनों चीजें हैं। तो चक्रवात की आंख सामान्य तौर पे हम कहते हैं, और इस क्षेत्र में पवनों का अवतलन होता है। ये कुछ चीजें इसमें कही गई, तो आप जरा देखकर बताइए कि उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के बारे में इसमें से सत्य क्या है।
82 82 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। सभी सही है, जितने दिए हैं सब के सब ठीक हैं, इसलिए इसमें ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सब कुछ सत्य है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83, उष्णकटिबंधीय चक्रवात और उनका क्षेत्र दिया है। तो चक्रवात है, हरिकेन है, टाइफून है और विली विली है। चक्रवात हिंद महासागर, हरिकेन ये प्रशांत और दक्षिणी चीन, टाइफून अटलांटिक और विली विली ऑस्ट्रेलिया। कौन सा सत्य है देख, इसको देखकर आपको बताना है। इसमें विकल्प भी दिया हुआ है, इसे देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। पहला और चौथा जो है वो सत्य है, चक्रवात और विली विली, लेकिन हरिकेन और टाइफून जो है वो गलत दिया है, इसका डी हो जाएगा। सही क्या है? चक्रवात हिंद महासागर, टाइफून जो है वो प्रशांत और दक्षिणी चीन हो जाएगा, हरिकेन जो है वो अटलांटिक हो जाएगा, यहाँ पे उल्टा दिया था, और विली विली ऑस्ट्रेलिया होगा, वो जग जाहिर बात है। इसके बाद 84 को देखते हैं। 84 में कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। टॉर्नेडो और तड़ित झंझा लंबे समय के लिए आक्रामक होते हैं। तड़ित झंझा उष्ण आर्द्र दिनों में प्रबल संवहन के कारण उत्पन्न होते हैं। तड़ित झंझा एक पूर्ण विकसित कपासी मेघ है जो कि गरज और बिजली उत्पन्न करते हैं। वायु का आक्रामक रूप से हाथी की सूंड की तरह, हाथी का सूंड देखा है, हमेशा हिलता रहता है, तो यह गरज और बिजली को उत्पन्न करने का काम करता है। और सर्पिल अवरोहण की घटना ये जो है ये टार्नेडो कहलाती है। हाथी की सूंड की तरह सर्पिल अवरोहण इस प्रकार से, ठीक है, ये घटना जो है ये टार्नेडो कहलाती है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से चार कथन जो है इसमें से गलत कौन सा है, असत्य की पहचान करनी। बी वाला जो है इसका सही होना चाहिए, मतलब पहला और तीसरा ये दोनों क्या है, ये गलत है। दूसरा और चौथा सही। तड़ित झंझा अल्प समय के लिए होता है और अपेक्षाकृत कम क्षेत्रफल तक होता है, लेकिन आक्रामक होता है। और तड़ित झंझा उष्ण आर्द्र दिनों में प्रबल संवहन के कारण उत्पन्न होता है और एक पूर्ण विकसित कपासी वर्षा मेघ है, मतलब ये तड़ित झंझा जो होता है जो कि गरज और बिजली उत्पन्न करता है। तड़ित का मतलब होता है कड़कड़ाहट के साथ जो बिजली चमकती है, और झंझा मतलब झंझावात होता है, तो इन दोनों से मिलकर बना हुआ है, दोनों की स्थिति होती है कंबाइंड। जब बादल अधिक ऊंचाई तक चले जाते हैं तो वहां पर तापमान शून्य से कम रहता है और इससे ओले बनते हैं और ओलावृष्टि होती है। तो ये सब कुछ बातें हैं और इसलिए इसमें जो पहला और तीसरा है वही गलत है और उसी को हम चुनते हैं। इसके बाद 85, 85 में कहा गया है कि तड़ित झंझा से संबंधित कुछ कथन दिए हैं, उन पर विचार कीजिए। ये सामान्यतः निम्न अक्षांशों में उत्पन्न होते हैं। वायुमंडलीय ऊर्जा वितरण के परिणाम स्वरूप इन तूफानों में गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा और ताप ऊर्जा में परिवर्तन हो जाता है। मतलब गतिज ऊर्जा जो है वो स्थितिज ऊर्जा और ताप में बदल जाती है, ऐसे कहा गया है। और ये वायुमंडल में अस्थिरता को जन्म देते हैं। समुद्र पर टॉर्नेडो को जलस्तंभ कहा जाता है। तो जरा बताइए इसमें से गलत कौन सा है, इसे आपने देखा तो इसका जो गलत उत्तर है वो आपका पहला, दूसरा और तीसरा है, अर्थात इसका डी वाला, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों ही गलत है। असत्य की पहचान करनी थी। भयानक तड़ित झंझा जो है ये कभी-कभी वायु आक्रामक रूप से हाथी की सूंड की तरह सर्पिल अवरोहण करती है इसमें, और केंद्र पर अत्यंत कम वायु दाब होता है और यह व्यापक रूप से भयंकर विनाशकारी होते हैं और यह जो परिघटना होती है इसको टॉर्नेडो कहा जाता है। टॉर्नेडो सामान्यतः मध्य अक्षांशों में उत्पन्न होते हैं और समुद्र पर टॉर्नेडो को जलस्तंभ कहा जाता है। तो चौथा वाला इसीलिए सही है, लेकिन बाकी तीनों गलत हैं। आक्रामक तूफान जो वायुमंडलीय ऊर्जा वितरण है उसमें भिन्नता व्यवस्थित होने की एक प्रक्रिया के तौर पे देखा जाता है या अभिव्यक्ति है। इन तूफानों में स्थितिज ऊर्जा और ताप जो है ये गतिज ऊर्जा में बदलता है, तो यहाँ उल्टा दे दिया है, इसीलिए ये सब गलत हो गए। इसका जो चौथा है सिर्फ वही सही है और इसीलिए हमने डी को चुना है। इसके बाद 86 को देखते हैं। 86 में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हवा द्वारा जलवाष्प को ग्रहण करने की जो क्षमता होती है वो पूरी तरह से दाब पर निर्भर करती है। निरपेक्ष आर्द्रता पृथ्वी की सतह पर अलग-अलग स्थानों से अलग-अलग नहीं की जा सकती और हवा द्वारा दिए गए या हवा के दिए गए प्रतिदर्श में जिस तापमान पर संतृप्तता आती है उसे ओसांक कहा जाता है।
तो आप बताइए इसमें से गलत कौन सा है? ये पूरा प्रश्न आपका है, नीचे विकल्प दिखाई दे रहा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है 86 का वो ए हो जाएगा। पहला और दूसरा ये असत्य है, पहला असत्य है और दूसरा असत्य है, तीसरा सही है। कैसे? तो देखिए इसमें अगर ध्यान से देखा जाए तो वायु के द्वारा जो जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता होती है वो उसके तापमान पर निर्भर करती है और निरपेक्ष आर्द्रता पृथ्वी की सतह पर विभिन्न स्थानों पर अलग अलग होती है। तो ये दोनों चीज़ें हैं। अब यहाँ पे कहा गया कहा गया है कि अलग नहीं होती है, तो इसीलिए दोनों गलत हो जाते हैं और हमें गलत की ही तलाश थी। इसके बाद 87 इसमें कहा जा रहा है कि तापमान में वृद्धि के साथ हवा को जल में अवशोषित, हवा में जल को अवशोषित करने की क्षमता घट जाती है। ऊष्मा का अवशोषण ही संघनन के कारण होते हैं। और उसके बाद ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें ठोस सीधे द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। तो असत्य की तलाश आपको करनी है, तो ऊपर वाला पहले छांट लीजिए, ये पहले ही असत्य है। तापमान में वृद्धि जब होती है तो हवा में जल अवशोषित करने की क्षमता बढ़ जाती है या घट जाती है, इसे सोचकर बताइएगा। इसमें सही कौन सा है पहले देख लीजिए। सही एक भी नहीं, तीनों ही स्टेटमेंट जो है तीनों में दोष है। ये वाला तो गलत है ही है, यहाँ पर अवशोषित करने की क्षमता बढ़ती है और ऊष्मा का अवशोषण ही संघनन के कारण होते हैं, या मतलब अवशोषण जो है वो संघनन के कारण होता है, ऐसा दिया हुआ है, ये भी गलत है। और ऊर्ध्वपातन में क्या होता है, ठोस से सीधे गैस जैसे कपूर की टिकिया हवा में घुल जाती है, तो ये ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया है, सब्लिमेशन। तो तीनों ही गलत है, इसका डी हो जाएगा। इसके बाद चलते हैं आगे अगले प्रश्न की ओर। 88 संघनन तब होता है जब यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है, वायु का आयतन नियत हो और तापमान ओसांक तक गिर जाए, वायु का आयतन और तापमान दोनों बढ़ जाए, वाष्पीकरण के द्वारा वायु में और अधिक जलवाष्प प्रविष्ट हो जाए। कौन सा सत्य है जरा बताइए। 88 इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब यहाँ पर पहला और तीसरा ये सत्य है, लेकिन जो बीच वाला है वो गलत है। वायु का आयतन तथा तापमान दोनों ही कम हो जाए, ना कि दोनों बढ़ जाए। इसके बाद 89, 89 में ये कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जब आर्द्रता ठोस वस्तुओं की सतहों पर पानी की बूंदों के रूप में जमा होती है तो इसे तुषार कहा जाता है। और ओस के बनने के लिए आवश्यक है कि ओसांक जमाव बिंदु के नीचे हो। कोहरे में कुहासे की अपेक्षा नमी ज़्यादा होती है। ये कुछ चीज़ें हैं, आपको बताना ही है कि सत्य कौन सा है। 89 आप देख रहे हैं। डी वाला इसका होगा, इसमें से कोई भी जो है वो सत्य नहीं है, सब के सब जो है वो झूठ बोल रहे हैं। डी इसका हो जाएगा। तुषार जो है वो ठंडी सतहों पर बनता है जब संघनन तापमान के जमाव बिंदु से नीचे यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर, मतलब उससे कम हो जाता है, ये स्थिति होती है। और जब आर्द्रता धरातल के ऊपर हवा में संघनन केंद्रकों पर संघनित नहीं होती है तो ठोस वस्तु जैसे कि पत्थर, घास, पौधे की पत्तियां, इनकी ठंडी सतहों पर पानी की बूंद के रूप में जमा होने लगती है और इसी को ओस कहा जाता है। ओस बनने के लिए जरूरी यह है कि ओसांक जमाव बिंदु से ऊपर हो, न कि नीचे, तो इसका डी हो जाएगा। इसके बाद 90, 90 में यह कहा गया है कि बादलों से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो वर्षा मेघ काफी अधिक ऊंचाई पर निर्मित होते हैं, स्तरीय मेघ आकाश में कुछ बड़े भाग पर फैले होते हैं, वर्षा मेघ छोटे जलवाष्प की आकृति विहीन संतति होते हैं। तो ये जो चीजें दी हुई हैं इसमें से सत्य कौन सा है आपको तलाशना है। नीचे विकल्प आपको दिया हुआ है और ऊपर स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसमें से देखकर बताइए। 90, तो 90 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका बी हो जाएगा। बी नीचे दिख रहा है, ये दूसरा और तीसरा सत्य बताना था, यही दोनों सही है, ऊपर वाला गलत है। जो वर्षा मेघ होते हैं उनके बारे में अगर देखा जाए तो ये पृथ्वी की सतह के नज़दीक बनते हैं, ना कि काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई पर, बाकी सब सही। 91 को देखते हैं। 91 में ये कहा जा रहा है कि बादलों से संबंधित कुछ कथन है, उन पर विचार कीजिए। पक्षाभ मेघ पतले और बिखरे सफेद रंग के मेघ होते हैं। कपासी मेघ रुई के समान और छितरे हुए बिखरे देखे जा सकते हैं। स्तरीय मेघ सामान्यतः या तो ऊर्जा के ह्रास या अलग अलग स्थानों पर तापमानों के हवा के आपस में मिश्रित होने से बनते हैं, तापमानों पर हवा के आपस में मिक्स होने से बनते हैं और वर्षा में घने और सूर्य की किरणों के लिए अपारदर्शी होते हैं। ये कुछ कथन है, सत्य की तलाश आपको करनी है। तो देखिए 91 का जो डी है वो सही होना चाहिए। जितनी भी चीज़ें कही हैं बादलों के बारे में वो सब सही दिखाई देती हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, इसमें कोई खोट नहीं है। इसके बाद 92, 92 में कहा गया है कि वर्षा के वितरण के संबंध में चार स्टेटमेंट दिए हैं, उन पर जरा विचार करके बताइए कि सही क्या है। 92 में यहाँ पर पहला वाला स्टेटमेंट है कि विषुवतीय पट्टी जो होती है वो शीतोष्ण क्षेत्रों में या प्रदेशों में पश्चिमी तटीय किनारों के पास जो पर्वत होते हैं उनकी वायु की ढलान पर मानसून वाले क्षेत्रों के तटीय भागों में वर्षा की अधिक मात्रा में होती है। महाद्वीपों के आंतरिक भागों में प्रतिवर्ष 100 से 200 सेंटीमीटर की वर्षा होती है। महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा ज़्यादा होती है और उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के केंद्रीय भाग तथा शीतोष्ण क्षेत्रों के पूर्वी और भीतरी भागों में वर्षा की मात्रा 50 से 100 सेंटीमीटर प्रतिवर्ष की होती है। ये कुछ चीज़ें हैं। कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है। नीचे विकल्प आप देख रहे हैं और ये पूरा प्रश्न का ढांचा है, जरा बताइए। तो इसमें देखिए 92 का जो स्टेटमेंट है इसके पहले, दूसरे और चौथे, इन कथनों को ध्यान से देखिए, ये सही है, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। पहला, दूसरा और चौथा, लेकिन तीसरे वाले को ध्यान से देखिएगा। इसमें कहा है कि महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा ज़्यादा होती है। महाद्वीपों के तटीय क्षेत्रों में वर्षा की मात्रा न तो ज़्यादा होती है न कम होती है, मध्यम होती है, बाकी सब सही है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पहला, दूसरा और चौथा, अर्थात इसका डी हो जाएगा। इसके बाद 93, यहाँ पर कोपेन का जो जलवायु समूह निर्धारण है उसके हिसाब से छह प्रमुख जलवायु समूह है ऐसा कहा जा रहा है। कोपेन वर्गीकरण में वर्षा और तापमान के मध्यमान वार्षिक और मध्यमान आंकड़ों को, मासिक आंकड़ों को शामिल किया गया है। तो कोपेन का जलवायु वर्गीकरण जो है उसके बारे में ये प्रश्न है, जरा बताइए सत्य क्या है। 93, 93 का करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब ये है कि उपर्युक्त में से कोई नहीं, दोनों के दोनों गलत हैं। कोपेन जो है वो पांच भागों में जलवायु समूहों को बांटे थे और उसमें से चार जो थे वो तापमान पर और एक वर्षण पर आधारित था, मतलब एक वर्षण पर और एक जो चार है वो तापमान पर आधारित थे। यहाँ छह दिया है, ठीक है। तो इसमें जितनी भी चीज़ें हैं वो सही नहीं है और इसीलिए डी को हमने चुना। इसके बाद 94 को देखते हैं। यहाँ समूह और लक्षण दिया है, तो ए शुष्क जलवायु को प्रदर्शित करता है, बी जो है वो गर्म शीतोष्ण, सी जो है वो उष्णकटिबंधीय और डी जो है वो शीतल हिमवन जलवायु को। अब इसमें से बताइए सुमेलित कौन सा है? 94 डी हो जाएगा, केवल चौथा जो है वो सुमेलित है, बाकी जो है वो सबके सब क्या है यहाँ पर असुमेलित है। मतलब अगर देखा जाए तो ए जो है वो उष्णकटिबंधीय जलवायु को प्रदर्शित करता है, बी जो है वो शुष्क जलवायु को प्रदर्शित करता है और सी वाला जो है ये शीतोष्ण जलवायु को प्रदर्शित करता है। और उसी प्रकार से अगर देखा जाए तो डी वाला जो है ये सही था पहले भी, मतलब डी ही एकमात्र इसमें सही है। डी का मतलब समझ रहे हैं, केवल चौथा, जिसमें कहा गया है कि शीतल हिमवन जलवायु, यही वाला सही था और बाकी सब गलत है। इसके बाद चलते हैं 95 की ओर। 95 में कहा गया है कि उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु के संबंध में कुछ कथन दिए हैं। पहले वाले में कहा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु विषुवत वृत्त के निकट जैसे कि अमेजन बेसिन, पश्चिमी विषुवतीय अफ्रीका आदि स्थानों पर पाई जाती है। वर्षा मुख्यतः जून जुलाई के महीनों में होती है। वार्षिक तापांतर उच्च होता है और उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन इस जलवायु के प्रमुख वन होते हैं। कौन सा सत्य है जरा बताइए। 95 इसका ए हो जाएगा। ए का मतलब क्या है? केवल पहला, यही जो है एकमात्र सत्य है, बाकी सब तो क्या है इसमें गलत है। सही बात यह है कि वर्षा जो है वो प्रत्येक माह जो है दोपहर, प्रत्येक माह में दोपहर के बाद गरज और बौछारों के साथ प्रचुर मात्रा में होती है।
यहाँ कहा है कि जून जुलाई के महीनों में होती है। उष्णकटिबंधीय जो विषुवत रेखीय क्षेत्र है उसकी बात हो रही है। ग्यारह, दस ग्यारह बजते बजते बादल घेर लेते हैं और पूरा जमकर बारिश होती है, लगभग रोज की बात। और इस जलवायु में सघन वितान और व्यापक जैव विविधता वाले उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। और तापमान जो यहाँ पर होता है वो हमेशा ऊंचा ही रहता है और तापांतर नगण्य होता है, मतलब तापमान हमेशा ज़्यादा ही रहता है। ये कुछ चीज़ें। इसके बाद 96, 96 में कहा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय आर्द्र और शुष्क जलवायु यानी ए डब्ल्यू से संबंधित कुछ कथन है। पहले वाले में ये कहा गया कि उष्णकटिबंधीय आर्द्र और शुष्क जलवायु ये ए एफ प्रकार के जलवायु के तौर पे केवल उत्तर में पाई जाती है। आर्द्र ऋतु लंबी, शुष्क ऋतु छोटी और कम शुष्कता के साथ इस जलवायु की प्रमुख विशेषता है। शुष्क ऋतु में जो दैनिक तापांतर होता है वो सर्वाधिक होता है और इस जलवायु में पर्णपाती वन पाए जाते हैं। ये कुछ चीजें दी हुई हैं, तो बताइए इसमें से कौन सा होगा, सत्य बताना है। प्रश्न आप देख रहे हैं, इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि तीसरा और चौथा इसमें सही है, तीसरा चौथा सही है, पहला दूसरा गलत है, ये दोनों ही गलत हैं। कैसे? उष्णकटिबंधीय आर्द्र और शुष्क जलवायु एएफ प्रकार के जलवायु क्षेत्रों में उत्तर और दक्षिण में पाई जाती है। यहाँ कहा है कि केवल उत्तर में पाई जाती है। और इस जलवायु में वार्षिक वर्षा जो है वो अपेक्षाकृत काफी कम होती है, ये कहा गया है। इसके साथ साथ आर्द्र ऋतु जो है वो छोटी और शुष्क ऋतु जो है वो भीषण और लंबी होती है। यहाँ पर उल्टा दिया है, तो पहला दूसरा गलत है, तीसरा चौथा सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 97, शुष्क जलवायु बी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह जलवायु विषुवत वृत्त से 15 से 60 अंश उत्तर और दक्षिणी अक्षांशों के बीच में एक बड़े भाग में फैली होती है। इस जलवायु में आर्द्र ऋतु लंबी और ग्रीष्म ऋतु छोटी होती है तथा कम सूखा के साथ पाई जाती है। ठंडी धाराओं की सीमा पर लगने वाले तटीय मरुस्थलों में कोहरा एक आम बात है, मतलब कोहरे का होना एक आम बात है। और इस जलवायु में वार्षिक और दैनिक तापांतर भी बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो सत्य क्या है जरा बताना, बताइएगा इसमें से। ये पूरा प्रश्न है आपका, इसे देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। 97 का जो करेक्ट आंसर है वो डी होगा। ये चारों ही सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। ध्यान से अगर देखिए तो इसमें गलती कहीं भी नहीं, इसका डी होगा, सभी सही। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 98, 98 में ये कहा गया है कि भूमध्य सागरीय जलवायु यानी सीएस, इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। शुष्क सर्दियां तथा वर्षायुक्त गर्मियां इस जलवायु की प्रमुख विशेषता है। इस जलवायु में वार्षिक वर्षा 100 सेंटीमीटर से ज्यादा होती है। मध्य कैलिफोर्निया, मध्य चिली और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्वी और दक्षिण पश्चिमी तट इसके उदाहरण हैं। तो आपको बताना यह है कि सत्य कौन सा कथन है इसमें से, देख लीजिए। 98, 98 का सी हो जाएगा, केवल तीसरा ही इसमें सच है एकमात्र, और बाकी जितने हैं वो क्या है, गलत है। ये जो क्षेत्र होते हैं ये ग्रीष्म ऋतु में उपोष्ण कटिबंधीय और शीत ऋतु में पछुआ पवनों के प्रभाव में होते हैं और उष्ण और शुष्क गर्मियां तथा मृदु और वर्षायुक्त जो सर्दियां हैं ये इस जलवायु की विशेषता होती है। वार्षिक वर्षा करीब 35 से लेकर 90 सेंटीमीटर के बीच में होती है। मध्य कैलिफोर्निया, मध्य चिली, ऑस्ट्रेलिया का दक्षिण पूर्वी जो क्षेत्र है या दक्षिण पश्चिमी जो तट होता है, ये सब उसके उदाहरण है। तो इसमें तीसरा वाला होगा। इसके बाद चलते हैं आगे 99, आर्द्र उष्ण कटिबंधीय या उपोष्ण कटिबंधीय जो जलवायु है इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यह जलवायु उपोष्ण कटिबंधीय अक्षांशों में महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में पाई जाती है। इसमें वायु राशियां प्रायः स्थिर रहती हैं तथा पूरे वर्ष वर्षा के लिए उत्तरदायी नहीं होती हैं। ग्रीष्म ऋतु में तड़ित झंझा और शीत ऋतु में वाताग्री वर्षण ये सामान्य विशेषता होती है। दैनिक तापांतर बहुत ज्यादा होता है, इस प्रकार से दिया हुआ है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से सत्य कौन सा है। ये विकल्प है और ये आपका प्रश्न है। पॉज करके स्क्रीन को आप विकल्प भी देख सकते हैं और जो प्रश्न है उसे भी देख सकते हैं। देखिए, बताइए।
तो 99 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी हो जाएगा। सी का मतलब ये है, सी इसमें अगर आप देखिए चारों विकल्पों को तो जो सी वाला है इसमें बताया जा रहा है कि सिर्फ तीसरा सही है। इसमें तीसरे वाले स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि ग्रीष्म ऋतु में तड़ित झंझा और शीत ऋतु में वाताग्री वर्षण ये सामान्य विशेषता है। सही बात है। असल में हम लोग बात कर रहे हैं आर्द्र उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु की, तो वहां के लिए विशेषता होती है, तीसरा ही सही है और सब गलत है। आर्द्र उपोष्ण कटिबंधीय जो जलवायु होती है वो उपोष्ण कटिबंधीय अक्षांशों में महाद्वीप के पूर्वी हिस्सों में पाई जाती है और इस प्रदेश में वायुराशियां प्रायः अस्थिर रहती हैं और पूरे वर्ष वर्षा होती है। यह जो जलवायु होती है ये पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, दक्षिणी पूर्वी चीन, दक्षिणी जापान, उत्तर पूर्वी अर्जेंटीना, तटीय दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट यहाँ पर पाई जाती है। और औसत वार्षिक वर्षा 75 से 150 सेंटीमीटर के बीच में होती है। यहाँ पर जो वर्षा का स्तर दिया है उसमें ये कहा गया है। और उसके साथ साथ दैनिक तापांतर जो है वो बहुत कम होता है, जबकि यहाँ दिया था कि बहुत ज़्यादा होता है। तो सिर्फ इसमें तीसरा ही सही है और इसीलिए हमने सी को चुना है। इसके बाद 100 तो शीत हिमवन जलवायु, ये जो डी वाली है, इसके बारे में कुछ कथन दिए हैं, उस पर विचार करना है आपको। यह जलवायु उत्तरी गोलार्ध में 40 से 70 अंश जो अक्षांश हैं उनके बीच में पाई जाती है। यूरोप और एशिया, इसके अलावा उत्तर अमेरिका के विस्तृत क्षेत्र, और इसमें जाड़े, ठंडे और आर्द्र युक्त जो तुषार हैं इनसे मुक्त ऋतुएं लंबी होती हैं। इसके बाद शुष्क जाड़ों में जो ठंडी जलवायु होती है वो प्रतिचक्रवात का स्पष्ट विकास करती है और इसका कमजोर पड़ना मानसून जैसी जो दशाएं होती हैं उनको उत्पन्न करता है। तो आपको बताना ही है कि गलत कौन सा है, इसमें से कौन सा कथन असत्य है उसकी पहचान आपको करनी है। यहाँ पर पूरा प्रश्न का ढांचा आपको दिख रहा है, देख लीजिए। तो 100 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि सिर्फ इसमें दूसरा ही जो कथन है वो असत्य है। जाड़े, ठंडे और आर्द्र युक्त तथा तुषार मुक्त ऋतुएं लंबी होती हैं, ये जो चीजें हैं ये गलत है। आर्द्र जाड़ों से युक्त जो ठंडी जलवायु है उसमें जाड़े ठंडे और बर्फीले होते हैं। तुषार मुक्त ऋतुएं छोटी होती हैं। यहाँ कहा है कि वो छोटे जो तुषार मुक्त ऋतुएं होती हैं वो लंबी होती हैं, जबकि तुषार मुक्त ऋतुएं छोटी होती हैं, वार्षिक तापांतर ज़्यादा होता है। तो दूसरा वाला इसमें सिर्फ गलत है, इसलिए हमने सी को चुना है। इसके बाद 101, कहानी अभी खत्म नहीं हुई है, अभी पिक्चर बहुत लंबी है। तो ध्रुवीय जलवायु ई से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। टुंड्रा जलवायु में काई, लाइकेन, पुष्पी पादप जैसी वनस्पतियां पाई जाती हैं। टुंड्रा प्रदेशों में रात की अवधि लंबी होती है। हिमटोप जलवायु यानी ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर अधिक मात्रा में वर्षा प्राप्त होती है। तो आपको ये बताना है कि असत्य कौन सा है, इसमें से कौन सा कथन असत्य है उसकी तलाश करनी है, जरा देख लीजिए। तो इसका जो बी वाला है वो सत्य हो जाएगा। बी का मतलब ये हुआ, इसमें ध्यान से देखिए, बी का मतलब ये है कि दूसरा और तीसरा ये आपके असत्य हैं, यही दोनों गलत हैं। कैसे? तो टुंड्रा जलवायु का नाम काई लाइकॉन या लाइकेन उसे कहा जाता है। लाइकेन तथा पुष्पी पादपों जैसे जो छोटे वनस्पति के प्रकार हैं उनके आधार पर रखा गया है और यह स्थायी तुषार का प्रदेश होता है जिसमें कि अधोभूमि स्थायी रूप से जमी रहती है और लघुवर्धन काल जलक्रांति जैसी जो छोटी वनस्पतियां हैं उन्हीं का पोषण कर पाते हैं। ग्रीष्म ऋतु में टुंड्रा प्रदेशों में दिन के प्रकाश की अवधि लंबी होती है और हिमटोप जलवायु जो है वो ग्रीनलैंड अंटार्कटिका के आंतरिक भागों में पाई जाती है, आंतरिक भागों में पाई जाती है और गर्मियों में भी तापमान जो है वो हिमांक के नीचे रहता है और वर्षा जो है यहाँ कम रहती है। तापमान ज़्यादा रहेगा तभी वर्षा रहेगी, क्योंकि जलवाष्प तभी बनेगी और बादल बनेंगे और अधिक दबाव का क्षेत्र रहेगा तो बारिश नहीं हो पाएगी, ये बात है। तो इसमें सही आपका कौन सा है? सिर्फ बी वाला, यानी दूसरा और तीसरा।
ये सही नहीं है, इस प्रश्न के हिसाब से गलत है। सही कौन सा है? सिर्फ पहला वाला, तो इसका बी उत्तर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 102, इसमें जलवायु परिवर्तन के कारणों पर आपको विचार करना है। तो जलवायु पर सौर कलंकों की संख्या का प्रभाव, ज्वालामुखी, ग्रीन हाउस गैसों की सांद्रता, इसमें से कौन सा सत्य नहीं है वो आपको तलाशना है, देखकर बताइए। तो 102 का जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब यह है कि इसमें से कोई भी सत्य नहीं है। सत्य क्या है? तो सौर कलंक जो है वो सूर्य पर बनने वाले काले धब्बे होते हैं, ठीक है। सौर कलंकों के बारे में यही चीज़ है और यह एक चक्रीय ढंग से घट-, घटते बढ़ते रहते हैं, मतलब इनके आकार में कमी और अधिकाई आती रहती है। सौर कलंकों की संख्या बढ़ने पर मौसम ठंडा और आर्द्र हो जाता है और तूफानों की संख्या बढ़ जाती है। सौर कलंकों की संख्या घटने पर उष्ण और शुष्क दशाएं पैदा होती हैं। और ज्वालामुखी उद्भेदन जो है वायुमंडल में बड़ी मात्रा में एरोसॉल को फेंक देता है और ऐसे में एरोसॉल जो है वो लंबे समय तक वायुमंडल में विद्यमान रहते हैं और सौरिक विकिरण को कम कर देते हैं। तो ये विकिरण को कम करने का काम करता है। इसके अलावा ग्रीन हाउस गैसों की जो सांद्रता होती है यह भी भूमंडलीय ऊष्मन का कारण बनती है। तो इसमें से कोई भी जो है, कथन है वो असत्य नहीं है, इस प्रकार से हमने देखा। इसके बाद चलते हैं आगे, मतलब इन तीनों का असर पड़ता है। इसके बाद 103 में ये कहा गया है, तीन स्टेटमेंट इसमें भी है, कौन सा सत्य है बताइए। समताप मंडल में ग्रीन हाउस गैसों को सोखने के लिए ओजोन परत प्रभावी होती है। निर्वनीकरण ग्रीन हाउस प्रभाव को बढ़ावा देता है। जलवाष्प एक ग्रीन हाउस गैस है। तीनों सत्य है, तीनों असत्य है, कौन सा है बताइए इसमें से। तो समताप मंडल में ग्रीन हाउस गैसों को सोच-, सोखने के लिए ओजोन परत प्रभावी होती है, हालांकि उसका जो कुछ हिस्सा होता है वो क्षोभ मंडल की अपर लेयर में होता है और बाकी हिस्सा समताप मंडल की जो लोअर लेयर होती है वहां पर होता है। तो सही बात है, समताप मंडल में मुख्य रूप से पाई जाती है, ये तीनों ही सही। तो इसका कौन सा हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा, यानी पहला, दूसरा और तीसरा। लेकिन जरा रुकिए, यहाँ पर देखिए ये कहा है कि ग्रीन हाउस गैसों को सोखने में ओजोन परत जो है वो प्रभावी होती है। ओजोन परत का काम ग्रीन हाउस गैसों को सोखना नहीं होता है, बल्कि सूर्य की पराबैंगनी किरणों को सोखना होता है। तो यहाँ पर पहला वाला इसीलिए गलत है, थोड़ा सा बारीकी से पढ़ने की आवश्यकता होती है। सिर्फ दूसरा तीसरा इसमें सही है, तो बी वाला हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर पराबैंगनी रेडिएशन की बात नहीं की जा रही है, ग्रीन हाउस गैस है, इसलिए पहला वाला गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं, 104 नंबर का जो प्रश्न है उसको देखिए। वैसे समताप मंडल में जो ओजोन पाई जाती है वहां पर जब वो अल्ट्रावायलेट रेस को अपने अंदर एब्जॉर्ब करती है यानी सोख लेती है, तो वहां उस लेयर का तापमान बढ़ जाता है, मतलब उस स्थान पर समताप मंडल में तापमान में वृद्धि हो जाती है सिर्फ ओजोन के कारण। तो जल चक्र से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 104, पृथ्वी पर लगभग 90% महासागर का जो जल है वही पाया जाता है, मतलब महासागरीय जल पाया जाता है। जल एक जल, चक्रीय संसाधन है, मतलब चक्रीय प्रक्रिया इसकी होती है। धरातल पर गिरने वाले जल का लगभग 59% भाग वायुमंडल में चला जाता है। तो बताइए इसमें सत्य कौन सा है? 104, इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा और तीसरा ये क्या है, सत्य है, लेकिन पहला वाला जो है वो गलत है। इकहत्तर प्रतिशत भाग महासागरों में पाया जाता है और शेष जो है वो ताजे जल के रूप में, हिमानियों के रूप में, हिम छत्रिकाओं के रूप में, इसके अलावा भूमिगत जल है, झील है, तमाम चीजें हैं, उनके अंदर पाया जाता है और कुछ जीव जंतुओं के अंदर भी संग्रहित होता है। तो सिर्फ 71% जो है वो महासागरों में होता है, तब भी अच्छा खासा है। इसके बाद नेक्स्ट 105, महाद्वीपीय मग्न तट के बारे में आपको बताना है। तो यह महासागर का सबसे उथला भाग होता है। साइबेरियन शेल्फ सबसे छोटा और चिली के तट का मग्न तट सबसे बड़े मग्न तटों में सम्मिलित होते हैं। ये जीवाश्मी ईंधनों के स्रोत होते हैं। इस प्रकार से दिया हुआ है। उपर्युक्त में से कौन से कथन सत्य हैं आपको बताना है, बताइए। तो 105 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि पहला और तीसरा इसमें सत्य है, लेकिन जो दूसरा वाला साइबेरियन शेल्फ के बारे में दिया है वो सत्य नहीं है। कैसे? तो इसलिए ये सत्य नहीं है क्योंकि इसमें अगर देखा जाए तो कुछ जो सीमांत शेल्फ होते हैं, मतलब सीमाएँ होती हैं या सीमांत होते हैं, उनके पास शेल्फ नहीं होते हैं और ये अत्यंत संकीर्ण होते हैं, जैसे कि चिली के तट, इसके अलावा सुमात्रा का पश्चिमी तट है। इसके विपरीत आर्कटिक महासागर में जो साइबेरियन शेल्फ है यह विश्व में सबसे बड़ा है और इसमें यह कहा गया है कि साइबेरियन शेल्फ सबसे छोटा है, तो यहीं पर यह कथन गलत हो जाता है, बाकी सब इसमें सही है और कोई गल, इसमें गड़बड़ी नहीं है। पहला, पहला और तीसरा पहले से ही सही था। इसके बाद चलते हैं आगे 106 महाद्वीपीय मग्न ढाल के बारे में कुछ कथन दिए हैं। तो महाद्वीपीय ढाल जो है ये महासागरीय बेसिनों और महाद्वीपीय शेल्फ को जोड़ती है। ढाल की प्रवणता 5 से 20 अंश या डिग्री के बीच में होती है। कैनियन और खाइयों की अनुपस्थिति इस क्षेत्र की प्रमुख विशेषता है। मग्न ढाल की गहराई एक नियत रेखा से कम या अधिक होती है। इस प्रकार से कुछ चीजें दी हुई हैं, तो आपको देखकर ये बताना है कि इसमें से कौन सा असत्य है। 106 देख लीजिए, इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब समझ रहे हैं, इसमें दूसरा, तीसरा और चौथा ये तीनों के तीनों जो है वो एक नंबर के झूठे हैं, सिर्फ इसमें पहला वाला सही है। कैसे? तो इसमें अगर ध्यान से देखिए तो महाद्वीपीय जो ढाल होता है उसकी प्रवणता 2 से 5 डिग्री के बीच की होती है, ये बात ठीक है। और ढाल वाले जो प्रदेश है उनकी गहराई 200 मीटर से लेकर 3000 मीटर के बीच की होती है और इसी प्रदेश में कैनियन और जो खाड़ियां हैं या खाइयां हैं वो दिखाई देती हैं। ढाल का किनारा महाद्वीपों की समाप्ति को इंगित करता है। ये कुछ चीजें हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107 को देखते हैं। इसमें देखिए कहा गया है कि महा, जो महासागरीय गर्त होता है वो महासागरों के सबसे गहरे हिस्से के रूप में देखा जाता है। महासागरीय गर्त भूकंप ज्वालामुखी अक्रियता से संबंधित होता है और सबसे अधिक महासागरीय गर्त अटलांटिक महासागर में स्थित है। गलत कौन सा है ये आपको बताना है। 107 को आप देख रहे हैं, ये पूरा प्रश्न है और ये उसका विकल्प है, कौन सा होगा देख लीजिए। तो 107 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका हो जाएगा बी वाला, दूसरा तीसरा। ये क्या है? ये आपके असत्य है और असत्य की ही तलाश थी। तो असत्य कैसे हो गए दूसरे और तीसरे, और पहला वाला इसमें सही है, इसमें गलत कौन सा है? ये दोनों गलत है और इसी को हमें खोजना था, पहला सही है। देखिए ये जो महासागर है, मतलब महासागर के अंदर पाए जाने वाले ये जो गर्त होते हैं इनके बारे में कहा जाता है ये सबसे गहरे हिस्से होते हैं और गर्त अपेक्षाकृत खड़े किनारों वाले संकीर्ण बेसिन होते हैं। ये सक्रिय ज्वालामुखी और प्रबल भूकंप दोनों से संबंधित होते हैं। यहाँ की स्थितियां स्थिर नहीं होती हैं और इसीलिए ये ज्वालामुखी और भूकंप के मामले में एक्टिव होते हैं। और यहाँ दिया है कि अक्रिय होते हैं तो ये उल्टा दे दिया है। और तीसरे वाले का यहाँ देखें अगर तो सर्वाधिक गर्त जो है वो अटलांटिक में नहीं बल्कि प्रशांत में पाए जाते हैं। वहीं पर मेरियाना ट्रेंच है, ग्यारह, ग्यारह हज़ार चौंतीस मीटर उसकी गहराई है टोटल। तो इस प्रकार का ये सबसे गहरा गर्त वही है और सर्वाधिक वहीं पर पाए जाते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे 108 को देखिए। इसमें निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, नाम और क्षेत्र दिया है तो एम्परर समुद्री टीला, आइसलैंड, कैनियन और प्रवाल द्वीप। एम्परर समुद्री टीला जो है ये अटलांटिक का है, आइसलैंड प्रशांत कटक का है, कैनियन जो है ये कोलोराडो का है और जो प्रवाल द्वीप है ये चीन का है। कौन सा सही है जरा बताइए, देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। डी का मतलब ये है कि पहला, दूसरा और चौथा ये सही है, लेकिन जो कैनियन और कोलोराडो दिया है ये सही नहीं है। ग्रैंड कैनियन जो है ये कोलोराडो का है। यहाँ अगर आप ध्यान से देखें इसमें पहला, दूसरा और चौथा सही है। एम्परर समुद्री टीला ये प्रशांत महासागर का है, ठीक है। इसमें थोड़ा सा उत्तर और जो विकल्प है उनमें दिक्कतें हैं, फिर से इसको देख लीजिए, इसका मैचिंग देख लीजिए, कुल मिलाकर समझ में आ जाएगा। देखिए एम्परर समुद्री टीला ये प्रशांत महासागर का है, आइसलैंड का अटलांटिक कटक है, यहाँ प्रशांत कटक दिया है। ग्रैंड कैनियन जो है ये कोलोराडो का है और एटॉल जो है, मतलब एटॉल का मतलब प्रवाल द्वीप, ये मालद्वीप का है। इस प्रकार से है।
ये इसमें इसका जो सही विकल्प है उसके तौर पे हो सकता है, तो उसके आधार पे आप युग्मों की तलाश कर सकते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे 109 को देखिए। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से कारक महासागरों के तापमान के वितरक को प्रभावित करते हैं या वितरण को प्रभावित करते हैं। अक्षांश है, स्थल और जल का असमान वितरण है, इसके अलावा जो सनातन पवने हैं वो हैं, और महासागरीय धाराएं, इसमें से कौन सा होगा, कौन से कारक जो है वो सत्य हैं। ये पूरा प्रश्न का ढांचा आपको दिखाई दे रहा है। तो 109 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। सब के सब सत्य हैं, इसमें कुछ भी गलत नहीं है। तापमान के वितरण को और महासागर वगैरह का इसमें सभी प्रभावित करते हैं। 110 को देखिए, निम्नलिखित कारणों पर विचार कीजिए। चार इसमें स्टेटमेंट है। तो पहले वाले में कहा जा रहा है कि विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर अक्षांशों में वृद्धि के साथ ही समुद्री सतह का तापमान बढ़ने लगता है। स्थल से बहने वाली पवनें महासागरीय जल के तापमान को बढ़ा देती हैं। उत्तरी गोलार्ध में अवस्थित महासागर दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों की अपेक्षा कम ऊष्मा प्राप्त करते हैं। गल्फ स्ट्रीम या लेब्राडोर की धारा गर्म महासागरीय धाराएं होती हैं। तो असत्य कौन सा है ये आपको बताना है। ये पूरा आपका ढांचा दिखाई दे रहा है और ये आपका प्रश्न है। तो 110 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी मतलब वन टू थ्री फोर, ये सब वन टू थ्री फोर यानी ये चारों ही स्टेटमेंट जो है इसमें असत्य है। सत्य क्या है? तो ध्रुवों की ओर जो प्रवेशी सौर विकिरण है इसकी मात्रा को घटाने के कारण या मात्रा कम होने के कारण महासागरों की सतही जो जल है उसका तापमान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर घटता चला जाता है। और उत्तरी गोलार्ध के महासागर दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों की अपेक्षा स्थलों के बहुत बड़े भाग से जुड़े हैं। इसी मात्रा में इसी कारण इसमें ज़्यादा ऊष्मा होती है। मतलब स्थल जो है वो ज़्यादा ऊष्मा के कारक बन जाते हैं। तो स्थलीय बहुतायत किधर है? उत्तरी गोलार्ध में है और इसी कारण यहाँ पे महासागरीय जल भी इससे प्रभावित होता है। और स्थल से महासागरों की तरफ बहने वाली जो पवनें होती हैं वो महासागरों में स्थायी गर्म जल के तल को दूर ढकेल देती हैं। ये एक स्थिति है। तो इसके कारण यहाँ पे विभिन्न चीज़ें आप देखते हैं। तो कुल मिलाकर इसमें असत्य कौन सा है? सभी इसके जो है वो असत्य हैं। 110। नेक्स्ट आगे चलते हैं। 111 को देखिए। इसमें कहा गया है कि महासागरों के तापमान से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। महासागरों की गहराई में जाने पर तापमान में एक समान दर से कमी देखी जाती है, ये चीज़ है। और उसके बाद थर्मोक्लाइन एक सीमा क्षेत्र है जहां पर तापमान में तीव्र वृद्धि होती है। जल के कुल तापमान, माफ कीजिएगा, जल के कुल आयतन का लगभग 90% जल महासागरों में थर्मोक्लाइन के नीचे पाया जाता है। तो असत्य क्या है आपको ये बताना है। ये पूरा प्रश्न आप देख रहे हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका ए हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि पहला और दूसरा ये दोनों इसमें असत्य हैं। असत्य की ही तलाश करनी थी। असल में सही क्या होगा? सही ये होगा 111 को आप देख रहे थे, समुद्र में गहराई के साथ तापमान घटता है, लेकिन जब एक समान रूप से थर्मोक्लाइन एक समान रूप से नहीं घटता है, ये एक बात है। और थर्मोक्लाइन वो क्षेत्र होते हैं जहां पर तापमान में तेजी से गिरावट आती है और जल के कुल आयतन का लगभग 90% ये गहरे सागर में ताप प्रवणता यानी थर्मोक्लाइन के नीचे पाया जाता है। तो इसमें पहला और दूसरा गलत है, इसीलिए हमने ए को चुना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 112, महासागरीय तापमान से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पांच स्टेटमेंट हैं और उनको देखकर आपको जो सत्य न हो उसकी तलाश करनी है। ये पूरा प्रश्न का ढांचा आप नीचे तक देख रहे हैं। पहले प्रश्न पढ़ते हैं। महासागरीय जल की ऊपरी गर्म परत सभी अक्षांशों में सभी ऋतुओं में उपस्थित होती है। तापमान में तीव्र गिरावट थर्मोक्लाइन की विशेषता होती है। भूमध्य रेखा पर सर्वाधिक तापमान रिकॉर्ड किया जाता है और महासागरीय सतह के जल का औसत तापमान 27 डिग्री सेल्सियस होता है। महासागरों के निचले सतहों पर ऊष्मा या जो ऊर्जा है उसका स्थानांतरण चालन प्रक्रिया के द्वारा होता है। ये कुछ चीज़ें इसमें कही गई हैं और ये आपका नीचे स्टेटमेंट मतलब विकल्प दिया हुआ है, इसे देख लीजिए। सत्य जो ना हो उसकी तलाश करनी है। तो 112 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला, तीसरा और पांचवा, ये इसमें क्या है? सत्य, सत्य नहीं है।
पहला, तीसरा और पांचवा। कैसे असत्य है जरा देखते हैं। पहला वाला गलत था, तीसरा वाला गलत था और पांचवा वाला गलत था। इसलिए क्योंकि उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में गर्म महासागरीय जल की पहली परत पूरे वर्ष भर उपस्थित होती है, जबकि मध्य महा जो अक्षांश होते हैं, मतलब महाद्वीपीय अक्षांश कहिए या पृथ्वी के, यह केवल ग्रीष्म ऋतु में विकसित होती है। और दूसरी परत जिसे कि ताप प्रवणता यानी थर्मोक्लाइन परत कहा जाता है, वो पहली परत के नीचे होती है। इसमें गहराई बढ़ने के साथ साथ तापमान में तीव्र गिरावट होती है और थर्मोक्लाइन की मोटाई पाँच सौ से एक हज़ार मीटर तक होती है। तीसरी परत बहुत ठंडी होती है और गंभीर महासागरीय तली तक विस्तृत होती है। आर्कटिक और अंटार्कटिक वृत्तों में सतही जल का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। तो ये कुछ चीजें हैं और इसी के आधार पर हमने इसमें जो गलत कथन है उसका चुनाव किया है। इसके बाद चलते हैं 113 की ओर, यानी 113वें नंबर के प्रश्न की ओर। इसमें कहा जा रहा है कि महासागरों की लवणता से संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट दिए हैं। पहले वाले स्टेटमेंट में कहा गया कि महासागरीय लवणता का परिकलन दस हजार ग्राम, ये दस हजार नहीं है बल्कि एक लाख ग्राम है, इतने समुद्री नमक, समुद्री जल में घुले हुए नमक की मात्रा के द्वारा किया जाता है। ये लवणता का परिकलन है यानी मापन। और मैग्नीशियम क्लोराइड समुद्री खारापन में सर्वाधिक प्रतिशत में पाया जाता है। वान झील की लवणता जो है वो सर्वाधिक है, ऐसा यहाँ कहा गया। असत्य क्या है आपको बताना है। तो मैग्नीशियम क्लोराइड नहीं होता है बल्कि सोडियम क्लोराइड होता है, तो दूसरा तो असत्य है। और दूसरा जहां जहां होगा वो कथन इसमें हाई प्रोबेबिलिटी वाले होते हैं, तो इसको हम एलिमिनेट कर सकते हैं। ये वाला आपका बाहर हो जाएगा। अब या तो ये हो सकता है, ये हो सकता है, या फिर ये हो सकता है। अब इसमें से देखकर बताइए, तीन स्टेटमेंट आपके इसमें से हो सकते हैं। तो एक सौ तेरहवें का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। ए का मतलब यह है कि पहला और दूसरा वो असत्य है और वही हमें खोजना था। मैग्नीशियम क्लोराइड नहीं बल्कि NaCl होगा। और महासागरीय लवणता का परिकलन ये जो किया जाता है ये मुख्यतः वाष्पीकरण और वर्षण की जो मात्रा होती है उसी के आधार पर किया जाता है। और इसमें इसका जो मापन होता है वो एक हज़ार ग्राम समुद्री जल में घुले हुए नमक की मात्रा के आधार पर होता है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा दे दिया है, ठीक है। तो पहला दूसरा इसमें गलत है, तीसरा सही है। इसके बाद नेक्स्ट 114, महासागरीय लवणता को प्रभावित करने वाले कुछ कारकों पर विचार कीजिए। तो महासागरों की सतह के जल की लवणता मुख्यतः वाष्पीकरण और वर्षण पर निर्भर करती है। पवनीय क्षेत्र की लवणता को प्रभावित नहीं करती है, तापमान क्षेत्र की लवणता को प्रभावित नहीं करता है, तापमान और घनत्व में परिवर्तन लवणता को प्रभावित नहीं करता है, महासागरीय धाराएं लवणता में भिन्नता उत्पन्न करने में सहायक होती हैं। ये सब कुछ बातें यहाँ पर कही गई हैं। कौन सा कथन असत्य है ये आपको बताना है। देख लीजिए यहाँ पर पहला दूसरा, दूसरा तीसरा, तीसरा चौथा, पहला चौथा, कौन सा होगा? तो एक सौ चौदहवां जो है इसका करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा और तीसरा ये दोनों इसमें क्या है, असत्य हैं, और पहला और चौथा जो है वो सही है। पहला सही है और चौथा क्यों दूसरा तीसरा असत्य है? तो वो इसलिए है, इसमें हमने बी को चुना है क्योंकि महासागरों की जो सतह होती है उसके जल की लवणता मुख्यतः वाष्पीकरण और वर्षण पर निर्भर करती है, बात सही थी, लेकिन पवनीय क्षेत्र की लवणता को प्रभावित करती है, यहाँ पर दिया है कि नहीं करती। और उसके अलावा तीसरे में कहा है कि तापमान और घनत्व में परिवर्तन लवणता को प्रभावित नहीं करता, ये सब करते हैं, पवन भी करती हैं, तापमान घनत्व ये सब जितने हैं कारक हैं, तो इसीलिए तीसरा और दूसरा गलत था, पहला चौथा पहले से सही है, लेकिन हमें गलत की तलाश थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 115, 115 यानी 115 में कहा है कि अधिक वाष्पीकरण से लवणता जो है वो कम होती है। अटलांटिक महासागर में लवणता में भिन्नता मुख्य रूप से इसके आकार और बहुत ज़्यादा क्षेत्रीय विस्तार के कारण है। काला सागर में लवणता बहुत ज़्यादा है, सर्वाधिक है। बंगाल की खाड़ी की लवणता अरब सागर से ज़्यादा है। ये लवणता के बारे में क्वेश्चन है, तो जरा बताइए इसमें से गलत क्या है, देख लीजिए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, मतलब असत्य खोजना था आपको। तो असत्य अगर देखा जाए तो इसमें पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा ये चारों ही असत्य हैं। कैसे?
उच्च वाष्पीकरण जो है ये उच्च लवणता को बढ़ाता है, मतलब वाष्पीकरण ज़्यादा होगा तो पानी का जो सांद्रण है वो होने लगेगा और इसलिए लवणता बढ़ जाएगी। और अटलांटिक महासागर में लवणता जो है वो अगर देखा जाए तो उसकी तुलना में यहाँ मुख्य रूप से इसके आकार और बहुत अधिक क्षेत्रीय विस्तार के कारण है, ये चीज़ है। इसके अलावा काला सागर में लवणता सर्वाधिक है, ये आप देख रहे हैं, जबकि काला सागर में लवणता नदियों द्वारा अधिक मात्रा में जो पानी लाया जाता है, नदियों द्वारा ताज़ा पानी लाया जाता है, उसके कारण सर्वाधिक नहीं होती है, कम होती है। और इसके अलावा बंगाल की खाड़ी की लवणता ये अरब सागर से ज़्यादा होती है। तो देखिए यहाँ पर कुछ गल, गलतियाँ हैं। बंगाल की खाड़ी की जो लवणता है वो अरब सागर से कम होती है, ठीक है, इसमें यहाँ गलती है। जो काला सागर है उसमें लवणता कम होती है, अटलांटिक नहीं बल्कि यहाँ पे प्रशांत होगा और यहाँ वाष्पीकरण से लवणता कम नहीं होगी बल्कि बढ़ेगी, तो सभी गलत है। इसके बाद नेक्स्ट अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न संख्या 116 को देखिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सतह की लवणता स्थिर होती है, निम्न लवणता वाला समुद्री जल ये उच्च लवणता वाले जल के नीचे बैठ जाता है। हेलोक्लाइन एक ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पे लवणता तीव्रता से घटती है। इसमें से कौन सा होगा आपका? तो डी हो जाएगा। यहाँ पे असत्य की तलाश आपको करनी थी, तो तीनों ही यहाँ पर गलत हैं। कैसे? देखिए, सतह की लवणता जल के बर्फ तथा वाष्प के रूप में परिवर्तित हो जाने के कारण बढ़ जाती है और ताजे जल में मिल, मिलने के कारण घटती है, ये बात है। गहराई में लवणता लगभग नियत होती है या एक तरह से कांस्टेंट होती है, क्योंकि वहां पर किसी भी प्रकार से पानी का जो ह्रास है या पानी की कमी है वो नमक की मात्रा में वृद्धि के कारण नहीं होती है। ये कुछ चीज़ें हैं, मतलब एक कंडीशन दी हुई है। और कम लवणता वाला जल जो है वो उच्च लवणता वाले जल के ऊपर स्थित होता है। लवणता साधारणतः गहराई के साथ बढ़ती है तथा एक स्पष्ट क्षेत्र जिसे कि हेलोक्लाइन कहा जाता है वहां पर यह तीव्रता से बढ़ती है। ये कुछ चीज़ें, तो इतना हमने देखा। अब इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ पर कहा गया एक सौ सत्रहवें नंबर के प्रश्न में कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तरंगें केवल जल हैं जो कि महासागरीय सतह के आर पार गति करती हैं। सतह जल की गति या सतही जल की गति महासागरों के गहरे तल और जल की गति को प्रभावित करती है। जल एवं समुद्री सतह के मध्य में घर्षण तरंगों की गति को धीमा कर देता है। जब जल की गहराई तरंग के तरंग दैर्घ्य से आधे से अधिक होती है तब तरंग टूट जाती है। अब इसमें से असत्य कौन सा है ये आपको बताना है। एक सौ सत्रहवां प्रश्न आप देख रहे हैं, पूरा प्रश्न ढांचा आपके सामने है। तो एक सौ सत्रहवें का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला, दूसरा और चौथा इसमें असत्य है, गलत है। कैसे गलत है? देखिए, तरंगे वास्तव में ऊर्जा होती हैं, ये जल नहीं होती हैं, और यह महासागरीय सतह के आर पार गति करती है। और सतह जल की जो गति होती है वो महासागरों के गहरे तल में स्थित जल को कदाचित ही प्रभावित करती है, यानी कभी कभी, शायद कभी। और जब जल की गहराई तरंग की तरंग दैर्घ्य के आधे से कम होती है तो तरंगे जो है वो दूर हो जाती हैं। मतलब इस प्रकार की स्थितियां होती हैं। तो इसमें जो करेक्ट आंसर आपका है वो कौन सा होगा? सी वाला हो जाएगा, यानी पहला, दूसरा और चौथा इसमें गलत है। इसके बाद 118 निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक तरंग के उच्चतम और निम्नतम बिंदुओं को क्रमशः गर्त और शिखर कहा जाता है। तरंग ऊंचाई तरंग के गर्त अधः स्थल के शिखर और ऊपरी भाग तक ऊर्ध्वाधर दूरी है। तरंग दैर्घ्य दो लगातार शिखरों के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी है और तरंग आवृत्ति एक सेकंड के समय अंतराल में दिए गए बिंदु से गुजरने वाली तरंगों की संख्या है। ये आपको दिया हुआ है। कौन सा कथन असत्य है ये आपको बताना है, जरा देख लीजिए। एक सौ अट्ठारह तो इसका जो करेक्ट आंसर है उसमें अगर आप ध्यान से देखें तो केवल जो तीसरा कथन है एक सौ अट्ठानवे का, केवल जो तीसरा कथन है वही असत्य है। मतलब ये वाला तरंगदैर्घ्य दो लगातार शिखरों के बीच की दूरी है। तरंगदैर्घ्य जो होता है ये दो लगातार शिखरों या गर्तों के बीच की क्षैतिज दूरी होती है। मतलब शिखर नहीं, इसमें गर्त भी हो सकता है और बाकी सब सही है इसमें। तो विकल्प जो है वो बहुत ज्यादा इसमें फिट नहीं बैठते हैं, सिर्फ तीसरा कथन इसका गलत है, बाकी सब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 119, ज्वार भाटा के संबंध में कुछ कथन दिए हैं, दो कथन हैं, उन पर विचार कीजिए। तो वायु और वायुमंडलीय दाब में परिवर्तन के कारण जल की गति को ज्वार भाटा कहते हैं। महोर्मी ज्वल भा-, ज्वार भाटाओं की तरह नियमित होते हैं और यह गुरुत्वाकर्षण बल से प्रभावित होते हैं। कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है। 119 को देख रहे हैं आप, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं, इसका डी हो जाएगा। इसमें आप देखिए तो इसका जो डी वाला है वो सही हो जाएगा। जलवायु संबंधी जो प्रभाव होते हैं, वायु और वायुमंडलीय दाब में परिवर्तन, उसके कारण जल की गति को महोर्मी कहा जाता है और महोर्मी जो है ये ज्वार भाटाओं की तरह नियमित नहीं होता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 120, ज्वार भाटाओं के बारे में कुछ कथन दिए हैं, उन पर विचार कीजिएगा। यह जो है इन पर सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल और चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल दोनों का प्रभाव पड़ता है, लेकिन सूर्य का गुरुत्व यहाँ पर ज्यादा प्रभावी होता है, ऐसा कहा गया है। उसके बाद ज्वार भाटाओं को उत्पन्न करने में अपकेंद्रीय बल गुरुत्वाकर्षण बल का सहयोगी होता है। महाद्वीपीय मग्न तटों पर ज्वार, जो ज्वारीय उभार होते हैं वो कम ऊंचाई के होते हैं, ऐसे दिया है। कौन सा असत्य है ये आपको तलाशना है। विकल्प आपने देख लिए, प्रश्न को एक बार फिर से देख लीजिए। देखिए नजदीक होने की वजह से चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल ज्यादा होता है और सूर्य का कम। हालांकि वैसे तो सूर्य के अंदर ही गुरुत्व ज्यादा है, लेकिन चंद्रमा पृथ्वी के ज्यादा नजदीक है, इसलिए चंद्रमा का गुरुत्व बल ज्यादा होता है, इसलिए पहला गलत है, पहला गलत है। अब बाकी जो है उन पर जरा विचार करिए। अगर पहला गलत है तो इसमें आप देखिए ये वाला या तो हो सकता है या फिर ये वाला हो सकता है, ये दोनों नहीं होंगे, ये दोनों बाहर हो गए, तो या तो ए होगा या सी होगा, जरा देख कर बताइए कौन सा होगा इसमें से। तो 120 का जो करेक्ट आंसर है वो सी ही होगा। सी का मतलब यह है कि पहला, दूसरा, तीसरा तीनों ही असत्य हैं, इसमें कोई भी जो है वो सही नहीं। अब केंद्र बल जो है ये गुरुत्वाकर्षण बल का सहयोगी नहीं होता है। और महाद्वीपीय मग्न तटों पर ज्वारीय उभार ये कम ऊंचाई वाले नहीं बल्कि ये अधिक ऊंचाई वाले होते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे, यहाँ अगर देखा जाए तो इनकी ऊंचाइयों में अंतर आ जाता है। और ज्वार भाटाओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 121 ये जो था इसका सी सही था, ठीक है। 121 को देखिएगा, इसमें कहा गया है कि बृहद ज्वार की स्थिति में सूर्य और चंद्रमा एक दूसरे, एक दूसरे से समकोण पर स्थित होते हैं, यानी 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में होते हैं तब निम्न ज्वार बनता है और ज्वारीय उभार अधिकतम होता है। जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नजदीक होता है तो असामान्य रूप से उच्च और निम्न ज्वार की उत्पत्ति होती है। जब चंद्रमा पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर होता है तब ज्वार भाटा के क्रम में इनकी औसत ऊंचाई से कम होते हैं। ये कुछ चीजें दी हैं, कौन सा सत्य है ये आपको बताना है, जरा देख लीजिए एक सौ इक्कीसवां। इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब यह है कि तीसरा और चौथा, तीसरा और चौथा क्या है, सत्य है, सही है इसमें, ठीक। लेकिन पहला दूसरा गलत है। सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जो है तीनों सीधी रेखा में होते हैं, तब ज्वारीय उभार अधिकतम होता है और ऐसा महीने में दो बार होता है, पूर्णिमा के समय हो सकता है और अमावस्या के समय हो सकता है। निम्न ज्वार की जो स्थिति होती है उसमें सूर्य और चंद्रमा एक दूसरे से समकोण पर होते हैं और दोनों के गुरुत्व बल जो है वो एक दूसरे के अपोजिट काम करते हैं, विरुद्ध।
ये चीज़ है। और चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है तो इसको उपभू कहा जाता है और सामान्य रूप से या असामान्य रूप से उच्च और निम्न ज्वार इस समय उत्पन्न होता है। ये कंडीशन है तो इसमें जो करेक्ट आंसर आपका है वो सी वाला होगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट 122 को देखते हैं। ज्वार भाटाओं के संबंध में कुछ कथन और दिए हैं तो यह नौ संचालकों और मछुआरों की मदद करता है। यह ज्वार भाटा जो होता है, ये तलहटों के डिस्टिलेशन और ज्वार नद मुख से प्रदूषित जल को बाहर निकालने के लिए मददगार होता है। ज्वारों का इस्तेमाल विद्युत शक्ति को उत्पन्न करने के लिए किया जाता है तो इसमें से सत्य कौन सा है? तीनों आप देख लीजिए। इसमें अगर देखा जाए तो डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि तीनों ही सही है। ज्वार और भाटा जो होता है, ये हर प्रकार से प्रकृति का एक सफ़ाई का काम मतलब सफ़ाई कर्मी होता है या मददगार होता है। ये प्राकृतिक चीज़ है तो ये नुकसानदेह हो ही नहीं सकती, तीनों चीज़ें इसमें सहयोगी होती हैं। इसके बाद एक सौ तेईसवें को देखते हैं। समुद्री धाराओं को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। सौर ऊर्जा से प्राप्त ऊष्मा, वायु, गुरुत्वाकर्षण और कॉरियोलिस फोर्स, इसमें से कौन सा होगा? तो 123 का डी हो जाएगा, ये चारों ही होंगे। इसके बाद 124 को देखिए, महासागरीय धाराओं को प्रभावित करने वाले निम्नलिखित कारकों पर विचार कीजिए। जल का 90 प्रतिशत भाग सतही जलधारा है और मध्य अक्षांशीय क्षेत्रों में महासागरों पर वायु का प्रतिचक्रवात के रूप में प्रवाह ये है और मध्य अक्षांशों से बहने वाली गर्म जलधाराएँ कॉरियोलिस फोर्स के प्रभाव के कारण उत्तरी गोलार्ध में अपने बाईं तरफ़ और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी दाईं तरफ़ मुड़ जाती हैं। उपर्युक्त में से कौन से कथन सत्य है, ये आपको बताना है। देख लीजिए तो 124 का ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसे पॉज करके देखिएगा और उसके बाद ये प्रश्न है। एक सौ चौबीसवां, एक सौ चौबीसवें का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि इसमें जो केवल दूसरा है वही आपका सत्य है, दूसरा स्टेटमेंट सही है और बाकी सब के सब यानी जो बाकी दोनों है वो गलत है, यही वाला सही है सिर्फ। कैसे? महासागरीय धाराओं को उनकी गहराई के आधार पर और ऊपरी या सतही जो जलधारा है तथा गहरी जलधारा है उसके आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। सतही जलधारा जो होती है वो महासागरीय जल का दस प्रतिशत भाग होती है और गहरी जलधारा महासागरीय जल का नब्बे प्रतिशत भाग होती है। महासागरीय धाराओं को तापमान के आधार पर गर्म और ठंडी जलधाराओं में वर्गीकृत किया जाता है और महासागरों पर वायु प्रतिचक्रवात के रूप में बहती है और उच्च अक्षांशीय क्षेत्रों में वायु प्रवाह मुख्यतः चक्रवात के रूप में होता है। निम्न अक्षांशों से बहने वाली गर्म जलधाराएं कॉरियोलिस फोर्स के प्रभाव से उत्तरी गोलार्ध में अपनी बाईं तरफ और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी दाईं तरफ मुड़ जाती हैं। ये कुछ चीजें हैं। तो 124 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका सिर्फ 2 वाला हो जाएगा, यानी ए। इसके बाद नेक्स्ट 125, इसमें कहा गया है कि महासागरीय धाराओं से संबंधित कुछ कथन है, उन पर विचार करिएगा और इसमें बताइए कि सत्य कौन सा है। तो इसमें देख लीजिए, गर्म और ठंडी जलधाराएं इनके मिलन से प्लैंकटन में वृद्धि होती है और लेब्राडोर और फॉकलैंड धाराएं गर्म प्रकृति की हैं ऐसा कहा जा रहा है। और सारगैसो ये पूर्ण रूप से प्रशांत महासागर में स्थित है। सारगैसम यहाँ पे वनस्पति उगी रहती है, तो ये समुद्र का एक एरिया है। अब आप बताइए सत्य कौन सा है। इसमें से आपका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। ए का मतलब यह है कि सिर्फ पहला सही है और बाकी जो है ना वो गलत है। जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं वो गर्म और ठंडी जलधाराओं का जहाँ मेल होता है वहाँ पे अपेक्षाकृत कुनकुना यानी एक जो खुशनुमा तापमान वाला पानी होता है वो बनता है यहाँ पे, ना तो बहुत गर्म होता है ना बहुत ठंडा होता है। तो इस तरह के बढ़िया तापमान वाले पानी में ये भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और इनकी वजह से मछ-, मछलियों को यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में आहार मिलता है, तो यहाँ मछुआरों का एक अच्छा उद्योग और केंद्र विकसित होता है। अब यहाँ लेब्राडोर और फॉकलैंड के बारे में कहा है तो ये ठंडी जलधाराएं हैं और सारगैसो जो है ये प्रशांत महासागर में नहीं स्थित है। सारगैसो जो है ये अटलांटिक महासागर में स्थित है और यह जो सागर है इसमें कोई भूमि या स्थल जो है चारों ओर से इसे नहीं घेरे हुआ है और यहाँ पे सारगैसम नाम की घास उगती है जो कि कई जीव जंतुओं के लिए खाद्य और आवास का काम करती है। तो ये चीज़ें हैं, इसका सिर्फ पहला सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 126, निम्नलिखित में से कौन सी धाराएं ठंडी प्रवृत्ति की हैं? Gulf Stream, Kuroshio, California, Humboldt, El Nino, ये सब जलधाराओं के नाम दिए हैं। तो कौन सा सत्य है बताइए।
126 थोड़ा जल्दी जल्दी इसलिए बोला जा रहा है ना कि इसमें प्रश्नों की संख्या ज़्यादा है और वीडियो अगर लंबा होगा तो उससे भी लोग बोर होने लगते हैं। तो प्रश्न सभी हो जाए और इसे अगर आप चाहें तो स्पीड स्लो करके भी देख सकते हैं, यूट्यूब में ये भी ऑप्शन होता है। फिलहाल निम्नलिखित में से कौन सी जलधाराएं ठंडी प्रवृत्ति की जलधाराएं हैं और प्रत्येक जो विकल्प है उसकी व्याख्या भी करनी होती है, ये भी बात है। Gulf Stream, Kuroshio, California, Humboldt और एल नीनो, इसमें से कौन सा होगा बताइए। तो 126 का जो सी वाला है वो हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि तीसरा और चौथा, तीसरा और चौथा ये जो है यहाँ पे सत्य है और बाकी जो है वो इस प्रकार की नहीं है। कैसे? देखिए कैलिफोर्निया और हम्बोल्ट ठंडी धाराएं हैं और बाकी जितनी आप देख रहे हैं ना वो गर्म जलधाराएं हैं और यहाँ ठंडी वाली ही पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 127, अजैविक कारकों को सम्मिलित किया जाता है तो इसमें कौन कौन सी चीजें आती हैं? वर्षा है, मृदा स्थिति है, सूर्य का प्रकाश है, तापमान है और हरे पौधे हैं। इसमें से अजैविक कारक कौन से हैं? हरे पौधों को निकाल दीजिए, बाकी सब है। तो इसका मतलब ये है कि पहला, दूसरा, तीसरा और पांचवा, अर्थात इसका डी वाला सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 128, भूमध्य रेखीय वन बायोम, ये पर्यावरण की तरफ हम लोग मूव कर रहे हैं। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भूमध्य रेखीय वन बायोम की जो मृदा होती है वो क्षारीय प्रवृत्ति की होती है। यहाँ पर बहुस्तरीय कैनोपी युक्त घने और लंबे वृक्ष पाए जाते हैं। यहाँ तापमान 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तक और तापमान एक समान रूप से विस्तृत होता है या विस्तारित, विस्तारित होता है। तो बताइए इसमें सही कौन सा है? 128 इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, यानी दूसरा और तीसरा इसमें सही है, सत्य ही खोजना था, पहला गलत है। पहला गलत क्यों है? क्योंकि भूमध्य रेखीय वन बायोम में मृदा की जो प्रवृत्ति होती है वो अम्लीय तथा पोषक तत्वों की कमी से युक्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 129, वन बायोम से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पर्णपाती वनों में तापमान जहां 25 से 30 डिग्री सेल्सियस तक और वर्षा लगभग 1000 मिलीमीटर के आसपास होती है। पर्णपाती वनों की मृदा पोषक तत्वों से धनी होती है और कीट पतंगे, चमगादड़, पक्षी, स्तनधारी पर्णपाती वन बायोम की सामान्य प्रजातियां हैं। इस प्रकार से इसमें तीन स्टेटमेंट दिए हैं जो कि वन बायोम के बारे में है। सत्य क्या है बताइए। 129, तो 129 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब सब सही है, जितने दिए हैं ना सब वन बायोम में फिट बैठते हैं, डी होगा इसका। इसके बाद 130 उष्णकटिबंधीय सवाना के बारे में आपको बताना है। तो गर्म और शुष्क जलवायु तथा वर्षा जो है वो 50 से 100 सेंटीमीटर यहाँ की विशेषता है। उच्च ह्यूमस के साथ संरंधित मृदा पाई जाती है, यानी रंध्रयुक्त मिट्टी होती है। और सवाना प्रकार की जो जलवायु होती है वो भारत में नहीं पाई जाती है। अब आप बताइए गलत क्या है? 130, तो गलती इसमें खोजनी थी आपको, बी वाला होगा, दूसरा तीसरा दोनों गलत है, ये दोनों ही यहाँ पर गलत है। ऐसी क्या चीज़ है जो कि भारत में नहीं पाई जाती? भारत में तो सब कुछ है, कौन सी ऐसी जलवायु है जो ना पाई जाए? तो 130 में का अगर आप देखें तो उष्णकटिबंधीय सवाना क्षेत्र जो है इसमें मृदा में ह्यूमस की पतली परत पाई जाती है और सवाना प्रकार भारत में मुख्यतः मध्य और दक्षिणी भागों में पाया जाता है। ये चीज़ है। इसके बाद 131 कार्बन चक्र के संबंध में कुछ कथन है। तो कार्बन चक्र मुख्य रूप से कार्बन तत्व का परिवर्तित रूप है। कार्बनिक यौगिक जैसे सुक्रोज और स्टार्च कार्बन चक्र के ही उत्पाद हैं। मांसाहारी और सर्वाहारी कार्बोहाइड्रेट को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करके वायु में मुक्त करते हैं। अब आप बताइए गलत क्या है कार्बन चक्र के बारे में? तो इसमें जो सी वाला है यानी पहला और तीसरा वो गलत है, दूसरा सही है। कैसे? कार्बन चक्र कार्बन डाइऑक्साइड का परिवर्तित रूप है, यहाँ कहा है कार्बन तत्व का, तो ये गलत हो गया। और उसके बाद यह परिवर्तित पौधों में या यह जो परिवर्तन है यह पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड के यौगिकीकरण के द्वारा शुरू होता है और इस प्रक्रिया में कार्बोहाइड्रेट और ग्लूकोज बनता है, ये आप जानते ही हैं, जो कि कार्बनिक यौगिकों जैसे कि स्टार्च है, इसके अलावा सेलुलोज है, सुक्रोज है, इसके रूप में पौधों में इकट्ठा होता है, कलेक्ट हो जाता है और कार्बोहाइड्रेट का कुछ भाग जो होता है वो सीधे पौधों की जैविक क्रियाओं में प्रयोग कर लिया जाता है।
अब शाकाहारी उपभोग के लिए जो कार्बोहाइड्रेट इस्तेमाल होता है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तन होता है और श्वसन क्रिया के द्वारा ये वायुमंडल में उसे उत्सर्जित करते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, पहला और तीसरा इसमें असत्य है। इसके बाद चलते हैं आगे 132 को देखते हैं। इसमें ऑक्सीजन चक्र के बारे में कहा है, सब कुछ यहाँ पे एक एक टॉपिक जो है वो प्रश्न के माध्यम से कवर किया गया है। तो आप चाहें तो इसके माध्यम से टॉपिक वाइज भी स्टडी कर सकते हैं। तो उल्टा क्रम भी अगर आप स्टडी का करते हैं तो फायदा मिलेगा। फिलहाल ऑक्सीजन श्वसन क्रिया का एक प्रमुख सहपरिणाम है, ऐसा कहा गया है। सूर्य के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान जल अणुओं के विघटन से ऑक्सीजन प्राप्त होती है या उत्पन्न होती है। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा लगभग 21% है। ये चीज़ है। अब यहाँ पर कौन सा कथन सत्य है ये आपको बताना है। देख लीजिए, यहाँ सत्य की तलाश करनी है। 132 इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब समझ रहे हैं, दूसरा और तीसरा इसमें सत्य है, लेकिन पहला गलत है। पहला इसलिए गलत है क्योंकि जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है उसमें मुख्य उत्पाद ऑक्सीजन होता है। और यहाँ पर यह कहा गया है, देखिए कार्बोहाइड्रेट और जो कार्बोहाइड्रेट का ऑक्सीकरण होता है उसमें सम्मिलित रूप से अगर देखा जाए तो कार्ब ऊर्जा होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है और जल, ये सब जो है विमुक्त होते हैं, यानी बाहर निकलते हैं। और नाइट्रोजन के साथ मिलकर नाइट्रेट बनती है और बहुत से जो अन्य तत्व हैं उनके साथ मिलकर ऑक्साइड बनती है। सूर्य के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान जल अणुओं यानी एच टू ओ के विघटन से ऑक्सीजन उत्पन्न होती है और पौधों की वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया के दौरान ही यह वायुमंडल में पहुंचती है। वातावरण में ऑक्सीजन 21% तथा नाइट्रोजन 78% होती है। तो यहाँ कुछ चीज़ें सही दी हैं और जो पहला वाला है वो गलत दिया है। इसके बाद नेक्स्ट आगे चलते हैं, यहाँ पर 133 दिया हुआ है। इसमें देख लीजिए नाइट्रोजन चक्र से संबंधित कुछ कथन दिए हैं, उन पर विचार करना है आपको और बताना है कि इसमें से सही कौन सा है। तो कहा गया है एमिनो एसिड, प्रोटीन और विटामिन्स, ये सभी जो है ये नाइट्रोजन के प्रमुख घटक है। अधिकांश जीव नाइट्रोजन में प्रत्यक्ष गैसीय रूप में ग्रहण करने में सक्षम होते हैं, मतलब नाइट्रोजन को सीधे सीधे गैसीय अवस्था में वो ग्रहण कर लेते हैं। नाइट्रोजन का लगभग 90% भाग जैविक होता है। तो जरा बताइए सत्य क्या है, पूरा प्रश्न आपको दिख रहा है। इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला और तीसरा ये आपका सत्य है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 134, नाइट्रोजन यौगिकीकरण के माध्यम से होता है बिजली चमकने और अंतरिक्ष विकिरण से। इसके अलावा मृदा के कुछ जीवाणुओं द्वारा, समुद्री जीवों द्वारा, रासायनिक कारक के द्वारा। इसमें से कौन सा आपका सत्य है ये आपको बताना है, जरा देखिए। 134, तो 134 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। डी का मतलब ये है कि पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा ये सभी तो होते हैं जिनके कारण नाइट्रोजन का यौगिकीकरण होता है। अगर आपने नाइट्रोजन साइकिल ध्यान से पढ़ा है तो उसमें ये सब चीजें आती हैं। इसके बाद 135, इसमें कहा गया है कि स्वतंत्र नाइट्रोजन को नाइट्राइट में परिवर्तन करने की जो प्रक्रिया होती है उसको नाइट्रीकरण कहा जाता है। नाइट्रोबैक्टीरिया अमोनिया को नाइट्राइट में बदलते हैं और नाइट्रोसोनोमास नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलते हैं। ये सब चीजें अब कौन सा सत्य है ये आपको बताना है, जरा देख लीजिएगा बढ़िया से। इसमें से कौन सा होगा। 135, इसका डी हो जाएगा। डी का मतलब समझ रहे हैं, इसमें उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। सत्य खोजना था और सत्य एक भी नहीं। कैसे? वातावरणीय नाइट्रोजन का नाइट्रेट में परिवर्तन नाइट्रीकरण कहलाता है और नाइट्रोसोनोमास जो है ये अमोनिया को नाइट्राइट में बदलते हैं, जबकि नाइट्रोबैक्टर जो होते हैं ये नाइट्राइट को नाइट्रेट में बदलते हैं। तो कौन सा किसको किसमें बदलता है ये थोड़ा बारीकी से पढ़कर जाइएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका डी हो जाएगा, कोई भी सही नहीं।